तो hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे से चल रही होगी for your May 23 exams, okay, and also for your November 23 exams. तो समय अभी नवंबर 23 वालों को, बट स्टिल अभी से ही पढ़ना शुरू कर दो, वो ज्यादा बेहतर है आप लोगों को। तो आज मैं करने जा रहा हूं वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन आप लोगों के साथ, जिसका आप लोगों को बहुत डिमांड था। मैंने आपको बोला भी था कि most of the MCQ same ही है लास्ट ईयर जैसे, लेकिन फिर भी आप लोगों ने डिमांड किया कि सर नहीं एक वीडियो बना दो ताकि हमको स्पेशली मई 23 के कौन से एमसीक्यू से वो पता चल जाए। Most of them are same only, 90% same ही है, लेकिन फिर भी एक वीडियो आपने रिक्वेस्ट किया तो मैंने उसको बना दिया, डोंट वरी। तो लगभग दो ढाई घंटे के अंदर हम लोग सारे के सारे एमसीक्यूज डिस्कस कर लेंगे। एग्जाम के अंदर इसको आप 1.5x की स्पीड पर देखकर खत्म कर देना। दो ढाई घंटे के अंदर सारे के सारे केस सिनेरियो MCQs खत्म हो जाएंगे और एक घंटे के अंदर मैंने इंडिविजुअल MCQs का वीडियो तो पहले ही डाल दिया है, ठीक है। तो without wasting any further time let's discuss the case scenario MCQs, all 25 of them one by one, and I will also put in English, don't worry. तो अभी ये हिंदी वाला डाल रहा हूं मैं पहले, फिर इंग्लिश वाला भी एक दो दिन के अंदर मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। I have already recorded that, editing is going on, तो एक दो दिन के अंदर इंग्लिश वाला will also be uploaded. तो without wasting any further time, इसमें आपका क्या रोल होना चाहिए? आपका रोल इसमें यह होना चाहिए कि आपको यहां पर पहले पूरा का पूरा एमसीक्यू पढ़ लेना है। मैं इसके आंसर्स डिस्कस करूंगा डिटेल में, और आंसर डिस्कस करते समय हम लोग इतना डिटेल में आंसर को डिस्कस कर लेंगे कम से कम समय के अंदर कि आपके यहाँ पर कम से कम 100 इनकम टैक्स के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो जाएंगे इजीली। आपका मैं बोल सकता हूँ 50% सिलेबस यहीं पर रिवाइज हो जाएगा, ये 25 MCQs करते करते 50% सिलेबस इजीली यहाँ पर रिवाइज हो जाएगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो आपको देखना बहुत जरूरी है। कम से कम दो बार तो इसको देख लेना, एक बार अभी, एक बार एग्जाम के पहले, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 जो प्रिजम्पटिव इनकम के ऊपर है। मैं क्वेश्चन का ओवरव्यू दे दूंगा आपको पहले कि क्वेश्चन प्रिजम्पटिव इनकम के ऊपर है। 44 double A, 44 A B, ये सारे इंप्लीकेशंस आने वाले, 44 A D, 44 A D A, due date of filing of return, ये सारे प्रोविजंस के कॉन्सेप्ट्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन यहां पर है, इस एमसीक्यू के अंदर पांच क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चंस के हमको आंसर एक एक करके देने हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? Which of the following individuals are eligible to declare income on presumptive basis under the provisions of Income Tax Act 1961 for AY 23-24? अब प्रिजम्पटिव इनकम किसके लिए एप्लीकेबल है? बिजनेस वालों के लिए तब एप्लीकेबल है जब उनका टर्नओवर 2 करोड़ तक है, और प्रोफेशन वालों के लिए तब एप्लीकेबल है, स्पेसिफाइड प्रोफेशन, सारे प्रोफेशंस नहीं कवर्ड है, स्पेसिफाइड प्रोफेशंस वालों के लिए तब कवर्ड है जब उनका ग्रॉस रिसीट 50 लाख तक है। तो यहां पर देखो कौन कौन एलिजिबल है। अरविंद एलिजिबल है, हाँ अरविंद बिजनेस कर रहा है और उसका टर्नओवर 95 लाख है, तो वो प्रिजम्पटिव इनकम के लिए जा सकता है। अर्जुन, अर्जुन का टर्नओवर 1.8 करोड़ है, 2 करोड़ से कम है, तो वो भी जा सकता है प्रिजम्पटिव इनकम के लिए, अर्जुन भी बिजनेस करता है। आनंद नहीं जा सकता है क्योंकि आनंद का टर्नओवर 2 करोड़ के ऊपर है, जिसका टर्नओवर 2 करोड़ के ऊपर है उसके लिए प्रिजम्पटिव इनकम का दरवाजा बंद है, ठीक है।
अब आकाश भी जा सकता है, आकाश प्रोफेशन में इंटीरियर डेकोरेटर के, इंटीरियर डेकोरेटर का प्रोफेशन इन नोटिफाइड प्रोफेशन है 44 एडीए के अंदर, जाकर चेक कर लेना, तो वो भी जा सकता है क्योंकि उसका टर्नओवर भी 50 लाख रुपए से कम है, ग्रॉस रिसीट 50 लाख से कम है, तो इसलिए इसका आंसर है मिस्टर अरविंद, मिस्टर अर्जुन और मिस्टर आकाश। ठीक है, कौन नहीं जा सकता है? आनंद नहीं जा सकता है। ठीक है, तो यह है पहले क्वेश्चन का आंसर। दूसरे क्वेश्चन का answer, Which of the following individuals have to mandatorily get their books of accounts audited under 44AB for AY 23-24? किस किस को अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट करवाना जरूरी है? किसी को भी जरूरी नहीं है। देखो अरविंद को तो जरूरी नहीं है क्योंकि अरविंद प्रिजम्पटिव इनकम के लिए साथ जा रहा है, अर्जुन को भी जरूरी नहीं है, अर्जुन भी प्रिजम्पटिव इनकम के लिए जा रहा है, फिर आकाश को भी जरूरी नहीं है, आकाश भी प्रिजम्पटिव इनकम के लिए जा रहा है, और आनंद को क्यों नहीं जरूरी है? आनंद को इसके लिए जरूरी नहीं है क्योंकि आनंद के लिए जो टर्नओवर लिमिट है ना टैक्स ऑडिट का, वो 10 करोड़ है। अब क्यों? क्योंकि आनंद का जो कैश रिसीट और कैश पेमेंट है ना, देखो वो 5% से कम है। जिसका भी कैश रिसीट और कैश पेमेंट 5 करोड़ रुपए से ज्यादा, 5% से ज्यादा नहीं है, कैश रिसीट भी 5% ऑफ टोटल रिसीट्स और कैश पेमेंट भी 5% ऑफ टोटल रिसीट्स है, तो याद करो उनको 44 एबी में अगर वो बिजनेस करते हैं तो उनका टैक्स ऑडिट का लिमिट 10 करोड़ हो जाता है और इसका टैक्स ऑडिट का लिमिट 10 करोड़ है, इसलिए इसको 5 करोड़ टर्नओवर होने पर ऑडिट करवाना जरूरी नहीं है। तो देखो ये एमसीक्यूज वीडियो सिर्फ आपको एमसीक्यू नहीं सॉल्व करवा रहे, ये आपके कितने ज्यादा कॉन्सेप्ट रिवाइज करवा रहे। देखो एक एक करके आपके कॉन्सेप्ट खुलते जाएंगे, इसको अच्छे से देखना और इसको कॉन्सेप्ट के साथ रिवाइज करने में ही मजा है, सिर्फ आंसर बोलने में मजा नहीं है कि इसका आंसर ये, इसका आंसर ये। बी वेरी केयरफुल, कॉन्सेप्ट के साथ रिवाइज कर रहे हो तो ये वीडियो का सेंस बनता है, नहीं तो कोई सेंस नहीं बनता है। तो आनंद को भी जरूरत नहीं है, तो इसका मतलब अरविंद को भी जरूरी नहीं है, अर्जुन को भी जरूरी नहीं है, आकाश को भी जरूरी नहीं है, ये तीनों को तो जरूरी नहीं है क्योंकि ये तीनों तो प्रिजम्पटिव फॉलो कर रहे हैं। आनंद को भी जरूरी नहीं है, आनंद को इसलिए जरूरी नहीं है क्योंकि आनंद के केस के अंदर क्या हो रहा है, उसको 10 करोड़ का ऑडिट का लिमिट एप्लीकेबल है क्योंकि 5% कैश और 5% रिसीट और 5% पेमेंट कैश क्रॉस नहीं होता हो रहा है। ठीक है, तो इसलिए none of them are eligible for what? Tax audit. None of them are eligible to get their accounts audited. Next, what is the amount of profit and gains chargeable to tax in the hands of Mr. Arvind, Arjun, Anand, assuming that they wish to make maximum tax savings without getting their books of accounts audited? उनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट नहीं करना है, किनको? अरविंद को, अर्जुन को, आनंद को। बताओ उनको बिना ऑडिट करें कितना उनका प्रॉफिट हो सकता है। देखो बिना ऑडिट करें उनका जो प्रॉफिट हो सकता है वो प्रेजम्पटिव इनकम के हो सकता है। प्रिजम्पटिव इनकम फॉलो करोगे तो ऑडिट की जरूरत नहीं। अब प्रिजम्पटिव इनकम के अंदर अरविंद की बात करते हैं। अरविंद का टोटल टर्नओवर 95 लाख है, उसमें से 85 लाख उसने आरटीजीएस एनईएफटी से ड्यू डेट के पहले मंगवा लिया, तो 85 लाख पे उसको 6% के हिसाब से डीम्ड इनकम होगा। अब बचे हुए 10 लाख पे उसको कितना डीम्ड इनकम भरना पड़ेगा? 8%। तो अगर 85 लाख का 6% ले लो और 10 लाख का 8% ले लो तो आपका आंसर आ जाएगा 5.9 लाख, चेक कर लेना। ठीक है, 85 लाख का 6% क्योंकि वो आपने एनईएफटी आरटीजीएस से मंगा लिया ड्यू डेट के पहले, तो 6%। बचे हुए 10 लाख पे आपको कितना देना पड़ेगा, 8%, ठीक है। उसी तरीके से अर्जुन ने भी 1.65 करोड़ तो टाइम पे मंगा लिया ड्यू डेट के, और वो भी ऑनलाइन मंगवा लिया, तो 1.65 करोड़ पे 6%, और बचे हुए 15 लाख पे टोटल 1.8 करोड़ है, तो बचे हुए 15 लाख पे उसको 8% के हिसाब से डीम्ड इनकम भरना पड़ेगा, तो उसका आंसर आ जाएगा 11.1 करोड़, 11.1 लाख, सॉरी करोड़ नहीं, 11.1 लाख उसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब तीसरा कौन है, आनंद है। आनंद के केस में तो उसके लिए तो प्रेजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल ही नहीं है, उसका तो जो एक्चुअल प्रॉफिट है वही उसको दिखाना पड़ेगा, बराबर बात है ना, उसके लिए तो प्रेजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल नहीं है। तो आनंद के केस में तो कैलकुलेशन भी करने की जरूरत नहीं, उसका तो डायरेक्टली आपको 30 लाख दिखाना पड़ेगा, चेक कर लो, ठीक है। तो ये है कि पहले दो अरविंद और अर्जुन के लिए आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, और आनंद के लिए आपको कैलकुलेशन भी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसके लिए प्रेजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि उसका टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा है, ठीक है। Now would your answer to MCQ number 1.3, that is profits and gains of business chargeable to tax in the hands of Mr. Arvind, Mr. Arjun and Mr. Anand undergo a change if they decide to get their books of accounts audited? अगर वो लोग अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट करवाने जाते हैं तो क्या आपका आंसर चेंज होगा? ये सवाल है। अगर वो लोग अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट करवाने जाते हैं तो क्या आपका आंसर चेंज होगा? चलो देखते हैं। अब अगर ये अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट करवाता है तो इसका आंसर चेंज नहीं होगा, क्योंकि ऑडिट करवाएगा तो भी उसको 5.9 लाख से दिखाना है, क्योंकि देखो अभी उसका प्रिजम्पटिव इनकम में प्रॉफिट कितना है 5.9 लाख, अब अगर ऑडिट करवाएगा तो भी उसका प्रॉफिट कितना है 5.9 लाख, तो उसका आंसर चेंज नहीं होगा, उसका आंसर 5.9 लाख ही रहेगा, ठीक है। तो उसका अरविंद का आंसर 5.9 लाख ही रहेगा। हाँ, अर्जुन का आंसर कितना आ रहा है प्रिजम्पटिव इनकम में 11.1 लाख, लेकिन अगर वो ऑडिट करवाएगा तो देखो उसका आंसर कम हो जाएगा 10.5 लाख, तो उसका आंसर बदल जाएगा। हाँ, आनंद का आंसर भी फर्क नहीं पड़ेगा, आनंद के लिए तो ऑडिट एप्लीकेबल ही नहीं है भाई, आनंद को तो झक मारा के उसको वो टर्नओवर का लिमिट क्या, ऑडिट का लिमिट 10 करोड़ है, तो आनंद का प्रॉफिट भी 30 लाख ही रहेगा। तो अर्जुन का प्रॉफिट जो है ये चेंज हो जाएगा, अगर वो ऑडिट करवाता है तो 10.5 लाख हो जाएगा, लेकिन इसका तो पहले भी ना 5.9 था, अभी भी 5.9 है, इसका तो पहले भी 30 लाख था, अभी भी 30 लाख है, देयरफॉर आंसर क्या है, अर्जुन का आंसर बदल जाएगा, ठीक है। You can check it over here that the Arjun profit would undergo change but Anand and Arvind profit will not change. Is it clear? इन दोनों का प्रॉफिट नहीं बदलेगा। नेक्स्ट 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 आखिरी question in first MCQ. What is the due date of filing of return of income of Mr. Arvind, Mr. Arjun, Mr. Anand and Mr. Akash for AY 23-24 if they wish to make maximum tax saving? Now remember, अगर वो लोग मैक्सिमम टैक्स सेविंग करना चाहते हैं तो वो लोग जी जा लगा के जो करना चाहिए वो सब करेंगे। तो अर्जुन को क्या करना चाहिए मालूम टैक्स सेव करने के लिए? अर्जुन को ऑडिट करवाना चाहिए, क्योंकि अर्जुन को ऑडिट करवाने से उसका प्रॉफिट कम हो रहा है। तो अर्जुन अगर ऑडिट करवा, बाकी सबको ऑडिट करवाने से कुछ फायदा नहीं होता है, ठीक है, वो लोग को बोलो ऑडिट मत करवाओ, नहीं कराएँगे तो भी चलेगा। अर्जुन को बोलो कि तू ऑडिट करवा, अगर अर्जुन ऑडिट करवाता है ना तो अर्जुन को ऑडिट करवाएगा तो उसका ड्यू डेट हो जाएगा 31 अक्टूबर। बाकी सबको ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है। देखो ये अपने अरविंद को ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑडिट करवाओ नहीं करवाओ 5.9 लाख से।
ये जो तीसरा है आनंद, उसको भी ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं क्योंकि उसका वैसे भी थर्टी लाख होने वाला है। आकाश, आकाश भी क्या फर्क पड़ता है ऑडिट करवाए या नहीं करवाए, उसका वैसे भी अगर ऑडिट करवाएगा या नहीं करवाएगा, नहीं करवाएगा तो उल्टा और प्रॉफिट कम है, ऑडिट करवाएगा तो प्रॉफिट और ज्यादा होएगा, नहीं करवाएगा तो 50% के हिसाब से 24 लाख आएगा, ऑडिट करवाएगा तो 24.75 लाख है, तो उसको भी बोलो ऑडिट मत करवा, कोई सेंस नहीं बनता है। देयरफॉर ऑडिट करवाना का किसको फायदा होने वाला है, सिर्फ अर्जुन को। तो अगर अर्जुन ऑडिट करवाएगा तो उसका ड्यू डेट क्या हो जाएगा, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, और अगर उसका ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर हो जाएगा तो उसको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रिटर्न भरना है और बाकी सबको कब भरना है, थर्टी फर्स्ट जुलाई में रिटर्न भरना है, चेक कर लो। तो ये है आपका पहला एमसीक्यू जिसके अंदर कितने सारे इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए, आप देख लो बराबर से, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, जो नाइन बी और फोर्टी फाइव फोर के ऊपर है, नाइन बी और फोर्टी फाइव फोर, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन है जिसके अंदर, अ, दो फर्म के अंदर एक पार्टनर पार्टनर है, एक फर्म मुंबई में, एक फर्म दिल्ली में, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आप लोग क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लो, मैं अपना पहला क्वेश्चन पढ़ रहा हूं, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, मैंने सारे सोल्यूशंस भी आजू बाजू में लिख के रखे, बाद में ये शीट मैं आपके साथ शेयर कर लूंगा, don't worry. What would be the amount taxable under 9B in the hands of XN company and YN company for AY 23-24? अब सुनो, अपने को XN company और YN company दोनों फर्म के हाथ में 9B में क्या अट्रैक्ट होता है वो पता लगाना है। देखो 9B दो केसेस में अट्रैक्ट होता है, या तो फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन होता है तब अट्रैक्ट होता है, या तो फर्म का डिसोल्यूशन होता है तब अट्रैक्ट होता है। और 9B में फर्म अपने पार्टनर को क्या देती है, कैपिटल असेट्स भी देती है, स्टॉक इन ट्रेड भी देती है। अब सुनो जरा, पहले एक्सएन कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं। एक्स, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, इस पे, इसके लिए आप जाके पहले पूरा का पूरा प्रोविजन अच्छे से पढ़ो, और इस पे हमने 3 सीबीडीटी के सर्कुलर भी किए थे, वो भी अच्छे से देखो तो आपको ये समझ में आएगा, नहीं तो आपको ये समझ में नहीं आएगा। मैं पहले बोल रहा हूं, थोड़ा सा मुश्किल है। तो सबसे पहले हम लोग एक्सएन कंपनी का नाइन बी के अंदर कितना कैपिटल गेन्स चार्ज होगा, कितना अमाउंट चार्ज होगा वो देखते हैं, ठीक है। देखो एक्सएन कंपनी ने अपने पार्टनर को क्या दिया है, चलो देखते हैं। एक्सएन कंपनी ने अपने पार्टनर को एक लैंड दिया है नागपुर में, ठीक है। अब नाइन बी में कैसे अट्रैक्ट होता है कैपिटल गेन्स, नाइन बी में कैपिटल गेन्स अट्रैक्ट होता है उस लैंड का एफएमवी कंपेयर विद उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो उसका एफएमवी 45 लाख है, उसका कॉस्ट 25 है। अब देखो 2015 में खरीदा था और 2022-23 में आप लैंड दे रहे हो तो लॉन्ग टर्म हो गया, ठीक है। लैंड 24 महीने के बाद लॉन्ग टर्म हो जाती है। अब इसके ऊपर आपको कितना कैपिटल गेन्स लगेगा उसके लिए आप इंडेक्सेशन ले लो 25.4 लाख पे, तो सेल कंसिडरेशन आपका क्या हो गया, एफएमवी ऑफ द लैंड, और इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपका 25.4 multiplied by year of transfer का indexation 22-23 divided by year of purchase का, तो ये आपका 33.1 लाख आपका कैपिटल गेन्स का कॉस्ट आ जाएगा। दोनों को माइनस करोगे 11.9 लाख आपका कैपिटल गेन्स, और ये आपका कैपिटल गेन्स आ गया, ठीक है, एक्स एन कंपनी का। अब वाई एन कंपनी के लिए भी वैसा ही करना है।
वाई एन कंपनी तीन असेट दे रही है, एक असेट नहीं दे रही है। अगर आप गौर से क्वेश्चन के अंदर देखोगे तो वाई एन कंपनी ने ये भी दिया, ये भी दिया, ये भी दिया, ये तीन असेट दिया, तो इसका तीन बार कैलकुलेशन करने का, पहले ये वाली लैंड का, फिर ये वाली लैंड का, फिर ये वाली लैंड का, ठीक है। तो ये तीनों का अपने को कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालना पड़ेगा। तीनों का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकालेंगे? तीनों का सेल कंसिडरेशन क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा sale consideration 62 lakhs plus 59 lakhs plus 70 lakhs, 191 lakhs, ये तीनों का सेल कंसिडरेशन। अब तीनों का सेल कंसिडरेशन के साथ साथ अब तीनों का कॉस्ट भी निकालना है। कॉस्ट निकालना बहुत आसान है, इसका कॉस्ट निकालो, इसका कॉस्ट निकालो, इसका कॉस्ट निकालो, तीनों लॉन्ग टर्म है क्योंकि 2011 2015 में खरीदा है। तो इसका कॉस्ट 18.4 इंटू 331 डिवाइडेड बाय 11-12 का इंडेक्सेशन, 11-12 का इंडेक्सेशन इधर दिया है 184, फिर इसका 15-16 का इंडेक्सेशन, इसका 10-11 का इंडेक्सेशन, ये निकाल लिया तो ये तीन कॉस्ट मुझे मिल गए। तीनों कॉस्ट का मैंने टोटल मार दिया, ठीक है। तीनों कॉस्ट का जब मैंने टोटल मारा, टोटल मारने के बाद मैंने 191 में से माइनस कर दिया। ये माइनस करने के बाद मेरे को आंसर आ जाता है 104.94, जिसका मतलब एक करोड़ चार लाख चौरानवे हजार, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने नाइन बी का कैलकुलेशन निकाल लिया, ठीक है। तो बहुत ही आसान है, नाइन बी का कैलकुलेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इसके अंदर कुछ भी खास नहीं है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। ये असली क्वेश्चन है हमारे लिए। What would be the capital gain taxable under section 45(4 in the hands of X and company for AY 23-24? अब मुझे बताओ 45(4 में हम कैपिटल गेन्स कैसे निकालते हैं? बहुत बारीकी से सुनना, ये असली तकलीफ वाला पॉइंट है, ऐसा नहीं है कुछ भी नया है, अपन ने सब क्लास में देखा है पहले। तो 45(4 में capital gains is equal to B plus C minus D, बराबर। अब बी क्या होता है? बी वो होता है जो कंपनी ने, जो फर्म ने डिसोल्यूशन पे शेयर होल्डर को क्या दिया, डिसोल्यूशन पे शेयर होल्डर को क्या दिया कंपनी, फर्म ने जो पैसा दिया। अब फर्म ने पैसा कितना दिया बताओ शेयर होल्डर को, आ, या जो भी अपना पार्टनर है उसको 15 लाख रुपया दिया, तो वो लिख दिया, ठीक है। उसके बाद सी क्या होता है, जो फर्म ने डिसोल्यूशन पे पार्टनर को असेट्स दिया उसकी एफएमवी, उसकी एफएमवी कितनी है, 45 लाख रुपए, ठीक है। वो आप देख सकते हो ऊपर कि फर्म ने पार्टनर को नागपुर की लैंड दिया है, उसकी एफएमवी 45 लाख रुपया, वो लिख दो। माइनस डी, अब यहीं पे असली खेल है। डी क्या है? डी जो होता है वो होता है आपका पार्टनर का कैपिटल। अब पार्टनर का कैपिटल यहां पर है 32 लाख, वो मैंने लिख दिया, ठीक है। अब यहां पर सिर्फ 32 लाख लिखकर काम नहीं चलेगा, याद करो उसके पहले एक एक्सरसाइज करना पड़ता था जो आप नहीं भूल सकते हो बेटा, वही सबसे इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, अगर वो भूल जाओगे तो सब गड़बड़ हो जाएगी। उससे पहले आपको एक काम करना पड़ता था कि पार्टनरशिप फर्म ने पार्टनर को असेट देने के पहले फर्म ने असेट को रिवैल्यू किया है। अब कितने से रिवैल्यू किया है? 25.4 लाख उसका कॉस्ट था, फर्म ने उसको रिवैल्यू किया 45 लाख पे, तो 19.6 लाख का फर्म का बुक प्रॉफिट बढ़ा होगा।
याद है हम लोग ऐसा करते थे, वहां पर भी 10 लाख की लैंड को 70 लाख कर दिया था तो 60 लाख से बुक प्रॉफिट बढ़ गया था, याद है? तो ये इसका बुक प्रॉफिट फर्म का कितना बढ़ा, 19.6 लाख। अब फर्म का बुक में प्रॉफिट कितना बढ़ा, अकाउंट्स में प्रॉफिट 19.6 लाख बढ़ा है। अब फर्म ने साथ साथ टैक्स अकाउंट्स का प्रॉफिट तो 19.6 लाख बढ़ा है, ठीक है, तो ये 19.6 लाख अभी सारे पार्टनर्स को ट्रांसफर करना पड़ेगा। लेकिन रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये 19.6 लाख जो फर्म का बुक्स में बढ़ा है ना, उसके साथ साथ फर्म ने कुछ टैक्स भी पे किया है। कितना टैक्स पे किया है देखो, अभी अभी एक्स एन कंपनी को 11.9 लाख का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स हुआ था, उस पे 20% टैक्स 4% सेस, तो 11.9 लाख पे 20% टैक्स 4% सेस कितना आता है पता है? 11.9 लाख पे 20% टैक्स 4% सेस आता है 247,520। तो देखो फर्म का प्रॉफिट कितने से बढ़ा, 19 लाख 60 से, लेकिन फर्म ने टैक्स भी तो भरा ना 247,520 का, माइनस करो माइनस करो, तो total net profit after tax कितना बढ़ा, 17 लाख 12,480। 17 लाख 12,480 का फर्म का एनपीएटी बढ़ा है, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, लेकिन वो तो चारों पार्टनर के लिए बढ़ा है। फर्म के अंदर चार पार्टनर है, तो चारों पार्टनर के बुक प्रॉफिट को चारों पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में ये प्रॉफिट पहले ट्रांसफर करना पड़ेगा आपको। तो सत्रह लाख बारह हजार चार सौ अस्सी डिवाइड बाय फोर करूंगा तो चार लाख अट्ठाईस हजार एक सौ बीस आएगा पर पार्टनर को। तो ये भी आपको यहां पर ऐड करना पड़ेगा डी, डी के अंदर, जो पार्टनर रिटायर होकर जा रहा है ना उसको ये वाला प्रॉफिट भी देना पड़ेगा। ये कौन सा प्रॉफिट है फिर से बता रहा हूं, जो फर्म ने अपनी लैंड रिवैल्यू की, उस लैंड को रिवैल्यू करने के बाद जो प्रॉफिट बढ़ा, साथ साथ में फर्म ने जो अपना कैपिटल गेन्स पे नाइन बी में टैक्स भरा वो माइनस करो, जो नेट प्रॉफिट बढ़ा वो चारों पार्टनर में बांटना पड़ेगा आपको, तो वो भी डी में ऐड करना पड़ेगा। वो डी में ऐड करने के बाद डी कितना आ जाता है, thirty six lakhs twenty eight thousand one twenty. तो अब A is equal to B plus C minus D करता हूं तो मेरा टोटल कैपिटल गेन्स आ जाता है twenty three lakh seventy one thousand eight hundred and eighty rupees. अब जरा बारीकी से सुनना, इसको अपने को लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में भी डिवाइड करना पड़ेगा। अब इसको लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में डिवाइड करने का क्या सीन था याद करो, इसको आपको लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में डिवाइड करना पड़ेगा based on your remaining assets. अगर रिमेनिंग असेट्स लॉन्ग टर्म है तो ये भी लॉन्ग टर्म है, अगर रिमेनिंग असेट्स शॉर्ट टर्म है तो ये भी शॉर्ट टर्म है, अगर remaining asset self generated goodwill है तो ये शॉर्ट टर्म है। अब रिमेनिंग असेट्स कौन कौन से, उसको मैं येलो में करता हूं। देखो ये वाला रिमेनिंग असेट है, क्या ये लॉन्ग टर्म है? हाँ ये लॉन्ग टर्म है। ये वाला भी रिमेनिंग असेट है, क्या ये लॉन्ग टर्म है? हाँ ये लॉन्ग टर्म है। ये वाला भी रिमेनिंग असेट है, क्या ये लॉन्ग टर्म माना जाता है? नहीं। If the amount is attributable to the self generated goodwill तो वो शॉर्ट टर्म माना जाता है। तो अब आपको ये कैपिटल गेन्स को इस रेशो में डिवाइड करना पड़ेगा। अच्छा रेशो कौन सा लेने का? रेशो आप लेने का जितना फर्म ने असेट रिवैल्यू किया वो रेशो लेने का। तो देखो इसने इसको कितना रिवैल्यू किया, 35 लाख, इसको कितना रिवैल्यू किया 162 लाख, और इसको तो पूरा का पूरा 70 लाख रिवैल्यू ही बोलोगे। तो आपका ये रेशो होना चाहिए 35 is to one sixty two is to seventy. उसमें से जो 35 और 162 है वो लॉन्ग टर्म है, तो 35 और 162 अगर लॉन्ग टर्म है तो 35 और 162 197 होता है और शॉर्ट टर्म 70 होता है। तो आपका लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म का जो रेशो होएगा ना वो 197 is to seventy होगा।
यहां पर चेक करो 197 is to 70 का रेशियो होगा लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म का, और जब मैं इसको 23,71,880 को लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के रेशियो में डिवाइड करूंगा 197 is to 70, तो मेरा आंसर आ जाएगा 1750039 एंड 621,841। और देखो यही आपका आंसर है इंस्टीट्यूट के सोल्यूशन के हिसाब से, जो बिल्कुल सही है, चेक कर लो। है क्या नहीं? जबरदस्त क्वेश्चन, जबरदस्त क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन है। ये कैलकुलेशन सब आप रखना अपने पास, मैं शेयर कर लूंगा आपके साथ, ठीक है। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर 2.2। अब क्वेश्चन नंबर 2.3, 2.3 क्या है? What would be the capital gain taxable under 45(4 in the hands of Y N company. मुझे बताओ वाई एन कंपनी के केस में क्या हो रहा है? डिसोल्यूशन हो रहा है। अब डिसोल्यूशन के केस में क्या 45(4 एप्लीकेबल होता है? नहीं एप्लीकेबल होता। 45(4 is only applicable in case of reconstitution. Dissolution के केस में 45(4 एप्लीकेबल ही नहीं होता है और वाई एन कंपनी डिसॉल्व हो रही है, चेक करो, रिकॉन्स्टिट्यूट थोड़ी हो रही है, वाई एन कंपनी तो डिसॉल्व हो रही है, तो डिसोल्यूशन के केस में 45(4 एप्लीकेबल ही नहीं होता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? निल हो जाएगा, ठीक है, छोड़ दो, ठीक है, और निल हो जाएगा। It is as simple as that, ठीक है। नेक्स्ट, अभी आगे के सारे क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन पे डिपेंडेंट है। अब what would be the amount apportioned to the land at Pune and land at Mumbai X N company to be reduced? अब लैंड एट पुणे और लैंड एट मुंबई पे कितना अमाउंट, जितना भी अमाउंट अभी आप अपोर्शन कर रहे हो ना, ये देखो, ये आप 1750 39 किसको अपोर्शन कर रहे हो? लॉन्ग टर्म असेट्स को अपोर्शन कर रहे हो। किसको? ये पुणे की लैंड और मुंबई की लैंड को अपोर्शन कर रहे हो, बराबर बराबर ना, ये पुणे की लैंड और मुंबई की लैंड को ये अपोर्शन कर रहे हो। और सेल्फ जनरेटेड गुडविल को क्या अपोर्शन कर रहे हो आप? शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अपोर्शन कर रहे हो। तो बहुत सिंपल है, अभी बहुत सिंपल है। अभी जितना भी प्रॉफिट आप अपोर्शन कर रहे हो ना रिमेनिंग असेट्स पे, वो रिमेनिंग असेट्स जब भी बिकेंगे, मतलब ये लैंड एंड पुणे जब भी बिकेगी, ये लैंड एंड मुंबई जब भी बिकेगा, ये सेल्फ जनरेटेड गुडविल जब भी बिकेगा, तो जितना भी आपने कैपिटल गेन अपोर्शन किया ना, वो फ्यूचर में उनके नेट कंसिडरेशन में से उनके फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन से माइनस करने का। अब देखो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स कितना था आपका, जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो सब लोग। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स था आपका 17,50,039, बराबर। अब इसको मुझे पुणे की लैंड और मुंबई की लैंड में अपोर्शन करना पड़ेगा, क्या रेशो में? 35 is to 162, क्योंकि पुणे और मुंबई ये रेशो में बैठता है उनका रिवैल्यूएशन, तो 35 is to 152 के रेशो में डिवाइड करूंगा 162 के, तो ये दो आंसर आ जाएंगे। तो पुणे वाली लैंड को मैं ये अपोर्शन कर दूंगा और मुंबई वाली लैंड को मैं ये अपोर्शन कर दूंगा। Is it clear all of you? Pune वाली लैंड को मैं ये अपोर्शन कर दूंगा, टोटल कैपिटल गेन्स में से 35 डिवाइड बाय 127 पुणे वाली लैंड का है और पूरे टोटल कैपिटल गेन्स में से 162 डिवाइड बाय 197 मुंबई वाली लैंड का है, तो ये मैं उनको अपोर्शन करूंगा। जब भी ये लोग फ्यूचर में ये बेचेंगे तब अपने सेल कंसिडरेशन में से 3,10,920 और 14,39,118 रुपया माइनस कर देंगे, ठीक है। This is what this point is all about. यहां पर चेक करना, पॉइंट नंबर 2.4 का आंसर ये है, ठीक है। और एक आखिरी question, if self generated goodwill is sold in previous year 23-24 for 80 lakhs, what would be the capital gains on sale of Such in AY 24-25। अब सुनो देखो, सेल्फ जनरेटेड जो गुडविल होता है उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हमेशा निल होता है, ये आप सबको पता है। सेल कंसिडरेशन 80 लाख है। अब लेकिन आपने पहले गुडविल को कुछ कैपिटल गेन एट्रीब्यूट किया था, कितना एट्रीब्यूट किया था याद करो, ये वाला अमाउंट 621 841, ये गुडविल को एट्रीब्यूट किया था ना पूरा का पूरा short term capital gains, short term capital gains पूरा का पूरा गुडविल को एट्रीब्यूट किया था, तो उतना यहां से माइनस हो जाएगा। जब भी गुडविल बिकेगी तो जब भी गुडविल बिकेगी उतना इसमें से माइनस कर दो तो आपको आपका कैपिटल गेन्स आ जाएगा 73,78,159 रुपीस। चेक कर लो। तो ये है ये महान क्वेश्चन। इसको देखने के पहले आप जाकर पहले पूरा नाइन बी फोर्टी फाइव फोर का डिस्कशन पढ़ लेना और हमने जो तीन सीबीडीटी के सर्कुलर देखे थे वो अच्छे से देख लेना, ठीक है, ये पूरा उसी पे डिपेंडेंट है। चलिए अपना कारवा आगे लेकर चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री फिर से एक प्रिजम्पटिव इनकम के ऊपर क्वेश्चन डाला इंस्टीट्यूट ने। 44 एडी, 44 एडीए, अब 44 एई भी कवर हो गया इसके अंदर, that is आपका वो गुड्स कैरेज वाला सेक्शन, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। सबसे पहला question, which of the four entities are eligible to declare income on presumptive basis under the income tax act. अब किस किस के लिए प्रिजम्पटिव बेसिस अवेलेबल है, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पर एक फर्म है, फर्म अगर बिजनेस करता है और 200 लाख रुपए तक का टर्नओवर है तो ये एलिजिबल है, ठीक है, ये एलिजिबल है। फिर से एक फर्म है, वो क्या कर रहा है, वो कर रहा है गुड्स कैरेज का, तो ये भी एलिजिबल है 44 एई के अंदर। वहां तो टर्नओवर भी देखना नहीं होता है, 44 एई तो सबके लिए, ठीक है। फिर तीसरा वाला होल ट्रेड बिजनेस है लेकिन एलएलपी है, एलएलपी के लिए 44 एडी अवेलेबल नहीं है, तो पीक्यूएन कंपनी की तो बेचारे को भूल जाओ, उसको प्रिजम्पटिव इनकम नहीं मिलने वाला है। फिर चौथा है आपका X Y N company, interior decorator है, टर्नओवर 50 लाख है, तो फिर इसको भी 44 एडीए का बेनिफिट मिल जाएगा। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसको मिलेगा, इसको मिलेगा, इसको नहीं मिलेगा, पीक्यूएन कंपनी को नहीं मिलेगा, एक्स वाई एन कंपनी को मिल जाएगा। पीक्यूएन कंपनी को क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि PQN company wholesale trading business कर रहा है, लेकिन उसका, अ, नेचर ऑफ एंटिटी क्या है, एलएलपी है। एलएलपी को 44 एडी का बेनिफिट नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर है पीक्यू को छोड़कर बाकी तीनों को ये बेनिफिट मिल जाएगा, चेक कर लो यहां पर, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 3.2, What is the business income to be declared by AB and Company and PQ and Company for AY 23-24, assuming that the entities wish to make maximum tax saving without getting their books of accounts audited? तो AB और PQ का अपने को बिजनेस इनकम निकालना है, लेकिन उनको ऑडिट वॉडिट नहीं करवाना है। बिना ऑडिट करवाए बताओ क्या हो सकता है जिंदगी में, ठीक है। तो एबी और पीक्यू के बारे में बात करते हैं। चलो एबी के लिए क्या प्रिजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल है? हाँ एप्लीकेबल है। एबी एक फर्म है, एबी रिटेल बिजनेस करता है और एबी का टर्नओवर 200 लाख तक है, तो प्रिजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल है। अब अगर आप क्वेश्चन में देखोगे तो एबी ने 170 लाख रुपया है ना टाइम से पहले आरटीजीएस से और एनईएफटी से ले लिया है। पहले 150 लाख रुपया उसने टाइम से पहले लिया आरटीजीएस और एनईएफटी, और उसके बाद में उसने 30 लाख रुपया भी टाइम से पहले आरटीजीएस और एनईएफटी से ले लिया। तो 170 लाख पे 6% और 30 लाख पे 8% निकालोगे तो एबी का आपको प्रिजम्पटिव इनकम आ जाएगा, जो एबी का प्रिजम्पटिव इनकम है 12.6 लाख, ठीक है।
अब दूसरा कौन है? दूसरा है पीक्यूएन कंपनी का प्रिजम्पटिव इनकम निकालना है। अब पीक्यूएन कंपनी के लिए प्रिजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल है ही नहीं। पीक्यूएन कंपनी के लिए जो भी एक्चुअल प्रॉफिट है उसको वही दिखाना पड़ेगा, क्योंकि उसके लिए प्रिजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल नहीं है। ऐसा क्वेश्चन नंबर वन के अंदर भी था। तो इसको अपना एक्चुअल प्रॉफिट 4.5 लाख दिखा के उस पर टैक्स भरना पड़ेगा, चेक कर लो। तो ठीक है, तो पीक्यूएन कंपनी का जो टैक्स है वो 4.5 लाख के हिसाब से आ जाएगा, ठीक है। और ए एबीएन कंपनी को प्रिजम्पटिव इनकम का बेनिफिट मिल जाएगा। <clears throat> तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the business income to be declared by LMN company? LMN company कौन है? वो ट्रक वाली कंपनी है। For AY 23-24, assuming that the firm wishes to make maximum tax saving without getting its books of accounts audited. तो अब यहां पर देखना जरा, यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत बारीकी से सुनना पड़ेगा। यहां पर अपने को अभी इसका ना ट्रक वाले का इनकम निकालना है। तो यहां पर देखो इसके पास ना ट्रक है, ट्रक का ना वेट के हिसाब से उसकी प्रिजम्पटिव इनकम चेंज होती है। अगर ट्रक का वेट 12,000 किलो से ज्यादा है तो फिर पर 1000 पर टन, ठीक है। और अगर 12,000 किलो तक वेट है तो साढ़े सात हजार रुपया पर मंथ उसका डीम्ड इनकम हो जाएगी। अब देखना डीम्ड इनकम के टाइम पे ना कब से यूज करते हो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, कब से परचेज करते हो, कितने महीने के लिए आप ओनर हो ना वो डेट इंपॉर्टेंट होता है, डेट ऑफ यूज इंपॉर्टेंट नहीं होता है। तो ये वाला कॉलम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, डेट ऑफ यूज वाला हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब पहले वाला देखो, आ, लाइट व्हीकल है, ये भी लाइट है, ये भी लाइट है, ये भी लाइट है। 12,000 किलो वाला भी लाइट होता है, 12,000 किलो से ज्यादा होगा तो हैवी होता है, 12,000 किलो तक लाइट होता है। तो पहले वाला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, साढ़े सात हजार। पहला वाला तीन महीने, तीन है, दूसरा दो, फिर एक, फिर एक, फिर एक, और पहला वाला 11 महीना क्योंकि मई से है, दूसरा वाला 9 महीना क्योंकि जुलाई से है, तीसरा वाला 8 महीना क्योंकि अगस्त से, चौथा वाला 7 महीना क्योंकि सितंबर से, पांचवा वाला ग्या-, 5 महीना क्योंकि नवंबर से, ठीक है। वो मैंने मल्टीप्लाई करके यहां पर पूरा आंसर निकाल लिया। उसके बाद लास्ट वाला जो है वो है आपको पर 1000 पर टन, ठीक है। तो उसका वैल्यू आ जाएगा 13,000 रुपए और मल्टीप्लाई बाय 2 और कितने महीने के लिए, 4 महीने के लिए। तो ये आपका टोटल डीम्ड इनकम हो गया। लेकिन याद करो जो प्रिजम्पटिव इनकम 44 एडी फॉलो करता है ना और एडीए फॉलो करता है ना, तो उनको है ना रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिलता है अगर पार्टनर को दोगे। लेकिन जो 44 एई का प्रिजम्पटिव इनकम फॉलो करता है ना, उनको रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है। तो इसलिए ना यहां पर क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर, 2 के अंदर हमने रेम्यूनरेशन का डिडक्शन नहीं दिया था, क्योंकि वहां रेम्यूनरेशन का डिडक्शन नहीं मिलता है 44 एडी में, इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं दिया था, वहां नहीं मिलता है, लेकिन यहां मिलेगा, यहां 44 एई वालों को मिलता है। इसलिए 44 एई वालों को ये 50,000 रुपए का मैंने 12% इंटरेस्ट का डिडक्शन दे दिया और 1.5 लाख का वर्किंग पार्टनर की सैलरी का डिडक्शन दे दिया। ये 2 लाख रुपए का डिडक्शन 44 एई वाले को मिलता है। अपनी कलर बुक इजी नोट्स के अंदर लिखा हुआ है सब कुछ बहुत अच्छे से इंटरलिंकिंग करके लिखा है, देखो कैसे क्वेश्चन आता है उसके ऊपर। तो इसीलिए आपका आंसर है 4,36,500।
500 rupees. I hope it is clear to all of you. ये 436,500 आता है, ये 636,500 है, टोटलिंग मिस्टेक कर दिया मैंने और कुछ नहीं, ठीक है। तो ये 636,500 है और ये 436,500 है, चेक कर लेना, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। ये तो बहुत ही चिं-, चिंदी क्वेश्चन है। एक्स वाई एन कंपनी जो एक प्रोफेशनल फर्म है, उसको अपना प्रॉफिट ढूंढना है without getting the books of accounts audited. तो बहुत सिंपल है यार, उसका टर्नओवर 50 लाख है, उसका प्रॉफिट उसका कितना हो जाएगा, 50% प्रॉफिट हो जाता है। इंटीरियर डेकोरेटर वालों को प्रेजम्पटिव इनकम मिलता है, तो 50% प्रॉफिट कितना हो जाएगा, 25 लाख रुपए हो जाएगा। और 25 लाख रुपए में से क्या उसको रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलने वाला है? नहीं मिलता है। 44 एडीए वालों को भी नहीं मिलता है, एडी वालों को भी नहीं मिलता है, एई वालों को मिलता है पार्टनर्स के रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन, ठीक है। तो इसको भी नहीं मिलेगा रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन। अब एक आखिरी चीज है, वो है question number 5। Would your answer to question number 3.3 and 3.4 change if the firm decide to get their books of accounts audited? देखो, अगर फर्म अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट करवाएगा तो 3.3 में किसका क्वेश्चन था? एलएमएन कंपनी का था। तो अगर ऑडिट करवाएगा तो फिर 4.1 लाख के हिसाब से टैक्स भरेगा। तो मैं आंसर बदल दूँगा, ऑडिट करवाएगा तो प्रॉफिट कम हो रहा है तो अच्छी बात है, 4.1 लाख के हिसाब से टैक्स भरो। और अगर लास्ट वाला एंटिटी भी, एक्स वाई एन कंपनी भी अगर ऑडिट करवाता है, लास्ट वाला वही है ना एक्स वाई एन कंपनी, ये 3.4 एक्स वाई एन कंपनी के लिए था। एक्स वाई एन कंपनी भी अगर ऑडिट करवाता है ना और प्रिजम्पटिव इनकम नहीं फॉलो करता है ना, तो फिर उसका प्रॉफिट 20 लाख होगा। उस केस में आपको रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट का डिडक्शन भी मिलेगा। अगर आप 44 एडी नहीं फॉलो करोगे तो मिलेगा रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट डिडक्शन, अगर आप 44 एडीए फॉलो करोगे तो नहीं मिलता है। तो दोनों को है ना, दोनों को है ना ऑडिट करवाने पे फायदा है, दोनों का प्रॉफिट है देखो घट जाता है, इसलिए हम लोग बोलेंगे बेटर है ऑडिट करवाओगे तो दोनों का आंसर बदल जाएगा, ठीक है। तो चेक कर लो 3.5 में दोनों का आंसर बदल जाएगा, चेक कर लो। तो ये एक मामूली सा क्वेश्चन था, कुछ खास नहीं था, एक बार गो थ्रू कर लो, फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए अगले एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 जो है 50C, 43CA, 56 to 10 और 194 IA के ऊपर, ठीक है। ये चार प्रोविजंस के ऊपर है, 50C, 43CA, 194 IA और आपका जो है 56 टू 10 गिफ्ट प्रोविजन, इन चारों के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4.1, what is the amount of income chargeable to tax in the hands of mister Hari in respect of transaction of sale of building to mister Rajesh and under which head it is taxable. तो सबसे पहले पता लगाना है हरी ने जो राजेश को बिल्डिंग बेचा है वो कौन से हेड में टैक्सेबल है और कितना टैक्सेबल है, ठीक है। तो सबसे पहले हरी देखो क्या करता है, हरी प्रॉपर्टी डीलर है। अगर हरी प्रॉपर्टी डीलर है तो वो जो भी बेचेगा वो माना जाएगा पीजीबीपी, और अगर वो प्रॉपर्टी डीलर है पीजीबीपी माना जाएगा तो उसके लिए 43 सीए एप्लीकेबल होगा, 50 सीए एप्लीकेबल नहीं होता है, 43 सीए क्योंकि स्टॉक इन ट्रेड जो लैंड एंड बिल्डिंग के तौर पे बेचता है तो उसके लिए 43 सीए एप्लीकेबल होता है। अब उसमें आपको क्या कंपेयर करना है, आपको कंपेयर करना है sale consideration with your stamp duty value whichever is higher, और दोनों के बीच में 110% का डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। अब आपका एक्चुअल सेल कंसिडरेशन कितना है पता है, वो है 100 लाख रुपीस, ठीक है। कितना है आपका एक्चुअल सेल कंसिडरेशन, 100 लाख, और जिस दिन आपने बेचा उस दिन आपका स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 120 लाख है, लेकिन जब आपने अग्रीमेंट किया तब आपका स्टैंप ड्यूटी वैल्यू कितना था, जब आपने अग्रीमेंट किया तब आपका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू था 110 लाख रुपया। तो अब यहां पर सबसे पहले दुविधा यह आएगा कि डेट ऑफ अग्रीमेंट का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लूं या जब डेट ऑफ सेल किया तब का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लूं। देखो डेट ऑफ अग्रीमेंट का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 110 लाख है और आगे जाकर जब बेचा तब स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 120 लाख है, तो आप 110 लाख ले सकते हो अगर आपने डेट ऑफ अग्रीमेंट या उससे पहले आपने एडवांस ले लिया है by account pay cheque, account pay draft, ECS या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड। तो देखो इन्होंने अग्रीमेंट पिछले साल कर लिया था और उसी टाइम पे उन्होंने 15 लाख रुपए एडवांस ले लिया था एनईएफटी से, तो ये चल जाएगा। तो अब आप जिस दिन अग्रीमेंट हुआ था उसी दिन की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको आगे वाली स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू नहीं लेना है, ठीक है। अगर आप ये चार मोड को छोड़कर किसी और मोड से लेते, कैश में लेते, बैरर चेक में लेते, क्रॉस चेक में लेते, तो फिर आपको आगे वाला स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कंसिडर करना पड़ता है। ये याद कर रखना, ये फिफ्टी सी के अंदर भी ये प्रोविजन है और ये फोर्टी थ्री सी ए के अंदर भी प्रोविजन है कि आज मैंने अग्रीमेंट किया, अग्रीमेंट बाईस में किया, जिस दिन अग्रीमेंट किया तभी मैंने थोड़ा बहुत एडवांस ले लिया था on the date of agreement और बिफोर that. कैसे? भाई चार मोड जिसमें एनईएफटी, आरटीजीएस ये सब कुछ कवर होता है, तो इसलिए आपकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 110 लाख है। अब सुनो, आपकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 110 लाख है और आपका सेल कंसिडरेशन 100 लाख है, क्या दोनों के बीच में 110% से ज्यादा का डिफरेंस है? नहीं है। तो अब दोनों के बीच में 110% से ज्यादा का डिफरेंस नहीं है, तो आपका जो सेल कंसिडरेशन होगा वो 100 लाख ही होगा। दोनों के बीच में 110% से ज्यादा डिफरेंस होता तो हम स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लेते, अब नहीं है। तो अब सेल कंसिडरेशन 100 लाख है और आपने जो प्रॉपर्टी 50 लाख में खरीदी थी तो 100 माइनस 50 कितना होता है? 50 लाख होता है। तो 50 लाख आपका बिजनेस इनकम। बिजनेस इनकम क्यों बिजनेस इनकम मैंने आपको पहले बता दिया, क्योंकि हरी प्रॉपर्टी डीलर है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन इसी से डिपेंडेंट है, राजेश के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करना है, मतलब बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से। Is any amount taxable in the hands of buyer that is mister Rajesh in respect of the above transaction? If so what is the amount and under which head is it taxable? देखो राजेश के हाथ में गिफ्ट टैक्स लग सकता है। कब लग सकता है? जब उसने जो प्रॉपर्टी खरीदा उसके वैल्यू के बीच में 110% से ज्यादा का डिफरेंस होना चाहिए और 50,000 से ज्यादा का डिफरेंस भी होना चाहिए, तब जाके राजेश के हाथ में 56 टू 10 लगेगा। अब देखो दोनों के बीच में राजेश ने कितने में खरीदा? 100 रुपए में खरीदा, 100 लाख, और राजेश का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितना है? 110 लाख। क्या दोनों के बीच में 50,000 से ज्यादा का डिफरेंस है? 50,000 से ज्यादा का डिफरेंस तो है, लेकिन क्या दोनों के बीच में 110% से ज्यादा का डिफरेंस है? नहीं है, इसलिए राजेश को कोई भी इनकम टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। इनकम फ्रॉम अदर सोर्स नहीं लगेगा, क्योंकि इनकम फ्रॉम अदर सोर्स लगाने के लिए 50,000 भी ज्यादा होना चाहिए और 110% से ज्यादा का डिफरेंस भी होना चाहिए, इसलिए राजेश के हाथ में कोई भी आईएफओएस का प्रोविजन नहीं लगेगा। बी वेरी केयरफुल, ठीक है। अब तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the amount of income chargeable to tax in the hands of mister Ravi? Ravi ने जब वलिश को घर बेचा तो उसके केस में क्या होगा? तो रवि के बारे में बात करते हैं। रवि ने जब घर बेचा तो रवि ने अपना पर्सनल घर बेचा है, तो यहां पर कैपिटल गेन्स लगेगा अगर लगना है तो, यहां पर पीजीबीपी नहीं लगेगा। देखो हरी जब बेच रहा था तो प्रॉपर्टी डीलर की तरह बेच रहा था, लेकिन रवि तो अपना पर्सनल घर बेच रहा है, तो यहां पर उसको कैपिटल गेन्स लगेगा। अब रवि ने कब बेचा? रवि ने भी बेचा है 2023 में 50 लाख रुपए में, ठीक है। अब जिस दिन बेचा तब स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 70 लाख थी, लेकिन जब अग्रीमेंट किया तब स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 55 लाख थी, तो कौन सी वैल्यू लेना? तो 55 लाख मैं ले सकता था, लेकिन मेरे से एक गलती हो गई। गलती क्या हो गई? मैंने एडवांस रिसीव कर लिया क्रॉस चेक से। मुझे क्रॉस चेक नहीं, मुझे अकाउंट पे ही चेक से लेना चाहिए था, या अकाउंट पे ही ड्राफ्ट से लेना चाहिए था, या ईसीएस से लेना चाहिए था, या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से लेना चाहिए था। जैसे पिछले वाले बंदे ने, हरी ने बराबर किया था, उसने पैसा एनईएफटी से लिया। तो यहां पर अब मैंने जब अग्रीमेंट किया था तब मैंने अगर एडवांस ये चार मोड से लिया होता तो मैं 55 लाख ले सकता था, लेकिन मैंने चार मोड से नहीं लिया। मैंने कौन से मोड से लिया? मैंने कोई भलते मोड से ले लिया, क्रॉस चेक से। तो अब मैं 55 लाख अपना स्टैंप ड्यूटी वैल्यू नहीं ले सकता हूं। अब मेरे को जो आगे जाकर स्टैंप ड्यूटी वैल्यू आ रही है ना डेट ऑफ सेल पर, वो वाली लेनी पड़ेगी। अब डेट ऑफ सेल पे स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 50 लाख है, 70 लाख है, और आपने बेचा 50 लाख में, तो आपको देखो दोनों के बीच का डिफरेंस क्या 110% से ज्यादा है? हाँ जरूर ज्यादा है। तो अब आपको सेल कंसिडरेशन 70 लाख लेना पड़ेगा। Cost of acquisition, cost of acquisition 32 lakhs, और बिल्डिंग शॉर्ट टर्म है क्योंकि आपने 2 साल के अंदर बेच दिया। देखो 2021 में खरीदा, 2023 में शुरुआत में उसको बेच दिया आपने, ठीक है। तो ये आपने 24 मंथ्स के पहले बेच दिया। तो अब यहां पर आपका कैपिटल गेन्स कैसे आएगा? 70 लैक्स आपका सेल कंसिडरेशन, और सेल कंसिडरेशन 70 लैक्स क्यों, 55 लैक्स क्यों नहीं ले रहा हूं? क्योंकि 55 लैक्स ले सकता था लेकिन क्रॉस चेक से लेकर गड़बड़ी कर दी। 70 लैक्स मेरा सेल कंसिडरेशन है और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मेरा 32 लैक्स है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स मेरा 38 लैक्स है। अब वलिश के हाथ में भी आईएफओएस लग जाएगा। आईएफओएस कैसे लग जाएगा? देखो वलिश खरीद कितने में रहा है? 50 लाख में खरीद रहा है, लेकिन वलिश के लिए स्टैंप ड्यूटी वैल्यू कितनी होगी? उसके लिए भी स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 70 लाख होगी। तो वलिश के हाथ में 20 लाख रुपया शॉर्ट टर्म, 20 लाख रुपया income from other source under section 56 210, क्योंकि 56 210 बहुत क्लियरली बोलता है अगर आप किसी से इमूवेबल प्रॉपर्टी इनएडिक्वेट कंसिडरेशन पे खरीदते हो और अगर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन 50, दोनों के बीच का डिफरेंस 50,000 से ज्यादा है और दोनों के बीच का डिफरेंस 110% से भी ज्यादा है, तो आपके हाथ में differential amount income from other source मानी जाएगी, ठीक है। और एक आखिरी क्वेश्चन है यहां पर, क्या राजेश और वलिश को प्रॉपर्टी खरीदते समय क्या टीडीएस काटना पड़ेगा? यस, दोनों को काटना पड़ेगा, क्योंकि दोनों ने देखो 50 लाख या उससे ज्यादा की प्रॉपर्टी खरीदी है। देखो हरी ने कितने में और राजेश ने कितने में खरीदा है? राजेश ने 100 लाख में खरीदा है, तो उसको भी टीडीएस काटना पड़ेगा। 50 लाख या उससे ऊपर की प्रॉपर्टी खरीदते हो तो आपको टीडीएस काटना पड़ेगा। और वलिश को कितने पे टीडीएस काटना पड़ेगा? वलिश को भी टीडीएस काटना पड़ेगा, क्योंकि वलिश भी 50 लाख या उससे ज्यादा की प्रॉपर्टी खरीद रहा है। अब यहां पर एक फाइनेंस एक्ट 2022 का अमेंडमेंट भी आया, क्वेश्चन में नहीं पूछा है, क्वेश्चन में सिर्फ इतना पूछा है कि क्या टीडीएस काटना पड़ेगा। यस, दोनों 50 लाख या उससे ऊपर की प्रॉपर्टी खरीद रहे तो टीडीएस काटना पड़ेगा। टीडीएस सबका काटना पड़ता है, सामने वाला बिल्डर है तो भी काटो, सामने वाला बिल्डर नहीं है तो भी काटो, ट्रेडर है तो भी काटो, प्रॉपर्टी डीलर है तो भी काटो, सबका टीडीएस कटता है 194 आईए में। हाँ, लेकिन अब इंपॉर्टेंट चीज एक और है जो मैं एक स्टेप एक्स्ट्रा बोल देता हूं आपको, जो एग्जाम में शायद वो लोग पूछ ले कि अब से टीडीएस आप किस पे काटोगे, एक्चुअल सेल कंसिडरेशन या stamp duty value whichever is higher, जो भी हायर होगा उस पे 1% टीडीएस कटता है 194 आईए में। ये चीज दिमाग में रखना। इस पर इन्होंने इस क्वेश्चन के अंदर टेस्ट नहीं किया है। क्यों टेस्ट नहीं किया है? क्योंकि इन्होंने मेहनत नहीं की है, इन्होंने पिछले साल का ही क्वेश्चन चिपका दिया है, इसलिए मेहनत नहीं की है। अगर इनको मेहनत करना होता ना तो यहां पर एक, एक एक्स्ट्रा स्टेप डाल के पूछ सकते थे on what amount TDS should be deducted. तो टीडीएस डिडक्ट होगा ऑन एक्चुअल कंसिडरेशन और stamp duty value whichever is higher, जो भी हायर होगा उस पर टीडीएस कटता है 1% एज पर फाइनेंस एक्ट 2022। चेक कर लीजिए।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका question on 115 B double A, 115 B A B on tax rates and also on penalty. ये सारे प्रोविजंस के ऊपर अगला क्वेश्चन बनाया इंस्टीट्यूट ने, ठीक है। उसमें सबसे पहला क्वेश्चन है टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेशन के ऊपर, पढ़ लेते हैं एक बार। What would be the tax liability of B limited for A Y 23-24 if it avails the beneficial tax rates under the special provisions under 115 B double A or BAB as the case may be by fulfilling the conditions specified therein. Assume that the gross total income reflects the computation under the special provision. तो सबसे पहले अपने को बी लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है कि भाई बी लिमिटेड ने कौन से प्रोविजंस को फॉलो किया है और कौन सा कर सकता है। 115 बी डबल ए कर सकता है, बी ए बी कर सकता है। तो बी लिमिटेड देखो 2022 में फॉर्म हुआ है, जो अप्रैल, सॉरी नवंबर 2022 में, और मैन्युफैक्चरिंग भी करता है। तो अगर कोई अक्टूबर 2019 से लेकर अक्टूबर 2019 से लेकर 2024 मार्च तक, अक्टूबर 2019 से लेकर फर्स्ट अक्टूबर 2019 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के बीच में अगर कोई कंपनी नई सेटअप होकर मैन्युफैक्चरिंग शुरू करती है तो उसको 115 बी ए बी में टैक्स रेट का बेनिफिट मिलेगा 15% टैक्स। ओके, तो यहां पर उसको 15% का बेनिफिट मिलेगा। अब उसका ग्रॉस टोटल इनकम देखो कितना है, 2.8 करोड़ है। अब उसमें से उसको क्या कोई डिडक्शंस मिलेंगे? हाँ, एटी जे जे डबल ए का डिडक्शन मिलेगा उसको, जहां पर आप एडिशनल एम्प्लॉइज को हायर करते हो। एटी जे जे डबल ए एम्प्लॉइज, कितना एम्प्लॉइज हायर किया है? 1000 एम्प्लॉइज हायर किया है। लेकिन आपको ये वाले एम्प्लॉइज पे नहीं मिलेगा क्योंकि एमोल्यूमेंट अगर 25,000 रुपए से ज्यादा है तो उस पर डिडक्शन आपको एटी जे जे डबल ए का नहीं मिलता है। एटी जे जे डबल ए मिलता है जब एमोल्यूमेंट्स सिर्फ कितना हो, 25,000 रुपए तक हो, तो इन एम्प्लॉइज के लिए आपको मिल जाएगा। कितना डिडक्शन मिलेगा? देखो नवंबर से आपने हायर किया है, क्योंकि कंपनी नवंबर से शुरू की है तो 5 महीने के लिए आपको मिलेगा। देखो तो आपका ग्रॉस टोटल इनकम 2 करोड़ 80 लाख, वो क्वेश्चन में दिया है, उसमें से आपको एटी जे जे डबल ए का डिडक्शन मिलेगा 24,000 रुपया पर मंथ 5 महीने के लिए 500 एम्प्लॉइज पे, उस पे 30% डिडक्शन आपको मिलता है एटी जे जे डबल ए में। वो आएगा 1.8 करोड़। 1.8 करोड़ निकालने के बाद आपकी टोटल इनकम 1 करोड़ हो जाएगी। अब उस पे आपको 115 बी ए बी के हिसाब से टैक्स लगा सकते हो क्योंकि बी ए बी के लिए आप एलिजिबल हो। अगर आपको यहां पर 15% टैक्स आएगा, 10% आपका वो हो जाएगा क्या, आपका सरचार्ज, और 4% सेस, तो आपका आंसर आ जाएगा 17,16,000। अब यहां पर एक सवाल उठेगा, आप बोलोगे सर एम्प्लॉइज तो 240 दिन के लिए हायर नहीं हुए सर, एटी जे जे डबल ए में लिखा है कि एम्प्लॉय 240 दिन के लिए हायर होना चाहिए। कोई जरूरत नहीं है। अगर एम्प्लॉय अपैरल बिजनेस का है, अगर लेदर बिजनेस का है, फुटवेयर बिजनेस का है, याद करो तो 150 दिन भी चल जाता है, याद है आपको, ये एक्सेप्शन था। नो डाउट आपको 240 दिन के लिए एम्प्लॉय को हायर करना जरूरी है, लेकिन apparel business, leather business, footwear business, इसके लिए एक्सेप्शन है 150 दिन। तो यहां पर अगर आप फर्स्ट नवंबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च काउंट करोगे ना तो 151 डेज हो जाता है, तो आपका कंडीशन फुलफिल हो जाता है, ठीक है। तो इतनी बारीकी से लोग एक एक चीज टेस्ट करते हैं, ये चीज दिमाग में रखना चाहिए इंस्टीट्यूट को, आ, आपको एज ए स्टूडेंट। ओके, अब क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर आपको ए लिमिटेड का आंसर निकालना है। ए लिमिटेड के लिए अभी सेम चीज ए लिमिटेड के लिए करना है, ठीक है। अब ए लिमिटेड तो 2019 में ही सेटअप हो गई थी, 2019 में कभी सेटअप हुई थी सितंबर में, तो इसको 115 BAB का बेनिफिट नहीं मिलेगा, इसको 115 बी डबल ए का बेनिफिट मिल सकता है। बीएबी का बेनिफिट जो अक्टूबर 2019 या उसके बाद सेटअप हुआ है उनको ही मिलता है, ठीक है। तो 115 डबल ए का बेनिफिट इसको मिल सकता है। इसका ग्रॉस टोटल इनकम 4.9 करोड़ है और इसको भी अपने 24,000 एम्प्लॉइज पे अब पूरा 12 महीने के लिए मिलेगा, क्योंकि ये तो 2019 में सेटअप हुआ था ना, अपन तो 22-23 का कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो अब पूरे 12 महीने का डिडक्शन आपको यहां पर मिल जाएगा। तो 24,000 एम्प्लॉइज, 24,000 रुपया पर मंथ इंटू 12 इंटू 500 एम्प्लॉइज इंटू 30%, तो ये होता है 4 करोड़ 32 लाख रुपए का डिडक्शन आपको ऐसे ही मिल जाएगा, ठीक है। अब 4 करोड़ 32 लाख पे 115 बी डबल ए में क्या टैक्स रेट है? 15% है? नो नो नो, उधर 22% टैक्स रेट है और 10% सरचार्ज ऑलवेज और 4% सेस ऑलवेज, ठीक है। तो उधर आपका टैक्स आ जाएगा fourteen lakh fifty nine thousand seven hundred and forty rupees, check कर लेना, ठीक है। तो ये आपका आंसर उधर आ जाएगा 115 बी डबल ए में। तो मैं फिर से बता रहा हूं, यहां पर आपने 115 बी डबल ए क्यों नहीं लिया, बी ए बी क्यों लिया? क्योंकि बी ए बी ज्यादा बेनिफिशियल है। और यहां पर बी ए बी क्यों मिल सकता है? यहां इसलिए मिल सकता है क्योंकि आपने 2019 अक्टूबर या उसके बाद कंपनी मैन्युफैक्चरिंग की सेटअप की, और यहां पर आपने 2019 अक्टूबर के पहले सेटअप कर दिया था, एक महीना लेट करता तो आपको बेनिफिट मिल जाता B double A, B A B का भी, तो यहां पर इसलिए आपको बी ए बी नहीं मिल पाया, ठीक है। Next, what would be the total income of A limited and B limited for AY 23-24 if they do not opt for special provision? अगर वो लोग स्पेशल प्रोविजन ऑप्ट नहीं करेंगे तो उनकी टोटल इनकम क्या होगी, ठीक है। तो दोनों की सुनो, तो सबसे पहले हम लोग ए लिमिटेड के बारे में बात करते हैं। ए लिमिटेड कभी सेटअप हुई थी 2019 में। देखो, उसने अगर स्पेशल प्रोविजन नहीं फॉलो किया तो उसको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिला होएगा ऑन this 10 crore in 19 only ना, मिला होएगा, तो 19 की इनकम बदलेगी उसकी, आज की इनकम नहीं बदलने वाली। Additional income, additional depreciation year of purchase में मिलता है, हर साल थोड़ी मिलता है। तो इसने अगर एडिश-, इसने अगर नॉर्मल प्रोविजन फॉलो किया होगा, 115 बी डबल ए नहीं फॉलो किया हो, तो उसकी 19 की इनकम बदलेगी, आज की इनकम थोड़ी बदलने वाली है, आज की इनकम तो वैसे के वैसी रहेगी, ठीक है। अब यहां पर जरा देखना, इसलिए इसकी इनकम तो सेम टू सेम रहेगी 58 लाख सी, करेक्ट। हाँ, लेकिन बी लिमिटेड तो इसी साल शुरू हुआ है, अगर B limited normal provision follow करता तो उसको इस 4 करोड़ रुपए के ऊपर 10% का एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता। 10% क्यों? क्योंकि लेस देन 180 डेज यूज कर रहे हो इसलिए 10%, पूरा 20% तो मिलेगा नहीं। तो इसका 10% कितना होता? 40 लाख रुपए का उसको एक्स्ट्रा डिडक्शन मिलता। तो इसलिए बी लिमिटेड की अभी टोटल इनकम कितनी है? 1 करोड़, उसमें से और 40 लाख रुपए का अगर उसको डिडक्शन मिलता तो उसकी इनकम कितनी हो जाती? 60 लाख रुपीस हो जाती। तो उसको यहां पर बेनिफिट होता। ए लिमिटेड को कोई बेनिफिट नहीं, क्योंकि उसने तो अपना एडिशनल डेप्रिसिएशन का बेनिफिट 2019 में ले लिया होगा। करंट ईयर में उसको कोई एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलने नहीं वाला है। वो 115 बी डबल ए फॉलो करे या नहीं करे, वो इनकम उसकी 58 लाख ही रहेगी। लेकिन बी लिमिटेड के लिए डिपेंड करता है, अगर 115 बी ए बी फॉलो करता है तो फिर उसको बेनिफिट मिलेगा नहीं एडिशनल, और अगर नहीं फॉलो करता है 115 बी ए बी तो 40 लाख रुपए का टैक्स बेनिफिट मिलेगा, तो उसकी इनकम 60 लाख हो जाएगी। चेक कर लो, ठीक है। I hope it is clear to all of you.
Clear? Next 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 दो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, दोनों पेनाल्टी के ऊपर है, ठीक है। दो पेनाल्टी के ऊपर है, एक है सी लिमिटेड के ऊपर कितनी पेनाल्टी लगेगी। तो सी लिमिटेड की देखो आ, इनकम असेस 20 लाख है और इनकम प्रोसेस 16 लाख है, तो इन दोनों का जो बीच का डिफरेंस होता है वो क्या होता है, income assessed minus income processed आपकी होती है क्या, आपकी हो जाती है अंडर रिपोर्टेड इनकम। उसके बाद आपको टैक्स निकालना है, कैसे, tax on under reported income plus tax on processed income minus tax on processed income. अब टैक्स कितना आएगा, तो सी लिमिटेड का लास्ट का लास्ट ईयर का टर्नओवर अगर आप देखो तो यहां पर 499 करोड़ है, और यहां पर इन्होंने बोला है कि नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से टैक्स निकालो। चेक करो क्वेश्चन के अंदर बोला है, इन्होंने बोला है कि do not opt for what one one five B double A B A B, ये सब के नाटक में मत पड़ो, नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से टैक्स निकालो। तो नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से अगर पिछले के पिछले साल के बंदे का टर्नओवर 400 करोड़ से ज्यादा है तो टैक्स रेट 30% है। तो मैंने इसके ऊपर क्या मार दिया, 30% टैक्स मार दिया, ठीक है। 30% टैक्स प्लस सरचार्ज कितना लगेगा, 12%, क्योंकि इनकम 10 करोड़ के ऊपर है तो 12% सरचार्ज भी लगेगा। 10 करोड़ के ऊपर वाली इनकम को 12% सरचार्ज लगता है डोमेस्टिक कंपनी को, बराबर, और 4% सेस। तो ये सब करने के बाद मेरा टैक्स आता है one crore thirty nine lakh seventy seven thousand six hundred. अब यहां पर इन्होंने बोला है कि this is not miss reporting, it is not a miss reporting, और अगर मिस रिपोर्टिंग नहीं है तो पेनाल्टी कितनी लगेगी, पेनाल्टी लगेगी 50%, 50%, 50%, और मिस रिपोर्टिंग वालों को कितनी पेनाल्टी लगती है, पेनाल्टी लगती है उनको 200%, 200%, 200%, ठीक है। तो this is what this question is all about. अगला क्वेश्चन एग्जैक्टली इसका उल्टा है। अगले क्वेश्चन के अंदर भी आपको पहले क्या ढूंढना है, पहले अंडर रिपोर्टेड इनकम ढूंढना है। इनकम असेस 20 करोड़, इनकम प्रोसेस, अ, 22 करोड़, इनकम प्रोसेस 20 करोड़, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, 2 करोड़। अब पिछले के पिछले साल का टर्नओवर है आपका 250 करोड़। अब पिछले के पिछले साल का टर्नओवर अगर 400 करोड़ से कम है तो आपका टैक्स रेट हो जाएगा 25%। सरचार्ज 12% ही लगेगा क्योंकि टर्न इनकम 10 करोड़ के ऊपर है तो सरचार्ज 12% ही लगने वाला है। तो देयरफॉर यहां पर आपको पहले 22 करोड़ रुपया, 22 करोड़ माइनस 2 का 20 करोड़, 2 करोड़ आपकी अंडर रिपोर्टेड इनकम, पहले tax on under reported income plus tax on processed income minus tax on processed income, ये टैक्स निकालोगे आप कितना रेट अप्लाई करके, अब 30% टैक्स क्योंकि पिछले से, सॉरी अब 25% टैक्स क्योंकि पिछले के पिछले साल का टर्नओवर आपका कितना है, 250 करोड़ है, 400 करोड़ कम है, 400 करोड़ से कम है, तो अब सिर्फ 25% टैक्स लगेगा। तो 25% टैक्स के हिसाब से आपको कितना टैक्स लगने वाला है यहां पर, 25% टैक्स, 12% सरचार्ज और 4% सेस, उस हिसाब से टैक्स आता है 58,24,000। तो उसका अब आपको 200% लेना पड़ेगा क्योंकि यहां बोला है कि भाई ये मिस रिपोर्टिंग है, मिस रिपोर्टिंग है, मिस रिपोर्टिंग है, अंडर रिपोर्टिंग नहीं है, तो मिस रिपोर्टिंग पे आपको 200% टैक्स लगता है और 200% टैक्स लगेगा तो एक करोड़ सोलह लाख फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज का आपका टैक्स आ जाएगा, पेनाल्टी आ जाएगा। चेक कर लो फटाक से, ये है आपका क्वेश्चन नंबर 5, ठीक है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब जो अगला क्वेश्चन है वो है आपका बिजनेस ट्रस्ट के ऊपर। किसके ऊपर? बिजनेस ट्रस्ट के ऊपर पूरा का पूरा क्वेश्चन बना के रखा है इन्होंने। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपको बिजनेस ट्रस्ट का टॉपिक पता है तो ये क्वेश्चन के अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको पहले क्वेश्चन पढ़ना है अपने एंड पे पूरा का पूरा बिजनेस ट्रस्ट का, इसके अंदर क्या-क्या पॉइंट्स है, कौन कितनी इनकम कमा रहा है। आप एक्चुअली देखा जाए तो बिना क्वेश्चन पढ़े भी आप आंसर कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, इजी क्वेश्चन है। सबसे पहला question, in respect of component of interest income from Z limited. Z limited कौन है पता है? एसपीवी है। एसपीवी, एसपीवी से जो इंटरेस्ट मिल रहा है किसको मिल रहा है? बिजनेस ट्रस्ट को। फिर बिजनेस ट्रस्ट अपने यूनिट होल्डर्स को दे रहा है एक्स और वाई। एक्स कौन है पता है? एक्स है रेजिडेंट, यहां पर देखो, और वाई कौन है? वाई है नॉन रेसिडेंट। तो बिजनेस ट्रस्ट को जो एसपीवी से इंटरेस्ट मिलता है वो बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में तो एग्जेम्प्ट होता है, लेकिन इन्वेस्टर के हाथ में टैक्सेबल होता है। तो जब इन्वेस्टर को डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो उनको टैक्स डिडक्ट करना पड़ेगा। तो कितना डिडक्ट करोगे? रेजिडेंट को पे करोगे तो टेन परसेंट डिडक्ट करोगे और नॉन रेजिडेंट को पे करोगे तो five percent plus cess. Five percent plus cess कितना हो जाएगा? Five point two percent. तो रेजिडेंट को पे करोगे तो टेन परसेंट और नॉन रेजिडेंट को पे करोगे तो five percent, five percent plus four percent cess five point two percent. तो सुन लो, मैं बिजनेस ट्रस्ट हूं, मुझे एसपीवी से इंटरेस्ट मिला, मेरे हाथ में तो एग्जेम्प्ट है, इन्वेस्टर को जब पास ऑन करूंगा तो टैक्सेबल, रेजिडेंट के हाथ में टेन परसेंट, नॉन रेजिडेंट के हाथ में फाइव पॉइंट टू परसेंट के हिसाब से टीडीएस काटना पड़ेगा। चेक कर लो यहां पर बराबर से। यह है आपका पहला क्वेश्चन। अब कितने अमाउंट पे काटना पड़ेगा, ठीक है, वो भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। <clears throat> बराबर बात है ना कि अमाउंट भी तो इंपॉर्टेंट है यहां पता लगाना। तो अभी अमाउंट कैसे पता लगाएंगे हम लोग? देखो रेट तो मैंने बता दिया, अमाउंट कैसे पता लगाएंगे? टोटल इंटरेस्ट इनकम कितना आया? दस लाख रुपया आया, ठीक है। अब दस लाख रुपया तो ये पूरे बिजनेस ट्रस्ट का है, ठीक है। अब ये सारे यूनिट होल्डर्स को देंगे। टोटल यूनिट होल्डर्स कितने हैं? पांच हजार। अब पांच हजार में से यहां पर बराबर से देखना, इसमें से जो रेजिडेंट यूनिट होल्डर है ना वो सिर्फ और सिर्फ कितना है? सौ है। तो अब अगर पांच हजार में से रेजिडेंट यूनिट होल्डर सिर्फ सौ है तो इसका मतलब रेजिडेंट यूनिट होल्डर कितने परसेंट है? टू परसेंट है। वन हंड्रेड डिवाइडेड बाय फाइव थाउजेंड कितना होता है? Two percent. और नॉन रेजिडेंट यूनिट होल्डर कितने हैं? पांच सौ है। तो नॉन रेजिडेंट यूनिट होल्डर कितने हैं? दस परसेंट है। तो रेजिडेंट यूनिट होल्डर पांच हजार में से सिर्फ सौ ही है तो वो हो गए दो परसेंट। और नॉन रेसिडेंट होल्डर पांच हजार में से पांच सौ है तो वो हो गए दस परसेंट। तो अब आप उसका दो परसेंट और दस परसेंट निकाल लो। दस लाख का दो परसेंट कितना होता है? बीस हजार। और दस लाख का दस परसेंट कितना होता है? एक लाख। तो देखो रेजिडेंट के केस में आप बीस हजार पे टीडीएस काटोगे और नॉन रेसिडेंट के केस में आप एक लाख पे टीडीएस काटोगे। ये कैसे आया? जो मैंने अभी आपको बताया उसी ब्रेकअप से आपको ये आ जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ खास नहीं है इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर सिक्स पॉइंट टू की बात करते हैं। In respect of short term capital gains on sale of listed shares. तो किसने बेचा?
अब बिजनेस ट्रस्ट ने लिस्टेड शेयर्स बेचा, उस पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स आया, और 8 लाख रुपए का उसने कुछ प्रॉपर्टी बेचा, उस पर भी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स आया। तो अब सुनो, जो लिस्टेड शेयर्स बिजनेस ट्रस्ट बेच रहा है ना, उस पर बिजनेस ट्रस्ट कितना टैक्स भरता है पता है? 15% टैक्स प्लस 4% टैक्स, 4% सेस आपका ट्रिपल वन ए के हिसाब से, ठीक है। तो जो लिस्टेड शेयर्स बेच रहा है उस पर 15% टैक्स प्लस 4% सेस ट्रिपल वन ए के हिसाब से, और जो ये है ये अदर इनकम मानी जाएगी, इसके ऊपर एमएमआर के हिसाब से टैक्स भरना पड़ेगा। एमएमआर मतलब 42.744% के हिसाब से टैक्स भरना पड़ेगा। बिजनेस ट्रस्ट को चेक कर लो, ठीक है। Is it clear? I hope it is clear. Next, the dividend component of income from Z Limited distributed to X and Y. देखो जरा, अब डिविडेंड कंपोनेंट का क्या होगा? जो Z limited से डिविडेंड मिला, Z limited कौन है? एसपीवी है। एसपीवी से डिविडेंड मिला तो वो बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में तो हमेशा एग्जेम्प्ट होती है, ये हमेशा याद रखना। जो एसपीवी से डिविडेंड बिजनेस ट्रस्ट को मिलता है ना, बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में हमेशा एग्जेम्प्ट, लेकिन इन्वेस्टर के हाथ में एग्जेम्प्ट होगा कि टैक्सेबल होगा वो डिपेंड करता है एसपीवी ने 115 बी डबल ए फॉलो किया है कि नहीं किया है। अब इस क्वेश्चन के अंदर एसपीवी ने 115 बी डबल ए नहीं फॉलो किया है, क्वेश्चन देखना बराबर से पढ़ना, 115 बी डबल ए नहीं फॉलो किया है एसपीवी ने, तो इन्वेस्टर के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाएगा। चेक कर लो, इन्वेस्टर के हाथ में एग्जेम्प्ट, ठीक है। तो जो डिविडेंड मुझे बिजनेस ट्रस्ट को मिला, कहां से मिला? एसपीवी से मिला, बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में हमेशा एग्जेम्प्ट, इन्वेस्टर के हाथ में भी एग्जेम्प्ट होगा अगर एसपीवी ने 115 बी डबल ए नहीं फॉलो किया है, जो इस क्वेश्चन में नहीं फॉलो किया है चेक करना, अगर फॉलो करेगा तो टैक्सेबल हो जाएगा। तो वही अगले क्वेश्चन के अंदर दिया है, देखो यहां पर अगले क्वेश्चन के अंदर यही दिया है कि अगर एसपीवी अगर 115 बी डबल ए फॉलो करती है तो इन्वेस्टर के हाथ में और ट्रस्ट के हाथ में क्या होगा? ट्रस्ट के हाथ में हमेशा एग्जेम्प्ट, लेकिन इन्वेस्टर के हाथ में फिर टैक्सेबल हो जाएगा। चेक करना एक्स और वाई के हाथ में। तो अगर एसपीवी 115 बी डबल ए फॉलो करती है तो ट्रस्ट के हाथ में हमेशा एग्जेम्प्ट, इन्वेस्टर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो 3 और 4 क्वेश्चन दोनों एक ही पॉइंट के ऊपर है, दैट इज डिविडेंड इनकम का क्या ट्रीटमेंट होगा। Question number 6.5, next, interest received by business trust from investment in unlisted debentures of real estate and distributed to unit holder. अब सुनो जरा, अब इसका क्या होगा? बिजनेस ट्रस्ट ने अनलिस्टेड डिबेंचर्स में पैसा लगाया, ठीक है। अब बिजनेस ट्रस्ट ने जो अनलिस्टेड डिबेंचर्स में पैसा लगाया है वो अदर इनकम मानी जाएगी, वो अदर इनकम की कैटेगरी में आती है, वो नॉर्मल इनकम की कैटेगरी में नहीं आती है बिजनेस ट्रस्ट में। बिजनेस ट्रस्ट में नॉर्मल इनकम में क्या आता है? एसपीवी से इंटरेस्ट और रेंटल इनकम से, प्रॉपर्टी से रेंटल इनकम, फिर ट्रिपल वन ए इनकम, फिर बाद में आपकी जो डिविडेंड इनकम, ये कुछ इनकम्स नॉर्मल इनकम मानी जाती है। अब अनलिस्टेड कंपनी के डिबेंचर्स खरीदोगे, वहां से इंटरेस्ट कमाओगे, वो सारा का सारा माना जाएगा आपकी अदर इनकम, और उस पे बिजनेस ट्रस्ट को 42.744% का टैक्स देना पड़ेगा, चेक कर लो। इन्वेस्टर के हाथ में एग्जेम्प्ट होता है, वो यहां पूछा नहीं है तो हम लोग उस पर बात नहीं करेंगे, ठीक है। And last but not least, जो बिजनेस ट्रस्ट को रेंटल इनकम मिल रहा है प्रॉपर्टी से, उसका क्या होगा? वो बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में हमेशा एग्जेम्प्ट होता है और इन्वेस्टर के हाथ में टैक्सेबल हो जाता है, और इन्वेस्टर के हाथ में टैक्सेबल हो जाता है तो आपको टीडीएस काटना पड़ेगा। रेजिडेंट इन्वेस्टर का आपको 10% टीडीएस काटना पड़ेगा और नॉन रेजिडेंट इन्वेस्टर्स का आपको कितना टीडीएस काटना पड़ेगा, उनका आपको काटना पड़ेगा कितना, रेट्स इन फोर्स के हिसाब से। अगेन यहां पर सवाल उठेगा अमाउंट कितना होगा, तो अमाउंट वही होगा 2% और 10%। तो यहां पर देखो रेंटल इनकम का 2% कितना आ जाएगा, 40,000, और 10% कितना आ जाएगा, 2 लाख रुपए आ जाएगा, ठीक है। तो 2% और 10% के हिसाब से आप उसका अमाउंट निकाल लोगे, चेक कर लो। तो ये एक बहुत ही मामूली सा क्वेश्चन था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका question number 7 MCQ CASE SCENARIO 7। चलिए ये भी पूरा का पूरा क्वेश्चन <clears throat> जो है पूरा पेनाल्टीज के ऊपर डाल के रखा है इंस्टीट्यूट ने, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन ये थियोरेटिकल क्वेश्चन है। MNO Limited is deemed to have under reported its income. MNO Limited कब माना जा सकता है कि उन्होंने अंडर रिपोर्ट कर दिया है? क्या इसको अंडर रिपोर्टेड इनकम बोलते हो? ये 40 लाख और 50 लाख के बीच के डिफरेंस को अंडर रिपोर्टेड बोलोगे? नहीं नहीं नहीं, उसको अंडर रिपोर्टेड नहीं बोलते हो आप। आप उसको कब अंडर रिपोर्टेड बोलते हो? जब असेस्ड इनकम और प्रोसेस्ड इनकम के बीच में डिफरेंस है, या असेस्ड इनकम और प्रीवियसली असेस्ड के बीच में डिफरेंस है, तब जाकर आप उसको क्या बोलोगे? अंडर रिपोर्टेड इनकम बोलोगे, ठीक है। तो therefore the income assessed exceeds the in, exceeds the income determined in 143(1). Yes, इसको बोलोगे आप अंडर रिपोर्टेड इनकम। या income reassessed exceeds the income previously assessed, उसको भी आप अंडर रिपोर्टेड इनकम बोलोगे, इसलिए इसका आंसर है 2 एंड 3, ठीक है। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन भी एक थियोरेटिकल क्वेश्चन है। Mister N is deemed to have under reported his income since, अब मिस्टर एन करके एक बंदा है, उसने रिटर्न ही नहीं भरा है, ठीक है, तो वो कब माना जाएगा कि वो अंडर रिपोर्टेड है? तो जो रिटर्न नहीं भरता है उसके लिए अंडर रिपोर्टेड कब माना जाता है? कब माना जाता है? जब उसकी इनकम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा होना चाहिए और वो रिटर्न नहीं भरता है। तो ये दो कंडीशन फुलफिल होंगे तो माना जाएगा कि उसकी income deemed to be under reported है। तो he has not filed the return और उसकी इनकम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा भी होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो इसलिए इसका आंसर है 2 एंड 3 एंड देयरफॉर इसका आंसर है सी। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बचकाना क्वेश्चन है, कुछ खास नहीं है इसके अंदर। अब तीसरा क्वेश्चन भी बहुत ही इजी है, कुछ खास नहीं है। बोला है पेनाल्टी निकालो, पेनाल्टी निकालो, असेसमेंट के टाइम पे कितनी पेनाल्टी लगेगी, ठीक है। और ऐसा अज्यूम करो कि मिस रिपोर्टिंग नहीं है, मिस रिपोर्टिंग नहीं है तो 50% की पेनाल्टी लगेगी। तो बस वही पुराना घिसा पिटा formula, income assessed minus income processed. Assessed कितना है 65 लाख, प्रोसेस कितना है 50 लाख।
तो दोनों के बीच का डिफरेंस अंडर रिपोर्टेड इनकम 15 लाख आ गई, ठीक है। अब उस पर टैक्स निकालो। टैक्स निकालते समय कैसे निकालते हो? Tax on under reported income plus process. तो पहले 65 लाख पे टैक्स निकालो, फिर टैक्स ऑन प्रोसेस, फिर 50 लाख पे टैक्स निकालो, फिर माइनस करो। तो टैक्स कितना आएगा पार्टनरशिप फर्म का? 31.2%। 31.2% टैक्स आता है 468। अब यहां पर बोला है कि under reporting is not on account of miss reporting, ये मिस रिपोर्टिंग नहीं है, तो 50% पेनाल्टी लग जाएगा। 50% पेनाल्टी के हिसाब से 2,34,000 रुपीज की आपको पेनाल्टी लग जाएगी, ठीक है। तो एक मामूली सा क्वेश्चन है, एकदम रूटीन क्वेश्चन। 7.4 भी एक मामूली सा क्वेश्चन है। अब रीअसेसमेंट के टाइम पे बोला है पेनाल्टी निकालो, तो रीअसेसमेंट के टाइम पे जब आप अंडर रिपोर्टेड इनकम निकालोगे तो किसको कंपेयर करोगे? Income reassessed minus income previously assessed. तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? 20 लाख रुपया, 85 माइनस 65, तो 20 लाख रुपया आपका हो गया अंडर रिपोर्टेड इनकम, ठीक है। अब टैक्स कैसे निकालोगे? Tax on under reported income plus tax on processed income minus tax on processed income, ठीक है। ये फॉर्मेट, फॉर्मेट आपका स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। तो अब आप इस पे टैक्स निकालोगे, टैक्स निकालते समय वही 31%, 31.2% का टैक्स निकालोगे क्योंकि पार्टनरशिप फर्म है। उसके ऊपर 200% पेनाल्टी लगा दोगे क्योंकि यहां पर मिस रिपोर्टिंग के हिसाब से पेनाल्टी बोला है, तो 200% पेनाल्टी लगा दो। 200% पेनाल्टी लगाओगे तो आंसर आ जाएगा 12,48,000, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन। और आखिर में बोला वो मिस्टर एन जिसने रिटर्न नहीं भरा ना, उसकी, उसकी अंडर रिपोर्टेड इनकम निकालो और उसकी पेनाल्टी भी निकालो। तो जो बंदा रिटर्न नहीं भरता है उसकी अंडर रिपोर्टेड इनकम कैसी होती है? Income assessed minus basic exemption limit. तो उसकी इनकम असेस्ड, जो रिटर्न नहीं भरता उनकी अंडर रिपोर्टेड इनकम ऐसे निकाली जाती है, income assessed minus basic exemption. Income assessed 15 lakh है, वो क्वेश्चन के अंदर लिखा है यहां पर, ठीक है। अब उसमें से आप उसका क्या निकाल दोगे? उसका आप निकाल दोगे 2.5 लाख रुपए का एग्जेम्पशन, 12.5 लाख रुपए अंडर रिपोर्टेड इनकम। अब टैक्स 12.5 लाख पे कभी नहीं निकालते हम लोग, tax is on under reported income plus basic exemption limit. Tax तो आप 15 लाख पे ही निकालोगे। अब 15 लाख पे टैक्स निकालो, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट 2.5 लाख है क्योंकि बंदे की एज 60 साल से कम है, तो नॉर्मल उसको 2.5 लाख का एग्जेम्पशन मिलेगा। 273 उसका टैक्स आएगा। अब ये भी एक, अ, मिस रिपोर्टिंग नहीं है, मिस रिपोर्टिंग नहीं है तो 50% पेनाल्टी, 50% पेनाल्टी के हिसाब से यहाँ पर 136,500 की आपको पेनाल्टी लग जाएगी। तो अंडर रिपोर्टेड इनकम 1250 और पेनाल्टी 136,500। देख लो, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है on the insurance policy as well as ULIP. ULIP और इंश्योरेंस पॉलिसी दोनों के ऊपर जबरदस्त क्वेश्चन बनाया इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो चलिए देखते हैं 8.1 पहला question, what are the life insurance policy excluding ULIP, ULIP को छोड़कर और कौन कौन सी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी एग्जेम्प्ट होगी, ठीक है। पढ़ते पूरा question, what are the life insurance policy excluding ULIPs in respect of which Mister Manoj would be eligible for exemption under 1010D in respect of the maturity proceeds and what is the quantum of deduction which would be available under 80C in respect of the premium paid on such policy for AY 23-24. Assume that Mr. Manoj does not have any ULIP, only for the purpose of answering this question, ठीक है। अब यूलिप को छोड़कर मिस्टर मनोज के पास दो पॉलिसी है, एक है पॉलिसी ए, पॉलिसी बी। अब अपने को बताने का है इसमें से कौन कौन सी पॉलिसी एग्जेम्प्ट होगी, कौन कौन सी पॉलिसी टैक्सेबल होगी। देखो जो ये पॉलिसी है ना, पहली वाली पॉलिसी, वो एग्जेम्प्ट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि उसका एनुअल प्रीमियम उसके सम अश्योर्ड के कंपैरिजन में 10% से कम है और पॉलिसी 2015 में इशू हुई है। अगर पॉलिसी 2013 के बाद इशू हो रही है, 1/4/2013 के बाद पॉलिसी इशू हो रही है, तो आपका annual premium should not exceed 10% of sum assured, ठीक है। तो इस केस में ये वाली पॉलिसी तो पूरी एग्जेम्प्ट है और ये जो प्रीमियम भर रहा है ना, इस प्रीमियम का भी डिडक्शन आपको पूरा का पूरा एटीसी के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। कहां मिल जाएगा? एटीसी के अंदर आपको प्रीमियम का डिडक्शन मिल जाएगा। अब जो दूसरा वाला पॉलिसी है ना, उसका पॉलिसी बी, ये इसका टैक्सेबल हो जाएगा। क्यों टैक्सेबल हो जाएगा? ये टैक्सेबल हो जाएगा क्योंकि इसका एनुअल प्रीमियम 40,000 है और सम अश्योर्ड 3.5 लाख है, तो ये अब 10% से ज्यादा हो रहा है, 11.42%। तो ये वाला 3.5 लाख रुपया आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, लेकिन पूरा टैक्सेबल नहीं होता, याद रखना। 3.5 लाख माइनस जितना भी प्रीमियम आपने ओवर the years भरा है ना, 7 साल का प्रीमियम भरा है आपने 2016 से लेकर 2022 तक, 7 साल का प्रीमियम आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो 7 साल का प्रीमियम माइनस होने के बाद जो डिफरेंशियल अमाउंट आएगा उस पर टैक्स भरना है, आगे के MCQ's में वो आने वाला है। तो ये वाले केस में आपको टैक्स भरना पड़ेगा, ठीक है। अब डिडक्शन कितना मिलेगा? डिडक्शन आपको 10% तक मिल जाएगा। अब 3,50,000 का 10% कितना होता है? 3,50,000 का 10% 35,000। तो ये वाले केस में आपको 35,000 डिडक्शन मिलेगा, पहले वाले केस में 50,000। तो आंसर क्या है? आपकी पॉलिसी ए एग्जेम्प्ट है, ये आंसर है, और दोनों पॉलिसी मिलाकर आपको 85,000 रुपीस का डिडक्शन मिलेगा, ये आंसर है। दो चीज पूछा है ना कि कौन सी पॉलिसी एग्जेम्प्ट है, तो बोलो पॉलिसी ए एग्जेम्प्ट है। और डिडक्शन कितना मिलेगा? एटीसी के अंदर, एटीसी के अंदर आपको डिडक्शन मिलेगा टोटल 85,000, 50 प्लस 35, 85,000, चेक कर लो, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है ना, वो बहुत इंटेलिजेंट क्वेश्चन है। Which are the ULIPs in respect of which Mr. Manoj would be eligible for exemption under 1010D in respect of the maturity proceeds? Choose the option most beneficial to Mr. Manoj. अब सुनो जरा, कौन कौन सा यूलिप है जिसमें मिस्टर मनोज को बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। अब देखो, ये जो नया वाला अमेंडमेंट है ना, वो कौन कौन से यूलिप के लिए एप्लीकेबल है, पहले वो बता रहा हूं। वो इस यूलिप के लिए एप्लीकेबल है, इस यूलिप के लिए एप्लीकेबल है और इस यूलिप के लिए एप्लीकेबल है। इस यूलिप के लिए वो जो नया वाला अमेंडमेंट आया ना, फोर्थ प्रोवाइजो और फिफ्थ प्रोवाइजो, वो एप्लीकेबल नहीं है। क्यों नहीं एप्लीकेबल है? क्योंकि वो सिर्फ उसी यूलिप के लिए एप्लीकेबल है जो फर्स्ट फरवरी 2021 या उसके बाद इशू हो रहा है। तो देखो, यूलिप डी फर्स्ट फरवरी 2021 के पहले इशू हो गया है, तो यूलिप डी में आपको सिर्फ परसेंटेज वाला क्राइटेरिया चेक करना है। परसेंटेज वाला क्राइटेरिया 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो आपका प्रीमियम 3 लाख है और आपका सम अश्योर्ड 30 लाख है, तो यूलिप डी तो पक्का एग्जेम्प्ट है, ठीक है, क्योंकि उसमें सिर्फ आपको परसेंटेज वाला क्राइटेरिया एग्जेम्प्ट करवाना है, बस वो चेक करना है। वो अगर फुलफिल हो गया तो बस हो गया, अमाउंट वाला नहीं चेक करना है। अब ULIP C, ULIP E, ULIP F तीनों एग्जाम नहीं करवा सकता हूं, क्योंकि अगर मैं तीनों का प्रीमियम का टोटल मारूं ना, तो तीनों के प्रीमियम का टोटल आ जाएगा 2.5 लाख रुपए से ज्यादा। अब मेरे को कोई भी दो सिलेक्ट करना है। अब क्वेश्चन बोलता है वो दो सिलेक्ट करो जो सबसे बेस्ट है। अब सबसे बेस्ट कौन सा होगा? वो दो सिलेक्ट करो जिसमें आपका टैक्स ज्यादा बचेगा। देखो, क्या मैं सी और ई सिलेक्ट कर सकता हूं? कर सकता हूं। सी और ई मिलाकर 2.5 लाख प्रीमियम होता है, कर सकता हूं।
क्या मैं सी और ई के बदले सिर्फ एफ सिलेक्ट कर सकता हूं? वो भी कर सकता हूं। सी और ई को टैक्सेबल करवा दो, एफ को एग्जाम करवा दो, वो भी कर सकता हूं। लेकिन मेरा टैक्स कहां ज्यादा बचेगा वो चेक करना जरूरी है। उसके लिए मैं तीनों का कैपिटल गेन्स निकालूंगा कि अगर मैं तीनों पे टैक्स भरूंगा तो मुझे कितना टैक्स लगेगा। मिसाल के तौर पर सी का कंसिडरेशन 11 लाख है, देखो यहां पर ई का कंसिडरेशन 17 लाख है और एफ का कंसिडरेशन 28 लाख है। अब ये तो हो गया कंसिडरेशन। अब तीनों का प्रीमियम कितना मैं भरने वाला हूं, तीनों में मैं 9-9 साल का प्रीमियम भरने वाला हूं। तो सी के लिए मैं 9 साल का प्रीमियम 9 लाख, ई के लिए 9 साल का प्रीमियम 12,60,000 और एफ के लिए 9 साल का प्रीमियम 22,50,000, ठीक है। तो अगर मैं सी को टैक्सेबल करवाऊंगा तो 2 लाख रुपया सी पे, सी का कैपिटल गेन्स 2 लाख आएगा, ई का कैपिटल गेन्स 4.4 लाख और एफ का कैपिटल गेन्स पांच लाख, साढ़े पांच लाख। अब आप लोग खुद बता सकते हो कौन सा ज्यादा बेनिफिशियल है। देखो सी और ई को एग्जाम करवाऊंगा ना तो मेरा सी और ई एग्जाम करवाने पे six point six, six point two lakh, six point four lakh का कैपिटल गेन्स बचेगा, ठीक है। उसके बदले अगर मैं सिर्फ एफ को एग्जाम करवाऊंगा ना, सिर्फ एफ भी एग्जाम करवा सकता हूं क्योंकि सिर्फ एफ एग्जाम कराऊंगा तो 2.5 लाख रुपया उधर पूरा एग्जॉस्ट हो जाएगा। तो उस केस में मेरा 5.5 लाख रुपए का कैपिटल गेन्स बचेगा और मेरे को 6.4 लाख पे टैक्स भरना पड़ेगा। तो आप लोग खुद बोलो क्या बेटर है, सी को एग्जाम करवाना बेटर है या सी, सॉरी एफ को एग्जाम करवाना बेटर है या सी और ई को दोनों, दोनों को एग्जाम करवाना बेटर है? दोनों में से एक ऑप्शन है आपके पास। एफ को एग्जाम करवाऊंगा तो 5.5 लाख रुपए पे टैक्स बचेगा, 6.4 लाख पे टैक्स देना पड़ेगा। सी और ई को बचाऊंगा तो 6.4 लाख पे टैक्स बच जाएगा और 5.5 लाख रुपए पे टैक्स देना पड़ेगा। तो बेटर है भाई सी और ई को एग्जाम करवा दो, ठीक है। अब डी ऑलरेडी एग्जाम था और सी और ई को भी एग्जाम करवा दोगे तो सी, डी और ई इसका आंसर है। देखो बहुत ब्यूटीफुली हमने इसको डिराइव किया है। I hope you have understood, right? Now considering the option chosen in MCQ 8.2, MCQ 8.2 में हमने सी, डी और ई चूज किया है। What would be the capital gains computed under 45(1)(b)? अब बहुत सिंपल है, अगर हम लोग सी, डी और ई चूज कर रहे हैं मतलब हम लोग क्या एग्जाम करवा रहे हैं बेटा, मतलब हम लोग क्या एग्जाम करवा रहे हैं, हम लोग ये एग्जाम करवाने ना, तो मतलब हम लोग किस पे टैक्स भर रहे हैं, हम लोग किस पे टैक्स भर रहे हैं, तो कैपिटल गेन 5.5 लाख ही होगा ना, चेक कर लो, कैपिटल गेन 5.5 लाख होगा। और क्या आपको एफ के ऊपर कैपिटल गेन टैक्स भरना है, और क्या, चेक करो, वही क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल है, कुछ खास नहीं है इसमें, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ये वाला अच्छा पॉइंट है। What is mister Manoj tax liability. अब देखो मनोज की टैक्स लायबिलिटी निकालना है अपने को करंट ईयर की। अब मनोज ने करंट ईयर में क्या क्या कमाया मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो मनोज ने 12 लाख रुपए का डिविडेंड कमाया, वो मैं उसकी इनकम में लिख देता हूं, ठीक है, यहां पर मैंने लिख दिया। उसके बाद मनोज ने लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स कमाया 5 लाख रुपए का, वो भी मैंने यहां लिख दिया, ठीक है। उसके बाद मनोज को करंट ईयर में कुछ लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी मैच्योर हुई है, उस पर उसको टैक्स भरना है। कौन सा वाला? ये बी वाली लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी देखो करंट ईयर में मैच्योर हुई है 2023 में, वो ये ना, और वो भी टैक्सेबल है, तो कितना टैक्स भरना है मनोज को? 4 लाख रुपया उसको मिला, माइनस मनोज ने कितना प्रीमियम भरा है, 40,000 रुपया 7 साल के लिए, तो मनोज ने 2.8 लाख का प्रीमियम भरा है, तो 4 लाख माइनस 2.8 लाख, 1.2 लाख पे मनोज को क्या करना पड़ेगा, टैक्स भरना पड़ेगा, वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स मानी जाती है। अब ये 18,20,000 रुपए का मनोज का जीटीआई हो गया, ठीक है। अब मनोज को हम लोग चैप्टर 6 में डिडक्शन देंगे। सबसे पहले तो मनोज को एटीसी में भरपूर डिडक्शन मिलने वाला है। 85,000 तो ये दोनों से ही मिल रहा था, प्लस ये बची हुई तो पॉलिसी भी का भी प्रीमियम भर रहा है वो, तो ये यूलिप वुलिप का भी तो प्रीमियम भर रहा है ना वो करंट ईयर के अंदर, तो उसका भी उसको क्या मिल जाएगा डिडक्शन। तो एटीसी के अंदर उसको पूरा का पूरा डिडक्शन मिल जाएगा 1,50,000 का। अब उसने एनपीएस के भी अंदर इन्वेस्ट किया है, लेकिन अगर आपको याद होगा एनपीएस का डिडक्शन आपको कितना मिलता है, 80 सीसीडी सबसेक्शन 1 और 80 टोटल आपको जो डिडक्शन मिलता है ना, सुन लो अच्छे से, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 80C, 80C plus 80 CCD subsection 1 plus 80 triple C, ये तीनों सेक्शन मिलाकर आपको टोटल 1.5 लाख मिलेगा। अब वो 1.5 लाख तो बेचारा पूरा का पूरा 80C ने एग्जॉस्ट कर लिया, लेकिन पता है आपको 80 सीसीडी सबसेक्शन 1 बी के अंदर एक और एक्स्ट्रा डिडक्शन मिलता है, एक्स्ट्रा 50,000, जो इस 1.5 लाख की लिमिट में नहीं आता है, तो वो तो आप ले सकते हो ना 50,000 एक्स्ट्रा। अरे भाई 1.5 लाख नहीं मिलेगा आपको ये एनपीएस के ऊपर, ठीक है, क्योंकि 1.5 लाख तो ऑलरेडी एटीसी ने एग्जॉस्ट कर लिया है, लेकिन जो एक्स्ट्रा 50,000 है वो तो मिल सकता है ना, तो वो एक्स्ट्रा 50,000 का डिडक्शन ले लो, तो 2 लाख रुपए का आपका डिडक्शन है, ठीक है। तो 2 लाख रुपए का डिडक्शन लेने के बाद आपकी टोटल इनकम 16,20,000। अब 16,20,000 में से 5 लाख रुपए आपका कैपिटल गेन्स है, कैपिटल गेन्स पे 20% tax, long term capital gains पे 1 लाख, और बचा हुआ 11,20,000 पे आप स्लैब रेट मार दो, स्लैब रेट मारो जो भी आता है तो दोनों को ऐड करो, उस पर 4% सेस मारो, आपको आंसर 2,58,440 रुपीज आएगा, चेक कर लेना, ठीक है। 258,440 आपको आंसर आ जाएगा, उतना आंसर आपको 100% आ जाएगा, ठीक है। एक लास्ट चीज अभी यहां पर इस क्वेश्चन के अंदर फिलहाल के लिए, that is जो कंपनी आपको देखो 4 लाख रुपया पे कर रही है, पता है इस करंट ईयर में 4 लाख रुपया पे कर रही है, तो कंपनी आपका टीडीएस भी तो काटेगी। कितना टीडीएस काटेगी? 5% ऑफ नेट इनकम टीडीएस काटती है कंपनी। तो नेट इनकम कितना है? नेट इनकम 1,20,000 है। 194 डीए में टीडीएस काटती है ना कंपनी, 1 लाख रुपए के ऊपर का प्रीमियम होगा, 1 लाख रुपए के ऊपर का मैच्योरिटी होगा तो, तो आपका 5% ऑफ नेट इनकम का टीडीएस कंपनी काटेगी। कब काटती है कंपनी? जब आपके हाथ में वो मैच्योरिटी का पैसा टैक्सेबल होगा तो, तो टैक्सेबल है ना पॉलिसी बी, पॉलिसी बी टैक्सेबल है ना, पॉलिसी ए का टीडीएस नहीं काटेगी, पॉलिसी बी का काटेगी। और पूरे साल का पेमेंट 1 लाख रुपए से ज्यादा हो तो कंपनी टीडीएस काटेगी 5% ऑफ नेट इनकम। तो 5% ऑफ नेट इनकम कितनी होती है? 5% ऑफ 1,20,000। तो 1,20,000 पे कंपनी टीडीएस काटेगी 6,000 रुपए का। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर 8। एक बार देख लो अच्छे से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 9 which is based on किस पर है? ये 194 क्यू पर है और 206 सी वन एच पर है। ये जो टीडीएस और टीसीएस की लड़ाई चलती है ना, उसके ऊपर ये पूरा का पूरा क्वेश्चन बना हुआ है।
अब एक चीज मैं आपको पहले ही बता देता हूं, बिटवीन टीडीएस एंड टीसीएस हमेशा 194 क्यू जीतेगा। अगर 194 क्यू एप्लीकेबल नहीं है तो आप 206 सी वन एच की तरफ जाइए, पहले 194 क्यू को प्रेफरेंस दीजिए, ठीक है। तो पहले 194 क्यू अगर नहीं है तो 206 सी वन एच का आप इंप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। पहले टीसीएस पे मत जाना। अब उसमें भी एक चीज है, 194 क्यू में टीडीएस कब कटता है पता है? ऑन पेमेंट और क्रेडिट which ever is earlier. लेकिन 206 सी वन एच में टीसीएस कब कलेक्ट होता है पता है? ओनली ऑन रिसीट। जब पैसा रिसीव होगा तब टीसीएस कलेक्ट, तब, तब टीसीएस भरने की लायबिलिटी आती है, तब तक नहीं आती है, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर 9.1 यही है कि are the provisions of TDS under income tax act 1961 attracted in respect of purchase transaction with mister Ashwath. Ashwath से तीन लोग परचेस कर रहे हैं, ठीक है, तीन लोग परचेस कर रहे हैं अश्वात से, तो क्या टीडीएस, क्या टीडीएस किसी के लिए एप्लीकेबल है? देखो टीडीएस कब एप्लीकेबल होगा पता है? अगर पिछले साल का टर्नओवर आपका बिजनेस टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा होगा तो टीडीएस एप्लीकेबल होगा। अब यहाँ पर मिस्टर सुनील, मिस्टर श्रीराम और मिस्टर श्याम में से सिर्फ एक ही का, मिस्टर श्याम का पिछले साल का टर्नओवर देखो 10 करोड़ से ज्यादा है, तो मिस्टर सुनील और मिस्टर श्रीराम को टीडीएस एप्लीकेबल नहीं होगा क्योंकि इन दोनों का पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ क्रॉस नहीं होता है। लेकिन मिस्टर श्याम का टीडीएस 10 करोड़ क्रॉस हो जाता है, मतलब पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ क्रॉस हो जाता है, तो मिस्टर श्याम को टीडीएस काटना पड़ेगा, ठीक है। कौन सी सेक्शन में? 194 क्यू के अंदर। तो अब वो टीडीएस कब काटेगा? मिस्टर श्याम टीडीएस कब काटेगा? जब उसका 50 लाख क्रॉस होगा। अब उसका 50 लाख कब क्रॉस होता है पता है? सितंबर में क्रॉस होता है। देखो सितंबर में उसका 50 लाख क्रॉस हो जाता है, मतलब 8.15 लाख तक का परचेज उसने सितंबर में किया है और अक्टूबर में उसका 50 लाख क्रॉस हो जाता है, ठीक है। अब अक्टूबर मंथ में देखो वो कब कर रहा है, it may be, uh, it may be assume that the entire month amounting to mister Ashwath for a particular month is credited to his account on the last day of the month. तो जब परचेज करते हो तब उसी मंथ में आप उसके अकाउंट को क्रेडिट कर देते हो, ठीक है। तो इस केस में आप ये 7.8 लाख कब क्रेडिट करोगे? अक्टूबर मंथ में क्रेडिट करोगे। कब करोगे? 31 अक्टूबर को। तो 31 अक्टूबर को माना जाएगा आपका 50 लाख क्रॉस हो जाता है, तो इसलिए अब मिस्टर श्याम को टीडीएस काटना पड़ेगा ऑन 31 अक्टूबर, ठीक है। चेक कर लो, 31 अक्टूबर को मिस्टर श्याम को टीडीएस काटना है क्योंकि उस समय पे उसका थ्रेशोल्ड क्रॉस हो जाता है 50 लाख का। कितना टीडीएस? टैक्स रेट 194 क्यू के अंदर 0.1% है, ठीक है। अब मिस्टर, अ, बाकी दोनों के लिए टीडीएस नहीं एप्लीकेबल है? नहीं, क्योंकि पिछले साल का टर्नओवर दस लाख, 10 करोड़ से कम है। अब question number 2, are the provisions of TCS under the income tax act applicable? अब टीसीएस एप्लीकेबल है क्या? हाँ, बाकी दोनों के केस में क्योंकि टीडीएस एप्लीकेबल नहीं है, सामने वाले को अश्वात को टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा। कब कलेक्ट करना पड़ेगा? जब 50 लाख रुपया उसके अकाउंट में आ जाएगा उसके बाद। अब 50 लाख रुपए का सेल कब हो रहा है? देखो सुनील के केस में 50 लाख रुपए का सेल नवंबर में खत्म हो रहा है और श्रीराम के केस में 50 लाख रुपए का सेल अक्टूबर में खत्म हो रहा है। लेकिन पैसा नवंबर और अक्टूबर में नहीं मिलता है, पैसा उसके अगले महीने मिलता है। क्वेश्चन के अंदर बराबर से पढ़ना, ठीक है। On the last day of the month mister Ashwath also Debits the amount of Mister Sunil, Mister Shriram and Mister on the last day of each one the amount of sales during the month, ठीक है। तो उसको पैसा कब मिलता है? Paid entirely on the last day of the immediately following month, मतलब अगर इस महीने का सेल है तो अगले महीने मिलेगा, ठीक है। तो अभी 50 लाख क्रॉस कब हो रहा है? ये पहले वाले के केस में, सुनील के केस में 50 लाख कब क्रॉस हो रहा है? नवंबर में क्रॉस हो रहा है, और इसके केस में अक्टूबर में क्रॉस हो रहा है, लेकिन पैसा तो उसके अगले महीने में मिल रहा है ना। तो जब पैसा मिलता है ना तब टीसीएस एप्लीकेबल होता है। टीसीएस अक्रूअल बेसिस पे एप्लीकेबल नहीं होता है 206C1H का, 206C1H receipt basis पर एप्लीकेबल है, अक्रूअल बेसिस पे नहीं। तो यहां पर उसका टीसीएस पहले वाले के केस में, सुनील के केस में टीसीएस 31 दिसंबर को पेएबल हो जाएगा और इसके केस में टीसीएस 30 नवंबर को पेएबल हो जाएगा, चेक कर लो। सुनील के केस में 31 दिसंबर और श्रीराम के केस में 30 नवंबर। Is it clear? I hope it is clear to all of you, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इंपॉर्टेंट पूरा कैच किस पर है कि TDS is deducted on payment और credit whichever is earlier and TCS is collected on receipt basis, not on whichever is earlier. Okay, next, अगर सामने वाले ने पैन नहीं दिया तो क्या होगा? तो टीडीएस के केस में आपको 5% के हिसाब से टीडीएस काटना पड़ता है, ठीक है, और टीसीएस के केस में आपको 1% के हिसाब से टीसीएस काटना पड़ता है। ये रिस्पेक्टिव प्रोविजन है, जाकर पढ़ लेना, ठीक है। तो टीडीएस के केस में 5% और टीसीएस के केस में 1% अगर सामने वाला पैन नहीं देता है तो, ठीक है। Next, what would be the TDS or TCS implication in respect of a single purchase transaction by Mr. Krishna from Mr. Ashwath? तो देखो, एक 60 लाख रुपए का सिंगल ट्रांजैक्शन हो रहा है जो मिस्टर कृष्णा परचेस कर रहा है। अब ये मिस्टर कृष्णा का वन टाइम ट्रांजैक्शन है, ठीक है, और ये मिस्टर कृष्णा का पहला साल ये बोला है उसने, अभी अभी उसने शुरू किया है। तो अगर किसी का पहला साल है तो पिछले साल का टर्नओवर तो जीरो है, पहले साल में 194 क्यू एप्लीकेबल नहीं होता है। मिस्टर कृष्णा का पहला साल है, 194 क्यू एप्लीकेबल नहीं है। तो अगर मिस्टर कृष्णा को 194 क्यू एप्लीकेबल नहीं है तो अश्वात को 206C1H में टीडीएस टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा। पहले टीडीएस को प्रेफरेंस देने का, लेकिन अगर टीडीएस पॉसिबल नहीं है तो फिर टीसीएस के लिए पॉसिबिलिटी के लिए जाने का। अब टीसीएस कब होगा? ये पैसा उसको सेकंड जुलाई को मिला, तो सेकंड जुलाई को पैसा, और टीसीएस में रिसीट बेसिस पर टैक्स कलेक्ट होता है, तो पैसा कभी मिला सेकंड जुलाई को, तो सेकंड जुलाई को कितना मिला? 60 लाख, 50 लाख क्रॉस होता है, हाँ क्रॉस होता है, तो 10 लाख के ऊपर 0.1% टीसीएस वो सेकंड जुलाई को उसके ऊपर अट्रैक्ट हो जाएगा, चेक कर लो। 10 लाख पे टीसीएस उसको कलेक्ट करना पड़ेगा ऑन सेकंड जुलाई 2022। तो ये एक मामूली सा क्वेश्चन है, देख लो, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी, आ, ये आपके प्रोविजंस के ऊपर डिपेंडेंट है जो 194 ओ के ऊपर है, जो आपका ऑनलाइन, आ, जो आप वेबसाइट खोलते हो उसके ऊपर ई कॉमर्स ऑपरेटर जो टीडीएस काटता है उसके ऊपर है, और आपके इक्वलाइजेशन लेवी 44 ADA बहुत सारे मल्टीपल प्रोविजंस इसमें कवर्ड है। तो सबसे पहले is Indeco Academy required to deduct tax at source on the amount received और receivable by Mister B, if so what is the amount of tax to be deducted? Yes, काटना पड़ेगा। इंडेको एकेडमी कौन है? इंडेको एकेडमी एक किस्म की एक ऑनलाइन वेबसाइट है अमेजॉन जैसी, उसको टीडीएस काटना पड़ेगा। कितने पे काटना पड़ेगा? पहले तो ये सारी सर्विसेज जो उसने प्रोवाइड किया है उस पर काटना पड़ेगा, ये, ये सारी सर्विसेज जो उसने प्रोवाइड किया है उसकी वेबसाइट के थ्रू ये काटना पड़ेगा।
प्लस उसने जो डायरेक्टली पैसा ले लिया, याद है कस्टमर अगर डायरेक्टली पैसा ले लेता है सेलर से तो उस पर भी वेबसाइट को टीडीएस काटना पड़ता है। तो ये बीस हजार और ये तीनों मिलाकर आप देखोगे तो पांच लाख दस हजार रुपया आता है, ठीक है। वैसे तो टीडीएस वन परसेंट पे काटना है, लेकिन सामने वाले ने पैन और आधार कुछ नहीं दिया, उसके बदले वो ड्राइविंग लाइसेंस दे रहा है। अब ड्राइविंग लाइसेंस का क्या अचार डालूं मैं? ड्राइविंग लाइसेंस का कोई इंपॉर्टेंस नहीं होता है, ठीक है। तो सामने वाले ने पैन और आधार देना है, पैन और आधार नहीं दोगे तो फिर फाइव परसेंट के हिसाब से टीडीएस कटता है, यहां पर, यहां पर ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से नहीं कटता, इसलिए मैंने फाइव परसेंट ले लिया फाइव लाख टेन थाउजेंड का, तो पच्चीस हजार पांच सौ, ठीक है। तो कैसे आया पच्चीस हजार पांच सौ? इतनी सर्विस मैंने वेबसाइट के थ्रू प्रोवाइड किया, उस पर टीडीएस कटेगा। इतना पैसा मैंने डायरेक्टली कस्टमर से ले लिया, वो भी deem to be provided through website होता है, उस पर भी टीडीएस कटेगा। प्लस दोनों पे वन परसेंट कटना चाहिए वैसे तो, लेकिन यहां पांच परसेंट कटेगा क्योंकि सामने वाले ने पैन और आधार नहीं दिया, ठीक है। तो इस तरीके से टीडीएस कटेगा। Next, is mister N required to deduct tax at source under one ninety four J? अब देखो मिस्टर एन ने कुछ सर्विस लिया है क्या इंटीरियर डेकोरेटर की, किससे सर्विस लिया है? मिस्टर एन ने कुछ इंटीरियर डेकोरेटर की सर्विस लिया है मिस्टर बी से, और मिस्टर एन का पिछले साल का टर्नओवर बिजनेस का एक करोड़ से ज्यादा है। तो अब मिस्टर एन अगर बिजनेस के लिए पेमेंट कर रहा है, देखो चालीस हजार बिजनेस के लिए कर रहा है, साठ हजार पर्सनल के लिए कर रहा है, तो चालीस हजार जो बिजनेस के लिए, मैं एक इंडिविजुअल हूं मिस्टर एन, मेरे पिछले साल का टर्नओवर एक करोड़ से ज्यादा है, और अगर मैं बिजनेस के लिए पेमेंट कर रहा हूं तो वन नाइंटी फोर जे में टीडीएस कट जाएगा टेन परसेंट। लेकिन अगर पर्सनल पर्पस के लिए कट कर रहा हूं तो वन नाइंटी फोर एम में कट सकता है, M, M for mango, M में कट सकता है, लेकिन एम में भी नहीं कटेगा। क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि एम में पचास लाख रुपया क्रॉस होना चाहिए। जे में क्यों नहीं कटेगा साठ हजार रुपए पर? क्योंकि ये पर्सनल है, जे में पर्सनल कवर नहीं है, तो एम में चले जाओ। एम में भी नहीं कटेगा क्योंकि एम में पचास लाख क्रॉस हो जाना चाहिए। तो इस तरीके से आपका देखो अगले, अगला दोनों क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। यहां पर क्या बोल रहा है, क्या वन नाइंटी फोर जे में कुछ कटेगा? हाँ कटेगा। कितना? चालीस हजार रुपए पे जो बिजनेस पर्पस के लिए पेमेंट कर रहा है उस पर टीडीएस कटेगा। अगला क्वेश्चन बोल रहा है क्या एम में कुछ कटेगा? बोलो एम में कुछ नहीं कटेगा। क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि एम में काटने के लिए आपको पर्सनल पर्पस कवर्ड है एम में, लेकिन एम में काटने के लिए पचास लाख क्रॉस होना चाहिए, यहां पचास लाख क्रॉस नहीं हो रहा तो एम में कैसे कटेगा? चेक कर लो, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन पॉइंट फोर की तरफ। टेन पॉइंट फोर के अंदर बोला है इक्वलाइजेशन लेवी का क्या फंडा है। देखो यहां पर आपने ना कुछ सर्विसेज वर्विसेज लेके रखी है सामने वाले से। पहले तो टम्बल आईएनसी से सर्विसेज लिए, सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट की सर्विसेज। टम्बल आईएनसी का इंडिया में कोई पी नहीं है, उससे एक लाख दस हजार रुपए की सर्विसेज लेके रखी है, तो इस पर आपको छह परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी काटना पड़ेगा क्योंकि सामने वाले बंदे का इंडिया में पी नहीं है और आप उससे online social social networking marketing ये सब सर्विसेज ले रहे हो, तो आपको सिक्स परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी इस पे काटना पड़ेगा। सिमिलरली डूडल आईएनसी करके एक कंपनी है, उससे भी ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट ले रहे हो, उसका ऑफिस है इंडिया में लेकिन किसी और पर्पस के लिए, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट के लिए ऑफिस नहीं है, तो उसका ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड कोई लेना देना नहीं है, तो उसका भी ऐसा ही समझना पड़ेगा कि उसका भी इंडिया में पी नहीं है। अरे भाई उसका कोई और पर्पस के लिए ऑफिस है ना, कोई और बिजनेस का ऑफिस है उसका, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट के लिए कोई परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है, तो उसका भी परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है ऐसा मान के चलना पड़ेगा। तो उसके केस में भी आपको सिक्स परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी काटना पड़ेगा। तो पहले वाले का तो एक, एक सोशल, सोशल नेटवर्किंग वाले का तो है ही नहीं इंडिया में ऑफिस, और दूसरा डूडल का ऑफिस है लेकिन वो इस बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, किसी और बिजनेस से, तो उसका भी इंडिया में ऑफिस नहीं है, ये मान के चलना पड़ेगा। तो दोनों का इंडिया में ऑफिस नहीं है, दोनों के केस में आपको सिक्स परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी काटना पड़ेगा।
इसलिए पहले का 6600 और दूसरे का 6300 रुपीस आ जाएगा, ठीक है। It is as simple as that. अब एक आखिरी क्वेश्चन है यहां पर, क्वेश्चन नंबर 5 बोल रहा है कि मिस्टर बी की ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी निकालो। अब मिस्टर गिरी की ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी 115 बीएसी नहीं फॉलो करना है, ठीक है, don't follow 115 BAC. अब ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी निकालने के लिए अपने को मिस्टर बी की टोटल इनकम निकालनी पड़ेगी। तो देखो सबसे पहले मिस्टर बी 40 लाख रुपए का तो कुछ वो प्रॉफिट कमा रहा है, ठीक है, कहां कमा रहा है, 40 लाख रुपए का प्रॉफिट, <clears throat> प्रॉफिट नहीं सॉरी उसका ग्रॉस रिसीट है, उसका ग्रॉस रिसीट 40 लाख रुपया, ठीक है, प्लस पांच लाख दस लाख, पांच लाख दस हजार रुपया वो इंटीरियर डेकोरेशन की इनकम से कमा रहा है, बराबर, वो तो ऊपर ऊपर देख लिया अपन ने, ठीक है, प्लस 4 लाख रुपया उसने कहीं यहां से कमाया, देखो बाहर से कहीं 3.5 लाख रुपया कमाया, वो नेट इनकम है, ठीक है, आफ्टर डिडक्शन ऑफ 50,000 टीडीएस। तो ये फॉरेन में कुछ उसने 4 लाख रुपया कमाया, 3.5 लाख रुपया उसकी नेट इनकम है, नेट इनकम, तो 3.5 लाख में 50,000 टैक्स ऐड करो तो आपको 4 लाख रुपया आ जाएगा, ठीक है। तो अब उसकी टोटल इनकम कितनी है, मतलब टोटल ग्रॉस रिसीट कितनी है, ये उसकी ग्रॉस रिसीट है, 40 लाख रुपया उसने ऊपर से कमाया, प्लस 4 लाख रुपया उसने क्या कमाया, 4 लाख रुपया उसने कमा लिया कहां से, वो नेट इनकम कमा के 3.5 लाख प्लस 50,000 और 5 लाख 10,000 रुपया उसने ऊपर वेबसाइट से कमाया, वेबसाइट से, ठीक है, तो टोटल 49 लाख 50 होता है। अब उसको बोलो प्रिजम्पटिव इनकम फॉलो करने, प्रिजम्पटिव इनकम फॉलो करेगा तो 50% ले लेगा, 50% लेने के बाद उसके ऊपर टैक्स निकालो, उसके ऊपर जो भी टैक्स आएगा वो 5,70,960 आएगा। तो पहले 49 लाख 10 का 50% लेना है आपको, उसके बाद में आप उस पर टैक्स निकालोगे तो 57960 आएगा, चेक कर लो, ठीक है। तो ये एक मामूली सा क्वेश्चन था, इसको देख लो फटाक से। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन के अंदर कुछ गड़बड़ भी किया है इंस्टीट्यूट ने, वो मैं आपको बता दूंगा क्या गड़बड़ है, ठीक है। वो गड़बड़ आइडेंटिफाई करने भी आना चाहिए, हर किसी को पता नहीं चलता है, वो गड़बड़ आइडेंटिफाई नहीं होती, बहुत सारे स्टूडेंट्स कर भी लेते हैं, ऐसा नहीं है, बट आपको करना पड़ेगा। वो इंस्टीट्यूट का आंसर वो 100% गलत है, ठीक है, गारंटी के साथ। इससे पहले भी मैंने आपको बोला था जो 50 एमसीक्यू की बुकलेट थी ना, उसमें एक आंसर गलत था इंस्टीट्यूट का, आपको याद है, वो 271 ए ए बी वाला एक क्वेश्चन था, वो गलत था, वो इंस्टीट्यूट को एक स्टूडेंट ने बोला, इंस्टीट्यूट ने एक्सेप्ट किया, बोला हाँ वो गलत है, वो सही है, उसमें फिर उन्होंने डेट चेंज करने बोला आपको, ठीक है, बाद में मैं आपको बता देता हूँ Telegram Channel के ऊपर ना। यहाँ पर ये पूरा का पूरा प्रोविजन 94 बी और ट्रांसफर प्राइसिंग के ऊपर है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या देखना पड़ेगा कि यहाँ पर आपको यहाँ पर ये पहले ट्रांसफर प्राइसिंग के प्रोविजन समझने पड़ेंगे। यूआई लिमिटेड एक कंपनी है, वो इंडिया के अंदर है, ठीक है, और यहाँ पर एम आई एन सी एक कंपनी है, वो बाहर है, और इसने अभी यूआई से 50 करोड़ रुपए की बोरोइंग की है, उस अब टोटल बोरोइंग इसकी कितनी हो गई, 65 करोड़, ठीक है। अब इसने इसको 50 करोड़ रुपए की गारंटी दिया, किसने, एच आई एन सी ने 50 करोड़ की गारंटी दिया। अब अगर कोई एंटिटी किसी एंटिटी को 10% भी गारंटी देता है ना, इसने तो 50 करोड़ की गारंटी दे दिया आउट ऑफ 65 करोड़, 10 करोड़ की भी गारंटी देता है ना, तो ये दोनों एंटिटी बन जाते हैं एसोसिएट एंटरप्राइज, ऐसा लिखा है 92 ए के अंदर, आप सभी को पता होगा कि one entity giving guarantee of not more of not less than 10% of the total borrowings of the other entity, then both of them are deemed to be associated. तो यहाँ पर यूआई लिमिटेड और एच आई एन सी दोनों एसोसिएट हो गए, ठीक है, और एम आई एन सी कौन हो गया, लेंडर हो गया।
अब अगर कोई थर्ड पार्टी ने आपको लोन दिया और आपकी एसोसिएट एंटिटी ने उसको गारंटी दिया तो ये 94 बी में कवर हो जाता है। याद है आपको 94 बी में कोई थर्ड पार्टी ने आपको लोन दिया और आपका एसोसिएट एंटिटी कौन है, एच I N C, उसने उसको गारंटी दिया तो वो 94 बी में कवर हो जाता है। तो पहला क्वेश्चन 94 बी के ऊपर ही है। पहला क्वेश्चन 94 बी के ऊपर बहुत ही इंटेलिजेंट क्वेश्चन है। What is the amount of interest to be allowed in computation of total income, कितना इंटरेस्ट अलाउ होगा इन लोगों को, तो in computing the total income. Okay, if for A Y 22-23, ये लास्ट ईयर की बात चल रही है, there was an interest expenditure disallowed to the extent of 4 crore under 94 B. देखो गवर्नमेंट आपको कितना अलाउ करती है मालूम, गवर्नमेंट आपको अलाउ करती है to the extent of 30% of EBITDA, 30% of EBITDA आपको अलाउ हो जाएगा, ठीक है। तो 30% ऑफ एबिटा कितना आता है पहले वो निकालते हैं। सबसे पहले एबिटा निकालना पड़ेगा। 8 करोड़ आपका नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, उसमें इंटरेस्ट ऐड करो, उसमें इंटरेस्ट ऐड करो, उसमें डेप्रीसिएशन ऐड करो और उसमें इनकम टैक्स ऐड करो। तो 8 करोड़ में ये चारों चीज ऐड कर दो तो आपको आ जाएगा आपका एबिटा 18 करोड़ रुपए, ठीक है। उसका 30% ले लो तो 5.4 करोड़ रुपीस तक आपको अलाउड हो जाएगा, ठीक है। 5.4 करोड़ रुपीस आपको करंट ईयर में अलाउड होगा, किसी का माई का लाल इसका डिडक्शन आपसे छीन नहीं सकता है। अब देखो जरा, अब इस 5.4 करोड़ के अलावा आपने 1.25 करोड़ का कुछ लोकल बोरोइंग किया है, वो तो आपको अलाउ होगा। लोकल बोरोइंग का 94 बी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो वो लोकल बोरोइंग का इंटरेस्ट आपको पूरा अलाउ हो जाएगा, उसका 94 बी से कोई लेना देना नहीं है, वो पूरा का पूरा अलाउ हो जाएगा। अब आउट ऑफ 6 करोड़ देखो आपने टोटल इंटरेस्ट करंट ईयर में कितना पे किया है, 6 करोड़, उसमें से 1.25 करोड़ तो लोकल बोरोइंग है, वो छोड़ दो, वो तो आपको मिलेगा ही, वो छोड़ दो, वो तो मिलना ही है। अब 6 करोड़ में से 1.25 बाहर निकाल दो, ठीक है, बच गया 4.75 करोड़। 4.75 करोड़ रुपीस का आपका इंटरेस्ट जो है वो अदर देन लोकल बोरोइंग है, उसका आपको डिडक्शन मिलेगा, ठीक है, वो मिलेगा। लेकिन अब टोटल आपको अलाउड कितना है करंट ईयर में, एबिटा का 30%, 5.4 करोड़ अलाउड है, तो उसमें से लोकल बोरोइंग को छोड़ दो, वो सेपरेट है, वो तो इनडायरेक्टली अलाउड है, वो, वो उसका कोई लेना देना नहीं है ना ट्रांसफर प्राइसिंग से, उसका कोई लेना देना नहीं है ना नॉन रेसिडेंट एसोसिएट एंटरप्राइज से। 94 बी किसके लिए आया है, फॉरेन इंटरेस्ट के लिए, लोकल इंटरेस्ट के लिए थोड़ी आया है। तो ये लोकल वाला तो छोड़ दो, ये तो पूरा अलाउड है, इसको साइड में फेंको। उसके अलावा आपने 4.75 करोड़ रुपीस का इंटरेस्ट करंट ईयर में पे किया है, वो भी आपको अलाउ होगा। अब लेकिन आपको टोटल अलाउड कितना है, 5.4 करोड़। तो अब 5.4 करोड़ आपको अलाउड है, लेकिन इस साल का इंटरेस्ट तो सिर्फ 4.75 है, तो बचा हुआ पिछले साल का इंटरेस्ट भी आपको करंट ईयर में अलाउ हो सकता है। याद है अगर 94 बी में कुछ डिसअलाउ होता है तो वो आपको 8 साल तक अलाउ होता है, subject to the limit specified in 94 B. 30% of EBITDA के अंदर होना चाहिए तो आपको 8 साल तक अलाउ होगा। तो ब्रेकअप सुन लो, 1.25 करोड़ तो आपका लोकल बोरोइंग है, वो छोड़ दो, बचा हुआ 4.75 करोड़ आपका करंट ईयर का इंटरेस्ट है, वो आपको अलाउ होगा क्योंकि टोटल 5.4 करोड़ तक आप ले सकते हो। प्लस जो 5.4 करोड़ माइनस 4.75 करोड़ का डिफरेंस है 0.65 करोड़, ये पिछले साल का जो 4 करोड़ है वो भी आप करंट ईयर में उसमें से 0.65 करोड़ ले सकते हो, और 4 करोड़ में से 0.65 करोड़ माइनस कर दो, 3.35 करोड़ आप कैरी फॉरवर्ड करोगे, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप इन तीनों का टोटल मारोगे तो आंसर आ जाएगा 6 करोड़ 65 लाख रुपीस, चेक कर लेना, ठीक है। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर 1.11.1 का आंसर।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो आपका एक ट्रांसफर प्राइसिंग का एडजस्टमेंट पूछा है। इसके अंदर आपको रीसेल प्राइस मेथड फॉलो करना है। देखो आप क्या कर रहे हो, यहां पर 30 करोड़ रुपए का कुछ इक्विपमेंट इंपोर्ट कर रहे हो और फिर उसके ऊपर 4.5 करोड़ रुपए की एक्साइज ड्यूटी या कस्टम ड्यूटी कुछ भर रहे हो और फिर वो आप अनरिलेटेड पार्टी को 40 करोड़ में बेच देते हो। नॉर्मल जीपी मार्जिन 20% है। यहां पर आपको रीसेल प्राइस मेथड फॉलो करना है और कुछ नहीं। रीसेल प्राइस मेथड में सबसे पहला स्टेप क्या होता है, कितने प्राइस में आपने रीसेल किया, 40 करोड़, वो लिख दो। रिलेटेड पार्टी से खरीद के अनरिलेटेड पार्टी को कितने में रीसेल किया, 40 करोड़ में रीसेल किया, पहले वो लिख दो। उसमें से नॉर्मल जीपी मार्जिन निकाल दो, वो निकाल दिया तो ये हो गया 32 करोड़, ठीक है। उसमें से परचेज रिलेटेड एक्सपेंसेस, यही एग्जांपल मैंने आपको क्लास में दिया था, परचेज रिलेटेड एक्सपेंसेस का कस्टम ड्यूटी, फ्रेट एक्सेट्रा, ये परचेज रिलेटेड एक्सपेंसेस है, वो माइनस कर दो। वो माइनस करने के बाद फंक्शनल डिफरेंस अगर देखो, यहां पर फंक्शनल डिफरेंस तो है ही नहीं, तो फंक्शनल डिफरेंस नहीं है तो जाने दो। तो ये आपका हो जाएगा 27.5 करोड़ का आपका एएलपी। लेकिन आपने कितने में खरीदा, 30 करोड़, तो दोनों के बीच का डिफरेंस 2.5 करोड़ रुपया आपका आर्म्स लेंथ प्राइस में एड बैक हो जाएगा। ये आपका प्राइमरी एडजस्टमेंट हो जाएगा। ये आपका आंसर है फॉर 11.2, ठीक है। अब 11.3 जो है ना वो इसी का एक्सटेंशन है। बोलता है कि ये पैसा अगर मान लो ये प्राइमरी एडजस्टमेंट आपने सुओ मोटो किया था, खुद से किया था, और आपने due date of filing of return भरते समय किया था, तो ये पैसा आपको इंडिया में कब तक आ जाना चाहिए, 90 डेज में आ जाना चाहिए। तो थर्टीएथ नवंबर 2023 से 90 डेज कब खत्म होता है, 28 फरवरी 2024, ठीक है। अगर 28 फरवरी 2024 तक नहीं आता है तो आपको इंटरेस्ट चार्ज होगा 2023-24 में। 2023-24 का आपको इंटरेस्ट चार्ज करना पड़ेगा। कितने पे, 2.5 करोड़ रुपए के ऊपर आपको इंटरेस्ट लगेगा। कैसे लगेगा, एसबीआई का marginal cost of lending rate लेना पड़ेगा। अब एसबीआई का marginal cost of lending rate कौन से साल का लोगे, 23-24 का फर्स्ट डे का लोगे। 23-24 का फर्स्ट डे का एसबीआई का marginal cost of lending rate क्या है, क्योंकि 23-24 में चार्ज कर रहे हो ना इंटरेस्ट, इंटरेस्ट 23-24 में चार्ज कर रहे हो तो 23-24 का लोगे, तो 11.25 प्लस सवा तीन परसेंट, तो 11.25 प्लस सवा तीन परसेंट कितना होता है, 14.5 परसेंट मल्टीप्लाइड बाय, अब यहां पर इंस्टीट्यूट ने गड़बड़ कर दिया है, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय कितना आएगा मालूम, 122 डिवाइड बाय 366, क्योंकि 2024 एक लीप ईयर है। अब इंस्टीट्यूट ने कॉपी पेस्ट करने में बिलीव किया है, पिछले साल का कॉपी करके इस साल डाल दिया। इन लोगों ने जो आंसर निकाला है वो 121 डिवाइड बाय 365 के हिसाब से निकाला है। तो 121 डिवाइड बाय 365 के हिसाब से आंसर निकालोगे ना तो ये आंसर बराबर आएगा, लेकिन 122 डिवाइड बाय 366 के हिसाब से निकालोगे ना तो आंसर मैच नहीं करेगा, क्योंकि इन लोगों ने वो सोचा ही नहीं कि यहां पर लीप ईयर का भी इंप्लीकेशन आ सकता है। जब 2024 आप लिख रहे हो तो लीप ईयर हुआ ना, ऑब्वियसली आप कहां से काउंट करोगे, फर्स्ट दिसंबर 2023 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक काउंट करो, तो काउंट करो ना, बीच में लीप ईयर आ जाता है, 29 फरवरी आ जाएगा। एक भी आंसर सही नहीं है इसमें से, चारों गलत है। लेकिन अब इंस्टीट्यूट की माने तो 121 डिवाइड बाय 365, भाई कैलेंडर ही बदल दो, जो कैलेंडर बनाया अंग्रेजों ने उसको बदल डालो भाई। तो आप 2024 को लीप ईयर मत मानो, तो लीप ईयर मान के ही चलना पड़ेगा। एग्जाम में क्या करना है, गलत आंसर है, एग्जाम में आप ये करो जो मैंने दिखाया हूं यहां पर 122 डिवाइड बाय 366, क्योंकि ये दिक्कत आपको आने वाली है, क्योंकि 22-23 फाइनेंशियल ईयर का अगला साल जब आप सेकेंडरी एडजस्टमेंट करोगे तो 23-24 आएगा। मैंने क्लास में भी आपको बोला है 366 लेना है आपको, 365 नहीं लेना है, नहीं तो आपको गड़बड़ हो जाएगी। तो यहां पर वही गड़बड़ हो रही है, चेक कर लो आप लोग, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन में भी गड़बड़ होने वाली है, अगले क्वेश्चन नहीं उसके अगले क्वेश्चन में। अब मान लो अगर उसको सेकेंडरी एडजस्टमेंट नहीं करना है तो क्या करना होता है, वन टाइम टैक्स भर दो। वन टाइम टैक्स कितना आएगा, ढाई करोड़ रुपए पे अठारह परसेंट टैक्स, बारह परसेंट सरचार्ज, चार परसेंट सेस, ये करोगे तो आपको आ जाएगा fifty two lakh forty one thousand six hundred rupees का टैक्स आ जाएगा, ठीक है। वो टैक्स भर दो, वन टाइम टैक्स भर दो, उसके बाद आपको इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव में उन्होंने बोला है, थोड़ा सा चेंज किया उन्होंने, उन्होंने बोला है कि अगर पंद्रह मार्च को वो एडिशनल टैक्स भर देता है, पंद्रह मार्च को अगर वो एडिशनल टैक्स भर देता है तो सोलह मार्च से उसको इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है। तो बस वही करना है जो ऊपर किया था, सोलह दिन कम कर देना, लेकिन फिर से यहां पर गड़बड़ हो जाएगी। सोलह दिन जब कम करोगे तो इंस्टीट्यूट के हिसाब से यहां पर एक सौ पांच डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ आएगा, लेकिन मेरे हिसाब से और करेक्ट तरीका यहां पर क्या आएगा, एक सौ छह डिवाइड बाय तीन सौ छियासठ। तो एक सौ छह डिवाइड बाय तीन सौ छियासठ से आंसर मैच नहीं करेगा, एक सौ पांच डिवाइड बाय तीन सौ छियासठ से आंसर मैच कर देगा। पॉइंट नंबर सी चेक कर लेना, ठीक है। अगर किसी ने एक्सप्लेनेशन दिया भी है तो ये गलत है, आप खुद अपना लॉजिक और अपना दिमाग लगाओ कि एक सौ छह डिवाइड बाय तीन सौ छियासठ ही होना चाहिए। वो लीप ईयर को कंसीडर करना पड़ेगा ना भाई, कैलेंडर थोड़ी बदल दोगे आप, ठीक है। I hope it is clear to all of you. तो ये आपको पंद्रह दिन सोलह दिन कम कर देना है, सोलह मार्च से लेकर इकतीस मार्च सोलह दिन होते हैं, ठीक है, वो कम कर देना है। तो सोलह दिन कम करने पर एक सौ पांच डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ नहीं आएगा, एक सौ छह डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ, तीन सौ छियासठ आएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आंसर तो एक सौ पांच के हिसाब से ही मैच होगा, नहीं तो आंसर मैच नहीं होने वाला, आप चेक कर लेना, ठीक है। और आखिरी वाला क्वेश्चन, इसमें मैं खास बोल भी नहीं रहा हूं, कुछ इतना खास है नहीं। This is based on what आपका डीम्ड इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन। याद है, अगर मैं डायरेक्टली अपने एसोसिएट एंटरप्राइज को सामान बेचता हूं तो मुझे ट्रांसफर प्राइसिंग लगेगा। तो क्या मैं इनडायरेक्टली किसी थर्ड पार्टी को सामान बेचकर और थर्ड पार्टी और एसोसिएट एंटरप्राइज के बीच में अगर प्रायर अग्रीमेंट होगा तो क्या तब भी ट्रांसफर प्राइसिंग लगेगा? हाँ लगेगा, क्यों नहीं लगेगा। अगर मैं किसी थर्ड पार्टी को बेचता हूं, कोई मोहरे को बेचता हूं और वो मोहरा किसी थर्ड, किसी एसोसिएट एंटरप्राइज के साथ प्रायर अग्रीमेंट करता है तब भी ट्रांसफर प्राइसिंग लगेगा। तो ये क्वेश्चन नंबर इलेवन पॉइंट सिक्स पूरा का पूरा उसी के ऊपर है, एक बार आप पढ़ लो तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देख लो अच्छे से, इसमें से दो आंसर गलत है इस क्वेश्चन। देखो इंस्टीट्यूट को टिकट रेस करो, इंस्टीट्यूट रिप्लाई करेगा हंड्रेड परसेंट। इंस्टीट्यूट की, अ, वेबसाइट पे जाओ और वहां पर स्टूडेंट लॉगिन करो और टिकट रेस करो, ठीक है, कि सर ये मिस्टेक है क्या इसमें, यहाँ पर थ्री सिक्सटी सिक्स आना चाहिए, वो लोग पक्का रिप्लाई करेंगे, चेक कर लेना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो वन नाइंटी फोर एन के ऊपर है और एसएफटी के भी ऊपर है और कुछ और प्रोविजंस के भी ऊपर है, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने पूछा है कि भाई अपने को टीडीएस कितना काटना है मिस्टर ए और मिस्टर बी के केस में। अब देखो मिस्टर ए तो रेगुलरली रिटर्न भरता है तो उसके केस में टीडीएस एक करोड़ के ऊपर दो परसेंट कटेगा। तो उसने टोटल विड्रॉल कितना किया है पता है, एक करोड़ पांच लाख का। मिस्टर ए रिटर्न भरता है तो एक करोड़ की थ्रेशोल्ड है, एक करोड़ पांच लाख विड्रॉ कर रहा है तो पांच लाख पे दो परसेंट दस हजार रुपया, ठीक है। अब मिस्टर बी जो है वो क्या करता है, वो रिटर्न नहीं भरता है, पिछले तीनों साल का उसने रिटर्न नहीं भरा है। देखो no return was filed for the last three years.
अब उसके लिए 20 लाख की थ्रेशोल्ड है, 20 लाख से 1 करोड़ तक 2%, 1 करोड़ के ऊपर कितना है 5%। अब उसने टोटल 98 लाख विड्रॉ किया मिस्टर बी ने, तो उसके 20 लाख के ऊपर कितना आता है 78 लाख आता है। 78 लाख पे 2% कितना आता है 1,56,000 रुपीस का उसको क्या करना पड़ेगा, उसको टीडीएस काटना पड़ेगा बैंक में, आ, बैंक को मिस्टर बी के केस में, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 2 बोलता है 12.2 कि बताओ कितना प्रोविजन फॉर बैड डेट्स का डिडक्शन मिलेगा। देखो एक कोऑपरेटिव बैंक को गवर्नमेंट दो डिडक्शन देती है। सबसे पहले तो गवर्नमेंट डिडक्शन देती है कि उनका जो भी जीटीआई होगा, जीटीआई कितना है 100 लाख से, उसका 8.5%, 8.5 लाख, और जो एग्रीगेट रूरल एडवांसेस हुआ है, एग्रीगेट रूरल एडवांसेस, उसका 10% उनको मिलेगा। तो 8.5 लाख वहां मिलेगा, 12 लाख यहां मिलेगा, टोटल उसको मिल जाएगा 20.5 लाख। तो 20 लाख 50,000 का उसको डिडक्शन मिल जाएगा कोऑपरेटिव बैंक को, ठीक है। शेड्यूल बैंक, कोऑपरेटिव बैंक को ये दोनों बेनिफिट मिलता है, ठीक है। तो ये दूसरा क्वेश्चन है। अब तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि भाई किस किस के ट्रांजैक्शन के केस में बैंक को एसएफटी के अंदर रिपोर्ट करना पड़ेगा। तो देखो के और बी के लिए करना पड़ेगा। के के लिए क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि के ने 10 लाख रुपए से ज्यादा का क्रेडिट कार्ड बिल भरा है। कोई भी बंदा अगर 10 लाख रुपए से ज्यादा का क्रेडिट कार्ड का बिल भरता है किसी भी मोड से, 1 लाख रुपए से ज्यादा का कैश क्रेडिट कार्ड बिल भरता है और 10 लाख रुपए से ज्यादा कैसा भी क्रेडिट कार्ड बिल भरता है, बैंक को उसको एसएफटी में रिपोर्ट करना पड़ेगा। तो बैंक ने उसको एसएफटी में रिपोर्ट कर दिया, ठीक है। दूसरा, और बी के केस में क्यों? क्योंकि बी ने 50 लाख रुपए से ज्यादा का करंट अकाउंट से विड्रॉ किया है। कोई भी बंदा अगर 50 लाख रुपए से ज्यादा का करंट अकाउंट से विड्रॉ करेगा, बी ने करंट अकाउंट से विड्रॉ किया है, तो उसका एसएफटी के अंदर रिपोर्ट हो जाएगा 285 बीए के अंदर, ठीक है। वो रिपोर्ट करना मैंडेटरी है, नहीं तो बैंक को लग जाएगी पेनाल्टी। अब कितनी लगेगी देखो अभी। What is the amount of penalty leviable under 271 FA? 271 FA क्या है कि अगर आप समय पर एसएफटी नहीं भरते हो तो पेनाल्टी लगती है। पहले 500 रुपया पर डे की पेनाल्टी लगेगी और उसके बाद बैंक जब नोटिस, गवर्नमेंट जब नोटिस भेजेगी और वो नोटिस का पीरियड एक्सपायर हो जाएगा, उसके बाद में तो आपको 1000 रुपया पर डे की पेनाल्टी लगेगी। अच्छा, ये कब तक भरना होता है? साल खत्म होने के बाद 31 मई तक भरना होता है। मतलब फॉर फाइनेंशियल ईयर 22-23 आपको 31 मई तक भरना है। अब देखो जरा, अगर 31 मई से नहीं भरा तो 1 जून से आपको 500 रुपए की पेनाल्टी लगेगी। कब तक? जब तक बैंक गवर्नमेंट नोटिस नहीं देती है और आप एसएफटी भरते नहीं हो, ठीक है। जब तक नोटिस नहीं देती है और नोटिस का पीरियड एक्सपायर नहीं होता है, एक्सपायर होने के बाद भी नहीं भरा तो फिर आपको 1000 रुपए की पेनाल्टी लगेगी। अब देखो इन्होंने आपको नोटिस कब भेजा है, इन्होंने 30 सितंबर को नोटिस भेजा है, लेकिन इन्होंने आपको 30 अक्टूबर तक टाइम दिया है। तो 30 अक्टूबर तक भर दोगे तो अच्छी बात है, 30 अक्टूबर तक नहीं भरोगे तो 31 अक्टूबर से 1000 रुपया पेनाल्टी लग जाएगी। तो फिर अब जून से पेनाल्टी शुरू करो, 1 जून से 30 अक्टूबर तक 500 रुपया, और फिर 31 अक्टूबर से 25 नवंबर को उसने फाइनली भर दिया, तो फर्स्ट 31 अक्टूबर से 25 नवंबर तक आपको 1000 रुपया। तो अब 1 जून से जून के 30 दिन, जुलाई के 31 दिन, अगस्त 31 दिन, सितंबर 30 दिन और अक्टूबर के 30 दिन, तो ये टोटल होता है 152 डेज। 152 डेज का 500 रुपया पेनाल्टी लगेगा। और जो अक्टूबर का लास्ट डे है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, और जो नवंबर के 25 दिन है तो टोटल 26 दिन का आपको हजार रुपए की पेनाल्टी लग जाएगी। तो यहां पर आपको आ जाएगा एक लाख दो हजार रुपए की पेनाल्टी, चेक कर लेना, ठीक है। तो ये सही आंसर है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, दो बैंक का क्या हो रहा है, मर्जर हो रहा है, एक प्रीडेसेसर बैंक है, एक सक्सेसर बैंक है। जब दो बैंक का मर्जर होता है ना, तो उनके डेप्रीसिएशन के खर्चे और उनके वीआरएस के खर्चे और भी अमालगमेशन के खर्चे, तीन चार खर्चे हैं, वो 44 डीबी सेक्शन के अंदर, कौन से सेक्शन के अंदर, 44 डीबी सेक्शन के हिसाब से बाइफरकेट होते हैं। कितना बाइफरकेट होता है, जिस दिन अमालगमेशन हुआ उस दिन के एक दिन पहले तक प्रीडेसेसर को मिलेगा और डेट ऑफ अमालगमेशन से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक सक्सेसर को मिलेगा। अब इनका टोटल खर्चा देखो कितना है करंट ईयर का, साढ़े तीन लाख रुपए का इनका करंट ईयर का डेप्रिसिएशन का खर्चा है, और इन्होंने दो साल पहले तीस लाख रुपए का वीआरएस का खर्चा किया था। अब वो दो साल पहले जो तीस लाख का खर्चा किया था वो तो वन फिफ्थ हर साल मिलेगा, तो करंट ईयर में भी छह लाख रुपया मिलेगा, बराबर। तो वो बीस इक्कीस में छह लाख, इक्कीस बाईस में छह लाख, बाईस तेईस में छह लाख, तेईस चौबीस में छह लाख, चौबीस पच्चीस में छह लाख। तो करंट ईयर में डेप्रिसिएशन का साढ़े तीन लाख और छह लाख रुपया जो अमोर्टाइज हो रहा है वीआरएस, तो टोटल साढ़े नौ लाख रुपए का खर्चा मिलेगा। लेकिन अपने को पूरा खर्चा नहीं पता लगाना, अपने को पता लगाना है कि प्रीडेसेसर को कितना मिलेगा, मतलब जो, जो अमेलगमेटिंग कोऑपरेटिव बैंक है उसको कितना मिलेगा। तो उसको छब्बीस फरवरी के एक दिन पहले तक, एक दिन पहले तक का डेट लेना पड़ता है। तो फर्स्ट अप्रैल से आप पच्चीस फरवरी लोगे ना तो थ्री थर्टी वन डेज आता है, आप काउंट कर लेना, ठीक है। फर्स्ट अप्रैल से पच्चीस फरवरी, इतना मेहनत क्यों करने का, छब्बीस फरवरी से थर्टी फर्स्ट मार्च काउंट कर लो, वो थर्टी फोर डेज आता है। छब्बीस फरवरी से थर्टी फर्स्ट मार्च थर्टी फोर डेज आता है, तो थर्टी फोर डेज माइनस कर दो थ्री सिक्सटी फाइव में से, तो थ्री थर्टी वन आ जाएगा। तो प्रीडेसेसर को थ्री थर्टी वन डेज के लिए डिडक्शन मिलेगा। तो nine lakh fifty into three thirty one divide by three sixty five, आपको आंसर आ जाएगा eight lakh sixty one thousand five zero one, ठीक है। फाइव जीरो सेवन जो भी है, फाइव जीरो सिक्स पॉइंट समथिंग आता है, तो आंसर करेक्ट है, ठीक है। चेक कर लो, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन के ऊपर। ये भी पूरा का पूरा ट्रांसफर प्राइसिंग और उससे रिलेटेड प्रोविजंस पे डिपेंडेंट है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर यह बोला गया है are X and Y associate enterprise, if so why. देखो दो कारण की वजह से ये दोनों एसोसिएटेड है, मैं बताता हूं पहला कारण क्या है। क्योंकि, अ, मिस्टर आयुष करके एक बंदा है, उसका एक्स में भी थर्टी परसेंट है, वाई में भी थर्टी परसेंट है, तो एक्स और वाई एसोसिएटेड बन जाएंगे। एक एंटिटी का दो एंटिटी में छब्बीस परसेंट से ज्यादा स्टेक होगा तो वो दोनों एंटिटी एसोसिएटेड बन जाते हैं। इस कारण से एक्स और वाई एसोसिएटेड है, ये पहला कारण है। दूसरा कारण, ये एक्स की बैलेंस शीट है और इसके अंदर वाई ने छह सौ बीस लाख रुपए का लोन दिया है, ठीक है, छह सौ बीस मिलियन लाख जो भी है, ठीक है, छह सौ बीस मिलियन का। अब अगर एक्स का टोटल असेट देखोगे तो बारह सौ है, उसमें से छह सौ बीस लाख का लोन तो वाई दे रहा है, तो ये देखोगे तो fifty one point six seven percent का लोन हो जाता है। तो अब अगर एक एंटिटी के टोटल असेट्स में से इक्यावन परसेंट लोन एक दूसरी एंटिटी ने दिया है तो ये दोनों बन जाएंगे एसोसिएटेड। तो इस कारण से भी ये लोग एसोसिएटेड है, इस कारण से भी ये लोग एसोसिएटेड है, और इसलिए इसका आंसर है वन एंड थ्री, ये दोनों इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन के अंदर बोला है what is the amount of primary adjustment required to be made on total income. ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अब इसने इसको कितने का लोन दिया है, छह सौ बीस लाख रुपए का लोन दिया है, ठीक है। कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिया है, साढ़े छह परसेंट पे।
मार्केट रेट कितना है? चार परसेंट, तो उसको चार परसेंट पे देना चाहिए था, साढ़े छह परसेंट पे क्यों लिया उसने? मैंने साढ़े छह परसेंट पे जानबूझ के लोन लिया, ठीक है, जबकि मुझे चार परसेंट पे लेना चाहिए था। मैं ढाई परसेंट का ज्यादा इंटरेस्ट पे कर रहा हूं, तो ढाई परसेंट मेरे को क्या करना पड़ेगा? एड बैक करना पड़ेगा। तो 620 लाख इंटू ढाई percent into nine by twelve, nine by twelve क्यों? क्योंकि मैंने जो लोन लिया वो जुलाई में लिया, ठीक है, चेक कर लो। तो इंटू नाइन बाई ट्वेल्व के हिसाब से मेरा जो आंसर आएगा एक करोड़ सोलह लाख पच्चीस हजार रुपए, ठीक है। मुझे लोन कितने पे लेना चाहिए था? चार परसेंट इंटरेस्ट पे करना चाहिए था। मैंने कितना पे किया? मैंने पे किया है, अ, साढ़े छह परसेंट। तो जो डिफरेंशियल अमाउंट है वो आपको एड बैक करना पड़ेगा, ठीक है। Multiply by nine divide by twelve, बहुत सिंपल है, ठीक है। अगला question, if X has accepted the primary adjustment, X इसको एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है, made by the assessing officer, ये प्राइमरी एडजस्टमेंट मान लो असेसिंग ऑफिसर ने किया on thirty first March two thousand twenty four. What should X do if it does not want that to treat the excess money as deemed advance and include the interest on the same its total income? तो X को क्या करना चाहिए? देखो X के पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन, जब एओ ने उसको ऐड किया, कभी ऐड किया? थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो थर्टी फर्स्ट मार्च से नब्बे दिन के अंदर पैसा इंडिया में लेकर आ जाए। जब एओ ऐड करता है ना तो नाइंटी डेज आप due date of filing of return से काउंट नहीं करते हो, ये चीज याद रखना। जब एओ ऐड करता है तो नाइंटी डेज आप due date of from the date of order pass करते हो, ठीक है, वहां से नाइंटी डेज काउंट करते हो। तो पहला ऑप्शन आपके पास क्या है? आपको इंटरेस्ट से बचना है। पहला ऑप्शन आपके पास है कि आप एओ ने जब ऑर्डर पास किया उसके नाइंटी डेज के अंदर पैसा मंगवा लो, ये पहला ऑप्शन है, ये ठीक है। दूसरा ऑप्शन जो है ना वो थ्री और फोर दोनों मिलाकर करना पड़ेगा। पहला कि आपको twenty point nine six six four का एडिशनल टैक्स भर दो और जब तक एडिशनल टैक्स नहीं भर रहे हो तब तक इंटरेस्ट भरो, ठीक है। ये ऑप्शन भी तो आपके पास अच्छा है कि आप twenty point nine six six four का एडिशनल टैक्स भर दो और जब तक एडिशनल टैक्स नहीं भर रहे हो तब तक आप इंटरेस्ट भर दो, उसके बाद आपको इंटरेस्ट भरने की जरूरत नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है पॉइंट नंबर टू या पॉइंट नंबर थ्री और फोर दोनों साथ में लेना पड़ेगा, दोनों को साथ में लोगे तो ये आंसर बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो इसका आंसर है पॉइंट नंबर डी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर निकालते हैं, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि मान लो कि प्राइमरी एडजस्टमेंट हो गया और उसने पैसा इंडिया में नहीं लाया, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार पच्चीस तक नहीं लाया, ठीक है, तो अब उसको क्या लगेगा? अब उसको इंटरेस्ट लगेगा। एक करोड़ सोलह लाख पच्चीस हजार रुपए का उसका प्राइमरी एडजस्टमेंट है, उस पे उसको दो हजार पच्चीस में इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है ना, तो चौबीस पच्चीस का पहला दिन, चौबीस पच्चीस का पहला दिन मतलब फर्स्ट अप्रैल दो हजार चौबीस, उस दिन एसबीआई का रेट कितना था? दस परसेंट था। तो उस दिन एसबीआई का रेट दस परसेंट प्लस सवा तीन परसेंट प्लस दस प्लस सवा तीन कितना होता है? Thirteen point two five percent होता है। तो उसको thirteen point two five percent के हिसाब से क्या करना पड़ेगा, उस साल में रेट ऑफ इंटरेस्ट कंप्यूट करना पड़ेगा और टैक्स भरना पड़ेगा, ठीक है। तो एक करोड़ सोलह लाख पच्चीस हजार पे thirteen point two five percent जो दो हजार चौबीस पच्चीस का रेट ऑफ इंटरेस्ट है उस पर सवा तीन परसेंट आपको एड बैक करना है, तो आपको आंसर आ जाएगा fifteen lakh forty thousand three hundred thirteen rupees. आप चेक कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट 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 What factor is relevant in determining whether the penalty under 270A of the Income Tax Act 1961 will be leviable in respect of primary adjustment? याद करो ट्रांसफर प्राइसिंग के अंदर आपको 270A की पेनाल्टी भी लगती है। कब लगती है? जब आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन रिपोर्ट नहीं करते हो। अगर आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन फॉर्म 3CEB में रिपोर्ट नहीं करोगे तो आपको 200% ऑफ टैक्स पेबल की पेनाल्टी लगती है, वो मिस रिपोर्टिंग माना जाता है। इसलिए इसका आंसर आएगा point number D. Since X has not reported the transaction as an international transaction, transaction नहीं रिपोर्ट करने पर आपको मिस रिपोर्टिंग के तौर पर 200% की पेनाल्टी लग जाएगी, ठीक है। और आखिरी क्वेश्चन जो यहां पर है वो बोलता है कि सिचुएशन को घुमा दो। घुमा दो क्या? अभी एक्स बोरोवर है, चेक करना, और वाई लेंडर है, ठीक है, उसको घुमा दो। अगर एक्स लेंडर हो जाएगा और वाई बोरोवर हो जाएगा, और अगर एक्स ने वाई को 6% पे लेंड किया है, 6.5% पे, और arm's length rate of interest 4% है, तो क्या होगा? तो ट्रांसफर प्राइसिंग भाई अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। क्यों नहीं अप्लाई होगा? क्योंकि transfer pricing can not be applied. 92 3, 92 3 याद करना क्या लिखा है पहले page of transfer pricing. Transfer pricing shall not apply if there is a reduction of income और if there is a increase in loss. अभी अच्छा खासा मैं अपना इंटरेस्ट 6.5% इनकम दिखा रहा हूं, बराबर, लेकिन आर्म्स लेंथ प्राइस अप्लाई कर दूंगा तो 4% इनकम दिखाना पड़ेगा। ट्रांसफर प्राइसिंग ऐसे केस में अप्लाई हो ही नहीं सकता है। Is it clear to all of you? Transfer pricing की वजह से असेसी की इनकम घट नहीं सकती है, लॉस बढ़ नहीं सकता है, चेक कर लो। तो ये एक साधारण सा क्वेश्चन था, कुछ खास नहीं था। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, ये पार्टनरशिप फर्म का प्रोविजन है और सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड का भी इंप्लीकेशन है इसके अंदर। सेक्शन 78(1 का थोड़ा सा इंप्लीकेशन है, ठीक है। <clears throat> अब सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर देखते हैं, how much interest can the firm claim as deduction for A Y 23-24। देखो अब इंटरेस्ट टोटल फर्म का कितना पीएनएल में डेबिटेड है, 5,40,000, ठीक है। उसमें से पार्टनर्स को पूरा नहीं दिया है, 1,20,000 is paid to Gopal for loan given by HUF। तो एचयूएफ ने जो लोन दिया वो इंटरेस्ट तो पूरा अलाउ होगा, एचयूएफ थोड़ी पार्टनर है। पार्टनर कौन है? जय है, गोपाल है, माधव है। ये लोग जो लोन देंगे वो फोर्टी बी में कवर होगा, जो लोन ये लोग नहीं देते वो फोर्टी बी में नहीं कवर होगा, वो पूरा अलाउ होता है। तो ये जो लोन एचयूएफ ने दिया है उसका 1,20,000 सबसे पहले आप लोग यहाँ पर पूरा अलाउ हो जाएगा, ठीक है। तो वो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि ये जो लोन 1,20,000 रुपीज है ये आपको पूरा का पूरा पहले अलाउ हो जाएगा। एक सेकंड रुक जाना। तो ये 1,20,000 इसको पूरा का पूरा अलाउ हो जाएगा। अब, अब, अब बचा हुआ इंटरेस्ट कितना है, 5,40,000 में से 120 माइनस कर दो। ये पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बाकी सब सिंपल है। 540 में से 120 माइनस कर दो, बचा हुआ 4,20,000 आपने पार्टनर्स को दिया है। अब पार्टनर्स को कितना इंटरेस्ट अलाउ होता है, सिर्फ 12%। आपने 16% इंटरेस्ट दिया है, चेक करो, ठीक है। वो भी कब से दिया है आपने, 1/7/2022 से दिया है, जबकि डीड में कब डाला, डीड में आपने जनवरी में डाला, लेकिन आप दे कब से रहे हो, जुलाई से दे रहे हो।
तो गलत बात है ना, आपने छह महीने का ज्यादा दे दिया, तो ये नहीं कर सकते हो। अभी इसको अपने को प्रॉपरली कैलकुलेट करना पड़ेगा। देखो कैसे, सुनो, मैं यहाँ मल्टीपल कैलकुलेशन कर रहा हूं। मुझे बताओ ये चार लाख बीस हजार कितने महीने का है? जुलाई से है ना, नौ महीने का है ना, तो इसको पहले मैं ट्वेल्व मंथ्स में कन्वर्ट कर रहा हूं ताकि मेरे को ईयरली इंटरेस्ट मिल जाए। ईयरली इंटरेस्ट मेरा पांच लाख साठ हजार, ठीक है। अब एक बार मेरे को ईयरली इंटरेस्ट मिल जाएगा ना, उसको मैं सोलह परसेंट से डिवाइड करूंगा ना, तो मेरे को मेरा कैपिटल का अमाउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो पहले मैंने क्या नाइन मंथ्स के इंटरेस्ट को ईयरली इंटरेस्ट में कन्वर्ट किया, उसके बाद जितना भी फर्म इंटरेस्ट दे रही है सोलह परसेंट डिवाइड कर दिया उससे, तो पैंतीस लाख रुपए का मेरा कैपिटल हो गया, ठीक है। एक बार मुझे पैंतीस लाख रुपए का कैपिटल हो गया, उसके बाद मैं अपना अलाउड इंटरेस्ट आराम से निकाल लूंगा। पैंतीस लाख रुपए पे गवर्नमेंट कितना अलाउ करती है? बारह परसेंट। और कितने महीने के लिए अलाउ करेगी? क्या जुलाई से अलाउ करेगी? नहीं नहीं, जब से डीड में क्लॉज डाला तब से, डीड में क्लॉज जनवरी में डाला तो multiply by three divide by twelve, तो आंसर आ जाएगा एक लाख पांच। तो एक लाख पांच हजार रुपए का इंटरेस्ट मुझे अलाउ होने वाला है और एक लाख बीस हजार रुपया जो मैं एच यू एफ को दे रहा हूं वो, तो टोटल दो लाख पच्चीस हजार रुपए का डिडक्शन मुझे मिलेगा। उसका यहां पर आपको ब्यूटीफुल कैलकुलेशन दिख जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने नौ महीने के इंटरेस्ट को बारह महीने में कन्वर्ट किया, बारह महीने का इंटरेस्ट आ गया, उसके बाद मैंने पूरा कैपिटल ढूंढ लिया, डिवाइड बाय सिक्सटीन परसेंट करके कैपिटल आ गया, उसके बाद मैंने अपना अलाउड इंटरेस्ट ढूंढ लिया, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वाला, how much salary can the firm claim as deduction for AY twenty three twenty four. देखो सैलरी के लिए आपको बुक प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। अब जब मैं बुक प्रॉफिट निकालूंगा ना तो मैं क्या करूंगा, four lakh seventy two thousand ले लूंगा, ठीक है, उसमें ये भी एड बैक कर दूंगा, ठीक है, और उसके अंदर यहां पर जो इंटरेस्ट डिसअलाउ होता है, कितना इंटरेस्ट डिसअलाउ होता है पता है, यहां पर जो इंटरेस्ट डिसअलाउ होता है ना, कितना अलाउ होता है, दो लाख पच्चीस हजार अलाउ होता है, तो डिसअलाउ कितना होता है, तीन लाख पंद्रह हजार, वो भी एड बैक कर दूंगा। जब मैं ये ऐड करता हूं, ये ऐड करता हूं, ये ऐड करता हूं, ठीक है, ये सब ऐड करने के बाद अमाउंट बहुत ज्यादा आ जाता है, ठीक है, पंद्रह सोलह लाख आ जाता है। फिर अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन भी माइनस करना पड़ता है आपको बुक प्रॉफिट से, याद करो बुक प्रॉफिट में से ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस नहीं माइनस करते हो, लेकिन अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन माइनस करोगे, जो सेक्शन अट्ठाईस से चौवालीस के बीच में आता है वो माइनस करोगे। तो ये सब करने के बाद जब आप बुक प्रॉफिट निकालोगे और फिर उसका पहले सिक्सटी परसेंट, पहले ninety percent of book profit तीन लाख तक, फिर उसके ऊपर सिक्सटी परसेंट लोगे ना, बहुत ज्यादा अमाउंट आता है, आठ नौ लाख रुपया आ जाता है, ठीक है। तो आठ नौ लाख रुपया तो मिलने से रहा, आपको मिलेगा कितना, जो आपका मैक्सिमम लिमिट है compare with your actual remuneration. अब एक्चुअल रेम्यूनरेशन देखते हैं ना, मुद्दे पे आते हैं। माधव जो है ना वो नॉन वर्किंग पार्टनर है, तो उसको जो रेम्यूनरेशन पे कर रहे हो वो तो मिलने नहीं वाला है, वो छोड़ दो। जय और गोपाल का रेम्यूनरेशन मिलेगा आपको तीस हजार इंटू बारह और अट्ठाईस हजार इंटू बारह। तो जय और गोपाल का रेम्यूनरेशन देखो, तीस हजार इंटू बारह, अट्ठाईस हजार इंटू बारह, सिक्स लैक्स नाइनटी सिक्स। आप उसको अगर आप बुक प्रॉफिट से कंपेयर करके उसका नाइनटी परसेंट सिक्सटी परसेंट करोगे ना, वो सिक्स नाइनटी सिक्स से ज्यादा ही आने वाला है। तो आप चेक कर लेना, आठ नौ लाख रुपए आता है। इसलिए मैंने वो कंप्यूट किया एक बार, लेकिन मैंने उसको लिखा नहीं है। वो नौ लाख सात आठ नौ लाख के बीच में आता है कुछ। तो जब आठ नौ लाख मिलने ही नहीं वाला है, मिलने कितने वाला है, सिक्स नाइनटी सिक्स, तो उतना ही अलाउ होगा। तो सिक्स नाइनटी सिक्स आपको सैलरी के तौर पे अलाउ हो जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है आपका वो सेक्शन सेवेंटी एट वन के ऊपर है, ठीक है।
जिसमें बोला गया है कि अगर कोई पार्टनर मर जाता है या कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है तो उसका प्रोपोर्शनेट लॉस आपको नहीं मिलता है, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन के अंदर क्या हो रहा है पता है, जरा गौर से देखना। यहां पर है ना एक पार्टनर है जयेश, जो पिछले साल था, ठीक है, वो मर गया, तो उसके बदले उसका लीगल एयर आ गया, तो इसका लॉस तो लैप्स नहीं होगा, इसका लॉस आपको अलाउ हो जाएगा, ठीक है। पहले फर्म में तीन पार्टनर थे, उसके बाद में जयेश भी था, एक जयेश भी था, ठीक है, और उसके बाद में फिर वो अनदर पार्टनर राज भी आ गया फर्म के अंदर, ठीक है। Another partner Raj was also retired on the same day, Raj retire हो गया, तो टोटल फर्म में चार पार्टनर थे, ठीक है, क्योंकि एक पार्टनर रिटायर हो गया। तो पिछले साल फर्म में कितने पार्टनर थे? चार पार्टनर। उसमें से जयेश मर गया तो उसके बदले जय आ गया, जो जय इधर ऊपर दिख रहा है, तो उसका लॉस तो आपको मिल जाएगा क्योंकि उसके बदले उसका लीगल एयर आ गया। लेकिन राज एक और पार्टनर था, टोटल चार पार्टनर थे पिछले साल, उसमें से राज रिटायर हो गया तो उसके बदले कोई नहीं आया। तो तीन लाख में से जो उसका प्रोपोर्शनेट लॉस है ना, पिछले साल चार पार्टनर थे, तीन लाख डिवाइडेड बाय चार, तो उसका जो प्रोपोर्शनेट लॉस है सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज, वो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो टोटल लॉस कितना है फर्म का? फर्म का लॉस तीन लाख था, उसमें से सेवेंटी फाइव थाउजेंड भूल जाओ, जो ये राज जा रहा है ना उसका, उसका लॉस वो, वो कैरी फॉरवर्ड नहीं हो सकता है, ठीक है, तो वो लॉस भूल जाओ। अच्छा यूएडी का क्या होगा? यूएडी तो लॉस कितना अलाउ होगा? तीन लाख में से सेवेंटी फाइव थाउजेंड भूल जाओ तो दो लाख पच्चीस हजार रुपए का लॉस का आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अच्छा यूएडी का क्या सीन है? यूएडी का कोई सीन नहीं है, यूएडी का पूरा का पूरा डिडक्शन मिलेगा, because section seventy eight one is not applicable for UAD. Book में भी लिखा है, अपने जाके चेक करना, सेक्शन सेवेंटी एट वन सिर्फ और सिर्फ लॉसेस के लिए एप्लीकेबल है यूएडी। यूएडी पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What would be the total income of the firm? देखो फर्म का टोटल इनकम बहुत सिंपल है, पहले फर्म का नेट प्रॉफिट ले लो, ले लिया जो ऊपर दिया है देखो पीएनएल के अंदर, उसमें इंटरेस्ट एड बैक कर दो, जो डिसअलाउ होगा, कितना इंटरेस्ट डिसअलाउ होता है? तीन लाख पंद्रह, ठीक है, तीन लाख पंद्रह वो एड बैक कर दो। फिर रेम्यूनरेशन जो पीएनएल में डेबिटेड है वो एड बैक कर दो, और जो अलाउड है वो माइनस कर दो, कितना अलाउड है? सिक्स लाख नाइनटी सिक्स। उसके बाद ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस माइनस कर दो, जो अभी अभी अपन ने निकाला दो लाख पच्चीस हजार, और यूएडी तो पूरा का पूरा मिल जाएगा। ये सब करने के बाद आपको आंसर छह लाख चार हजार आ जाएगा, और वही आपका छह लाख चार हजार आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन है यहाँ पर कि यहां पर एलपीजी करके जो फर्म है, मतलब उसने अपनी लैंड बेचा, कितने में बेचा? पच्चीस लाख में। उस लैंड की फेयर मार्केट वैल्यू कितनी है? तीस लाख। फेयर मार्केट वैल्यू से कोई लेना देना नहीं। स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी है? अट्ठाईस लाख। अब क्या सेल वैल्यू और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू में एक सौ दस परसेंट से ज्यादा का फर्क है? हाँ फर्क है, है क्योंकि पच्चीस लाख और उसका एक सौ दस परसेंट से ज्यादा फर्क है कि साढ़े सत्ताईस लाख होना चाहिए था, आपने बेचा अट्ठाईस लाख में, तो आपका full value of consideration stamp duty value हो जाएगा। Compare with cost of acquisition, वो लैंड जब आपको मिली थी तब उसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितना था, वो आपका कॉस्ट हो जाएगा, तो वो आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स हो जाएगा आठ लाख रुपए का, उस पर आपको टैक्स भरना, it is as simple as that. Check कर लो। तो ये अच्छा क्वेश्चन था, स्पेशली क्वेश्चन नंबर वन वो अच्छा था, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है ये बहुत सारे प्रोविजन का मिक्सचर है, अलग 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 अलग, one one five B double A, one one five B A B, one one five B B F, transfer pricing, ninety four B, पता नहीं और कितने प्रोविजन है, ठीक है। तो यहां पर दो कंपनी है, एक है एक्स लिमिटेड और एक है वाई I N C, ठीक है। अब एक्स लिमिटेड जो है वो मैन्युफैक्चरिंग भी करती है, लेकिन उनका जो मेन बिजनेस है ना, इंसिडेंटल बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, उनका इंसिडेंटल बिजनेस एफएनओ है, स्टॉक मार्केट के अंदर, शेयर्स वेयर्स में, एफएनओ मार्केट के अंदर ट्रेड करते हैं, ठीक है। अब अपने को यहाँ पर एक एक करके यहाँ पर अपने को एक एक क्वेश्चन के आंसर देना है। What would be the amount of disallowance, if any, of interest paid by X to Y in computation of total income of X for AY 23-24? तो यहां पर सबसे पहले 94 बी एप्लीकेबल हो जाएगा। क्यों सर? X और Y दोनों क्या एसोसिएटेड एंटरप्राइज है? यस, X और Y दोनों एसोसिएटेड एंटरप्राइज है। <clears throat> सर कहां लिखा है ये दोनों एसोसिएटेड एंटरप्राइज है? ये क्वेश्चन में कहीं तो लिखा है, देखो एक सेकंड, हाँ यहां लिखा है, देखो एक कंपनी दूसरे में 30% शेयर होल्ड कर रही है, तो दोनों हो गए एसोसिएट एंटरप्राइज। अब यहां पर आपको सीधा सीधा 94 बी अप्लाई करना है। 94 बी में कितना इंटरेस्ट डिसअलाउ होता है? 1 और 2 whichever is lower, interest paid in excess of 30% of EBITDA. अब एबिटा कितना है इसका? इसका एबिटा कितना है वो यहां पर दिया है, देखो 6 करोड़ रुपए है, एबिटा 6 करोड़ है। इंटरेस्ट कितना आएगा? पा-, 50 करोड़ का 6%, 50 करोड़ का 6% कितना होता है? 3 करोड़ रुपया। तो नॉर्मल कैलकुलेशन है। इंटरेस्ट पेड कितना है? 3 crore minus 30% of EBITDA, 30% of EBITDA मतलब 30% ऑफ 6 करोड़ कितना आएगा? 1.8 करोड़। तो यहां पर आंसर आ जाएगा 1.2 crore. Compare with interest paid to associate enterprise, associate enterprise को कितना इंटरेस्ट पे कर रहे हो आप? 3 करोड़। तो दोनों में से लोअर कितना है? 1.2 करोड़, 1.2 करोड़ डिसअलाउ हो जाएगा। तो बहुत ही मामूली सा और चिंदी सा क्वेश्चन है, देख लो 1.2 करोड़ आपका डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर बोला है at what rate of tax will income of X from manufacturing business, dividend and FNO tax trading be taxed? तो मैन्युफैक्चरिंग इनकम, डिविडेंड इनकम और एफएनओ ट्रेडिंग उसका क्या रेट पे टैक्स होगा? अज्यूमिंग that उसको 115 बी डबल ए या बी ए बी में से कोई एक चीज, एक चीज उसको लेना है। देखो इसके लिए 115 बी ए बी नहीं एप्लीकेबल होगा। क्यों? क्योंकि 115 बी ए बी किसके लिए एप्लीकेबल होता है? जिसका मेन बिजनेस क्या होना चाहिए पता है? मेन बिजनेस, और कोई बिजनेस नहीं करना चाहिए उसको, उसको मेन बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग का करना चाहिए। ये तो इसका मेन बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग का है नहीं, ये 115 बी ए बी नहीं ले सकता है। हाँ ये क्या ले सकता है? ये 115 बी डबल ए ले सकता है। और 115 बी डबल ए में पूरी की पूरी इनकम, जो भी जनरल इनकम है, स्पेशल इनकम की बात नहीं कर रहा हूं, जो भी जनरल इनकम है वो 22% पे टैक्स होती है, इसलिए यहां पर पूरी इनकम 22% पे टैक्स होगी, प्लस सरचार्ज एंड सेस भी लगता है, लेकिन यहां पर उन्होंने सरचार्ज और सेस इग्नोर करने बोला है, इसलिए मैं इग्नोर कर दूंगा, नहीं तो 10% सरचार्ज और 4% सेस लगता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ बढ़ते हैं। Which of the statement is correct as regard the taxability of royalty income in the hands of X? देखो X ने यहां पर क्या किया पता है? X ने एक पेटेंट रजिस्टर किया है इंडिया में और उसका 90% खर्चा भी इंडिया में ही किया है, तो उसका 90%, अगर आप कोई पेटेंट रजिस्टर करके, अगर आप रेजिडेंट हो, एक्स रेजिडेंट है, और अगर आप कोई पेटेंट रजिस्टर करके 75% खर्चा अगर इंडिया में करते हो ना, तो वो पेटेंट के ऊपर आपको जो भी रॉयल्टी इनकम आएगी उसके लिए गवर्नमेंट ने एक स्पेशल सेक्शन बनाया 115 बीबीएफ, जाकर पढ़ना, मैट के अंदर मैंने पढ़ाया था। 115 बीबीएफ के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ 10% पे टैक्स लगेगा, यहां पर चेक कर लेना। हाँ, लेकिन फिर आपको उसके अंदर 5 करोड़ पे रेवेन्यू पे 10% लगता है, खर्चों का डिडक्शन नहीं मिलता है, तो यहां पर आपको खर्चों का डिडक्शन नहीं मिलेगा। जो आपने यहां पर खर्चा किया है 42 लाख रुपए का, 42 लाख का, उसका डिडक्शन आप नहीं मांग सकते हो, नहीं मांग सकते हो, नहीं मांग सकते हो, ठीक है। 115 बीबीएफ के अंदर फ्लैट 10% ऑन द रेवेन्यू, और ये ऑप्शनल है, लेना है तो लो, नहीं लेना है मतलब वो सब चीज हमने पढ़ी थी क्लास के अंदर। लास्ट बट नॉट लीस्ट, अगर वो 115 बी डबल ए या बी ए बी ले लेता है तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? लास्ट वाला स्टेटमेंट सही है। अगर वो 115 बी डबल ए या बी ए बी ले लेता है, जो बी ए बी तो ले नहीं सकता है, 115 बी डबल ए ले सकता है, तो उसको 80 जे जे डबल ए तो मिल जाएगा, एम्प्लॉयमेंट वाला वो मिल जाएगा, लेकिन एडिशनल डेप्रिसिएशन का डिडक्शन नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो चेक कर लो, थोड़ा सा अनऑर्थोडॉक्स टाइप का क्वेश्चन था ये, थोड़ा डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन था जिसमें मल्टीपल प्रोविजंस एक साथ आ गए, ठीक है। चेक कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 पढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन 16.1, in the context of the provision of 115 JB, state which of the following statement is correct. अपने को ये बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। अब देखो इस क्वेश्चन के अंदर इन्होंने क्या पूछा है पता है, यहां पर एक फॉरेन कंपनी है डीईएफ, और इस फॉरेन कंपनी का इंडिया में ब्रांच भी है, मतलब एक ऑफिस है, तो ये माना जा सकता है as what, as a permanent establishment. और इंडिया का उस कंट्री के साथ, जिस कंपनी, जिस कंट्री में ये फॉरेन कंपनी लोकेटेड है, उस कंट्री के साथ इंडिया का डीटी डबल है। अब सुनो इस क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा है कि एक फॉरेन कंपनी को कब मैट नहीं लगता है। अब वो उसके लिए एक प्रोविजन है 115 जेबी में, एक्सप्लेनेशन 4 टू सेक्शन 115 जेबी, जिसमें बोला गया है कि अगर फॉरेन कंपनी जिस देश की है उसके साथ हमारा डीटी डबल ए है और उस कंपनी का इंडिया में कोई भी परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है तो उसको मैट नहीं लगेगा, ठीक है। ये कब नहीं लगेगा? जब उस फॉरेन कंपनी का जिसके साथ हमारा डीटी डबल ए है और उसका इंडिया में कोई परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है तो मैट नहीं लगेगा। लेकिन इस केस में इसको मैट लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि अपना उस देश के साथ डीटी डबल ए है और वो जिस कंट्री की है उस कंपनी का इंडिया के अंदर परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट है, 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 तो उसको मैट लग जाएगा। अगर परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं होता तो मैट नहीं लगता, लेकिन उसका तो परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट है इंडिया में तो उसको मैट लग जाएगा। ये है क्वेश्चन नंबर 16.1 का आंसर। तो ठीक है, ये मामूली सा क्वेश्चन है। Question number 2, what is the rate at which the fee for technical services received by DEF is chargeable to tax in India? अब देखो एफटीएस के ऊपर कितना टैक्स लगता है। एफटीएस के ऊपर देखो, अगर एफटीएस एक फॉरेन कंपनी या नॉन रेसिडेंट किसी इंडियन कंसर्न को प्रोवाइड करता है, ठीक है, और उसका सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ अग्रीमेंट है, अग्रीमेंट अप्रूव्ड है, एक्सेट्रा, ये सारी चीज है, तो उसको टैक्स लगता है 10% as per the income tax act 1961 115A, 115A के हिसाब से 10% या D T double A whichever is lower, ठीक है। अब यहां पर 115A के हिसाब से 10% है, डी टी डबल ए के हिसाब से भी 10% है, तो कौन सा वाला 10% लेने का जल्दी बोलो, अपन ने क्लास में भी देखा है। 115A वाला नहीं लेने का, डी टी डबल ए वाला लेने का। काहे को? क्योंकि डी टी डबल ए वाले 10% पे सरचार्ज और सेस नहीं लगेगा, लेकिन 115A वाले पे सरचार्ज और सेस भी लग सकता है, सेस तो लगेगा ही, सरचार्ज भी लग सकता है, तो ये वाला ज्यादा बेनिफिशियल है। तो 75 लाख पे डायरेक्टली 10% मार दो, जो डी टी डबल ए वाला रेट है वो आपका टैक्स रेट हो जाएगा, ठीक है। Question number 3, in respect of the shares of Bottle Private Limited, state which of the statement is correct. अब यहां पूछा है कि भाई वो कैपिटल गेन्स कितना लगेगा, ठीक है। तो इधर देखो जरा, उसने कुछ शेयर्स खरीदा था, कभी खरीदा था 2004 में खरीदा था। 2004 में शेयर्स खरीदने के बाद उसने किसके शेयर्स खरीदा, एक प्राइवेट लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड मतलब एक क्लोजली हेल्ड कंपनी के शेयर्स। अगर एक नॉन रेसिडेंट या foreign company closely held company के शेयर्स खरीदती है, ठीक है, और वो उसको बेचती है, और अगर वो लॉन्ग टर्म है, ये लॉन्ग टर्म है क्योंकि 2004 में खरीदा था क्लोजली हेल्ड कंपनी के शेयर, 2022 में बेच रहा है, तो उसके ऊपर आपको टैक्स लगता है 10%। ये सेक्शन 112 के अंदर सबसे एंड में लिखा है, देखो अपने चार्ट के अंदर, नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी किसी क्लोजली हेल्ड कंपनी के शेयर्स खरीदती है और बेचती है और वो लॉन्ग टर्म है, तो उस पर 10% टैक्स लगेगा without the benefit of indexation. बिना इंडेक्सेशन बेनिफिट के आपको यहां पर 10% टैक्स लग जाएगा, चेक कर लो, 10% without the benefit of indexation. Indexation benefit आपको यहां नहीं मिलने वाला है। ये किसका, इसका रीजनिंग क्या है, इसका रीजनिंग है सेक्शन 112, वहां जाकर आप चेक कर लेना, ठीक है। Next, which of the following statement is correct assuming that the rates specified in DTAA are the same as provided under the act. अभी याद करना, फॉरेन कंपनी के लिए ना गवर्नमेंट ने बोला है कि उनकी डिविडेंड इनकम पे, उनकी रॉयल्टी इनकम पे, उनकी एफटीएस इनकम पे और उनकी capital gain on securities income पे हम मैट नहीं लगाएंगे। लेकिन कब नहीं लगाएंगे, याद करो, मैट नहीं लगाएंगे, कब नहीं लगाएंगे, if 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 अगर उनका normal tax rate, normal tax rate, normal tax rate is less than what, the MAT rate. MAT का रेट कितना है, 15%। अगर उनका नॉर्मल टैक्स रेट मैट के रेट से कम है तो हम उनके ऊपर क्या नहीं लगाएंगे, हम मैट नहीं लगाएंगे उनके ऊपर। तो यहां पर देखना जरा, इन इस कंपनी का, इस कंपनी का जो टेक्निकल सर्विस है उस पर कितना टैक्स लग रहा है, उस पर 10% टैक्स लग रहा है। इस कंपनी का जो कैपिटल गेन ऑन सिक्योरिटी है उस पर कितना टैक्स लग रहा है, उस पर भी 10% टैक्स लग रहा है। क्या ये दोनों के दोनों रेट 15% से कम है? हाँ, 15% से कम है, तो ये दोनों के दोनों बुक प्रॉफिट से लेस हो जाएंगे, इन दोनों के ऊपर मैट नहीं लगेगा, चेक कर लेना, ठीक है। तो ये है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, जो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। फिर से यहां पर लंबा चौड़ा भाषण दिया उन्होंने। सबसे पहला हम लोग ये देखते हैं, पहला क्वेश्चन 17.1, is Wellness Private Limited required to get its books of accounts audited under 44 AB? अब वेलनेस जो है वो एक बिजनेस कर रहा है, बिजनेस वालों के लिए ऑडिट कब एप्लीकेबल है? जब उनका टर्नओवर 1 करोड़ क्रॉस होता है तो ऑडिट एप्लीकेबल। लेकिन कुछ लोगों के लिए 10 करोड़ की लिमिट भी है, गवर्नमेंट ने बना के रखी है। 10 करोड़ की लिमिट किसके लिए बनाई है? जिनका 95% ऑनलाइन पेमेंट होना चाहिए और 95% ऑनलाइन रिसीट होना चाहिए।
फाइव परसेंट से ज्यादा कैश पेमेंट और फाइव परसेंट से ज्यादा कैश रिसीट अलाउड नहीं है। अब वेलनेस को देखो, क्या ये दस करोड़ वाला बेनिफिट मिलेगा? नहीं मिलेगा। वेलनेस का जो रिसीट है ना वो फाइव परसेंट ऑफ कैश है, वो बराबर है। देखो मैं आपको बताता हूँ, वेलनेस का टोटल टर्नओवर कितना है, देखो वन पॉइंट वन करोड़ है, उसमें से उसने कैश में सिर्फ साढ़े पांच लाख रुपया लिया है। तो अभी अगर आप वन पॉइंट वन करोड़ का साढ़े पांच लाख रुपए का वन पॉइंट वन करोड़ डिवाइड करोगे तो एग्जैक्ट फाइव परसेंट आता है। तो यहां पर तो वेलनेस बच गया, रिसीट के मामले में बच गया, लेकिन पेमेंट के मामले में वेलनेस फंस गया। पे-, पेमेंट के मामले में वेलनेस ने ये कैश में कर दिया, ये कैश में कर दिया, ये कैश में कर दिया। तो वेलनेस का टोटल कैश पेमेंट सात लाख रुपए और टोटल पेमेंट उसका sixty five lakh eighty four thousand five hundred है। जब इसको डिवाइड करोगे तो अप्रोक्सीमेटली दस परसेंट के हिसाब से उसका कैश पेमेंट हो जाता है। तो यहां पर वो फंस गया। तो उसके लिए जो ऑडिट का लिमिट है वो दस करोड़ नहीं हो सकता है। दस करोड़ सिर्फ किसके लिए? जिनका कैश पेमेंट और कैश रिसीट दोनों पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। वेलनेस का कैश रिसीट तो बच गया लेकिन कैश पेमेंट पांच परसेंट से ज्यादा हो गया, तो वेलनेस फंस गया। अब वेलनेस के लिए टर्नओवर का लिमिट है एक करोड़, तो वेलनेस को ऑडिट करवाना पड़ेगा क्योंकि उसका टर्नओवर एक करोड़ क्रॉस होता है, और वेलनेस को इसलिए ऑडिट करवाना पड़ेगा क्योंकि बेचारे का कैश पेमेंट एक्सीड हो जाता है पांच परसेंट। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? वेलनेस को ऑडिट करवाने का कारण क्या है? वेलनेस का ऑडिट करवाने का कारण यह है क्योंकि उसका टर्नओवर एक करोड़ क्रॉस होता है और उसका, उसका जो कैश पेमेंट है वो पांच परसेंट से ज्यादा हो जाता है। इसके लिए वेलनेस को ऑडिट करवाना यहां पर मैंडेटरी हो जाएगा। ठीक है, तो ये है आपके पहले वाले क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, अब अगले वाले क्वेश्चन का आंसर पता लगाते हैं। What is the amount to be disallowed for non deduction of tax? TDS नहीं काटने के लिए कितना डिसअलाउंस होगा? तो पता लगाते हैं हम लोग कितना डिसअलाउंस होगा। देखो अब आपको किसके इस पे टीडीएस काटना चाहिए था? इस पे आपको टीडीएस काटना चाहिए था, जो ट्वेंटी स्पेशलिस्ट को जो रेम्यूनरेशन दी है उस पे वन नाइंटी फोर जे में टीडीएस काटना चाहिए था। ट्वेंटी स्पेशलिस्ट को आप पैंतीस लाख रुपए का रेम्यूनरेशन दे रहे हो, वन नाइंटी फोर जे में टीडीएस क्यों नहीं काट रहे हो? और यहाँ पे जो पांच एम्प्लॉइज को आप सैलरी दे रहे हो, हर एक की टोटल इनकम पांच लाख रुपए से ज्यादा है, उस पे आपको सैलरी के हिसाब से वन नाइंटी टू पे टीडीएस काटना चाहिए था। तो आपको इन दोनों अमाउंट के ऊपर टीडीएस काटना चाहिए था, आपने नहीं काटा। ठीक है, बाकी सब केसेस में आपको टीडीएस काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि बाकी सब केसेस में अमाउंट्स बहुत कम है। यहां पर देखो ना, आठ हजार रुपया, यहाँ पे पंद्रह हजार रुपया, तो वेजेस वेजेस पंद्रह हजार की वेजेस पे थोड़ी टीडीएस कटता है, लेकिन पहले दो अमाउंट पे आपको काटना चाहिए था। तो पचपन लाख पे आपने टीडीएस नहीं काटा, तो आपका कितना डिसअलाउंस हो जाता है बताओ? थर्टी परसेंट डिसअलाउ हो जाता है। तो पचपन लाख का थर्टी परसेंट अगर आप ले लोगे तो आपको आंसर आ जाएगा sixteen lakh fifty thousand rupees. Check कर लो। ठीक है, अब तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the amount of depreciation allowable under thirty two one for the previous year twenty two twenty three on computer? Computer पे डेप्रिसिएशन कितना आ जाएगा? देखो आप बोलोगे इतना आसान है सर, इसमें क्या है, इसमें कुछ भी नहीं है सर। कंप्यूटर हमने परचेस किया कभी पंद्रह मई में परचेस किया और अक्टूबर से हमने पुट टू यूज किया पंद्रह अक्टूबर से, और अकाउंट पे ही चेक से खरीदा है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो साढ़े तीन लाख पे सर हम लोग फोर्टी परसेंट नहीं ट्वेंटी परसेंट डेप्रिसिएशन ले लेते हैं, गलत हो जाएगा। साढ़े तीन लाख पे अगर आपको लेना तो ट्वेंटी परसेंट ही है क्योंकि less than one eighty days use कर रहे हो आप, पंद्रह अक्टूबर से यूज कर रहे हो तो लेस देन वन एटी डेज आएगा। आपको लेना तो फोर्टी परसेंट क्या नहीं, बदले ट्वेंटी परसेंट ही लेना है। लेकिन एक और पॉइंट नीचे दिया है वो भूलना नहीं आपको। पंद्रह अप्रैल से आपने लोन लिया है, देखो यहां पर 15 अप्रैल से इस कंप्यूटर के लिए आपने लोन लिया है और इस कंप्यूटर के ऊपर आपने इंटरेस्ट पे किया है, तो मुझे बताओ 15 अप्रैल से लेकर जो 15 अक्टूबर का इंटरेस्ट है वो आपको कैपिटलाइज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? क्योंकि वो तो पुट टू यूज करने के पहले का इंटरेस्ट है, तो वो कैपिटलाइज करे बगैर अगर आप डेप्रिसिएशन निकालोगे तो गलत हो जाएगा। तो 6 महीने का इंटरेस्ट आपको कैपिटलाइज करना पड़ेगा। तो देखो मैंने यहां पर क्या किया हूं, 3.5 लाख रुपए का तो आपका असेट है, प्लस इंटरेस्ट कितना कैपिटलाइज होगा, 34,500 आपका इंटरेस्ट है फिफ्टींथ अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च। फिफ्टींथ अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च कितने महीने होते हैं? साढ़े ग्यारह महीने। फिफ्टींथ अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च कितने महीने होते हैं? 11 महीने और, और, और 11 महीने और 15 दिन, that is साढ़े ग्यारह महीने होते हैं। तो साढ़े ग्यारह महीने में से 6 महीने का इंटरेस्ट कैपिटलाइज हो जाएगा। फिफ्टींथ अप्रैल से फिफ्टींथ अक्टूबर का interest capitalise, so multiplied by 6 divided by 11.5, ये इंटरेस्ट कैपिटलाइज हो जाएगा। तो इसका आंसर आएगा 18,000 रुपए। आप चेक कर लेना। तो 18,000 रुपए आप इसमें ऐड कर दो और ये 20% उसका डेप्रिसिएशन ले लो, तब जाकर आपको 73,600 आएगा। अच्छा, बचे हुए पीरियड का इंटरेस्ट क्या होगा? 15 अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च जो साढ़े पांच महीने वो इंटरेस्ट आपका रेवेन्यू जाएगा पीएनएल के अंदर, आप 3613 में क्लेम कर सकते हो। ये गड़बड़ नहीं करना, ये गड़बड़ करोगे तो पूरा का पूरा आंसर बदल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर ये भूलना मत कि कॉस्ट ऑफ कंप्यूटर में आपको इंटरेस्ट भी 6 महीने का ऐड करना है और साढ़े पांच महीने का इंटरेस्ट पीएनएल में चला जाएगा। अगला question, what is the total income of wellness for previous year 22, 23, 24। अब देखो टोटल इनकम वही है जो आपने पहले किया है, ग्रॉस रिसीट उसकी 1 करोड़ 10 लाख है। अब धड़ाधड़ धड़ाधड़ सारे खर्चे निकालते रहो। सबसे पहले कौन कौन सा खर्चा उसको डिडक्शन मिलेगा देखते हैं। क्या इसका डिडक्शन मिलेगा? हाँ मिलेगा। उसमें 30% डिसअलाउ करना है वो बाद में करते हैं। क्या इसका डिडक्शन मिलेगा? हाँ इसका भी मिलेगा, उसका भी 30% डिसअलाउ करना है वो बाद में करते हैं। क्या इसका डिडक्शन मिलेगा? इसका डिडक्शन नहीं मिलेगा, ये 48.3 में डिसअलाउ हो जाएगा, क्योंकि आप 15,000 रुपया एक बंदे को दे रहे हो तो वो डिसअलाउ हो जाएगा, क्योंकि आप 10,000 रुपए के ऊपर कैश में नहीं दे सकते हो, वो डिसअलाउ हो जाएगा। इसका तो आपने ऑलरेडी डेप्रिसिएशन ले लिया है, इसका भी आपने डेप्रिसिएशन ले लिया है, लेकिन इसका जो 16,500 रुपया रेवेन्यू इंटरेस्ट है वो आपको डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर मैंने रेवेन्यू का डिडक्शन ले लिया, फिर मैंने डेप्रिसिएशन का डिडक्शन ले लिया, ठीक है, डेप्रिसिएशन का भी तो डिडक्शन लेना है मुझे, और फिर मैंने जो डिसअलाउंस करना है वो कर दिया। तो मैंने क्या किया, मैंने यहां पर पहले पूरा डिडक्शन ले लिया, फिर नीचे अलग से 16,50,000 डिसअलाउ कर दिया, जो मैंने टीडीएस काटना था मैंने नहीं काटा। उसके बाद मैंने डेप्रिसिएशन का डिडक्शन ले लिया, उसके बाद वेजेस वाला मुझे नहीं मिलेगा, वो 48.3 में डिसअलाउ हो जाएगा, 10,000 के ऊपर कैश दे रहे हो आप। इंटरेस्ट का जो यहां पर रेवेन्यू खर्चा है ना वो मुझे मिलेगा ना यहां पर, वो भूलना मत, वो भूलोगे तो आंसर नहीं आएगा। ये सब करने के बाद जो आपका आंसर आएगा वो 69,89,900 आएगा, ये आपका करेक्ट आंसर है। और आखिर में यहां पर क्वेश्चन पूछा है, क्या कैश में पैसा लेने पर कोई पेनाल्टी लगती है? हां लगती है ना, 269 एसटी का वायलेशन है ये, 2 लाख या उससे ज्यादा आप कैश में नहीं ले सकते हो, अगर लोगे तो आपको पेनाल्टी लग जाएगी। तो देखो इसने 5.5 लाख रुपए कैश में लिया है, ठीक है, एक इनवॉइस है, एक इनवॉइस के बदले में 4 बार पेमेंट लोगे तो भी लगता है। एक इनवॉइस, इनवॉइस एक दिन का है ना, इनवॉइस अगर एक दिन का है और अगर उसको आप चार, चार, चार बार में तोड़ के लोगे तो भी लगेगी पेनाल्टी, लगती है। Same, same transaction in a day, same transaction in a day, फिर उसको अगर 4 दिन में तोड़ के भी पैसा लोगे तो भी 269 एसटी लग जाएगा, 271 डीए में जितना भी कैश में पैसा ले रहे हो उतनी पेनाल्टी लग जाएगी, चेक कर लो। तो 5.5 लाख रुपए की आपको यहां पर पेनाल्टी लगने वाली है, चेक कर लो।
तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन जो है वो आपका टैक्सेशन ऑफ ट्रस्ट के ऊपर बनाया है, सबका सबसे प्रिय चैप्टर, ठीक है, जो सबसे ज्यादा दिमाग खराब कर देता है हमारा, ठीक है। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। What is the quantum of donation taxable at the rate of 30% under section 115 BBC? 115 BBC में कितना डोनेशन आपका टैक्सेबल होगा? देखो 115 बीबीसी में कितना डोनेशन टैक्सेबल होता है, जो भी डोनेशन आपको मिलता है उसमें से आपको एक एग्जेम्पशन मिलता है, 5% ऑफ टोटल डोनेशन और 1 lakh rupees whichever is higher, उतना आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब अगर आप क्वेश्चन में देखोगे तो आपका जो एनोनिमस डोनेशन है वो क्वेश्चन के अंदर लिखा गया है 12 लाख रुपए का आपका एनोनिमस डोनेशन है, ठीक है। अब उसमें से आपको 5% ऑफ टोटल डोनेशन का डिडक्शन मिलेगा या 1 lakh rupees whichever is higher. अब आपका टोटल डोनेशन कितना है वो चेक करना पड़ेगा। देखो 60 लाख रुपीस का आपको यहाँ पर वॉलंटरी डोनेशन मिला है, 12 लाख रुपए का आपको यहाँ पर एनोनिमस डोनेशन मिला है और 25 लाख रुपए का आपको यहाँ पर कॉर्पस डोनेशन मिला है। तो तीन डोनेशन है यहाँ पर, तीनों का टोटल मारो, 60 लाख वॉलंटरी, 25 लाख कॉर्पस और 12 लाख आपका एनोनिमस डोनेशन। तो टोटल 97 लाख का 5% ले लो आप, तो आपको 485 आएगा, which ever is higher है 1 लाख और फोर, फोर, 485, तो ये आपको 485 माइनस कर दो, सेवन लाख फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। और ये कितने पे टैक्स लगता है जल्दी बताओ, 115 बीबीसी में 31.2% प्लस सरचार्ज भी लग सकता है अगर आपकी इनकम ज्यादा होगी तो, ठीक है। Now next next next, can the amount donated to poor aid be allowed as application? Question number 18.2, आपने जो पुअर एड को डोनेशन दिया है क्या उसका एप्लीकेशन माना जा सकता है, और अगर माना जाएगा तो कितना माना जाएगा, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं पुअर एड को अपन ने दो डोनेशन दिया है, एक तो करंट ईयर की इनकम में से दिया है और एक पास्ट ईयर की इनकम में से दिया है। जो पास्ट ईयर की इनकम में से दोगे ना उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, जो करंट ईयर की इनकम में से दोगे ना वो मिलेगा। लेकिन उसमें भी अगर आप कॉर्पस डोनेशन देते हो ना तो कॉर्पस डोनेशन का डिडक्शन गवर्नमेंट नहीं देती है, याद करो सिर्फ वॉलंटरी डोनेशन का डिडक्शन देती है। तो सबसे पहले जो पास्ट ईयर का 4 लाख दिया है वो नहीं मिलेगा। करंट ईयर के 5 लाख में से सिर्फ 2 लाख रुपए आपको नहीं मिलेगा क्योंकि वो कॉर्पस डोनेशन है, सिर्फ 3 लाख रुपए का डिडक्शन मिलेगा। तो इसलिए यहां पर आपका आंसर है 3 लाख रुपया will be allowed as application, application, application. Okay, अब ये सारा डेटा आपको आगे जाकर काम आएगा, ये देखना आप सब आगे के क्वेश्चंस में काम आने वाला है। अगला question, can the corpus donation received by EduAid be claimed as exempt, if so how much? अब सुनो, कॉर्पस डोनेशन गवर्नमेंट कब एग्जेम्प्ट करती है बताओ? टोटल 25 लाख रुपए का उसको कॉर्पस डोनेशन मिला है। कॉर्पस डोनेशन कब एग्जेम्प्ट करती है? तब एग्जेम्प्ट करती है जब आप उसको सही समय पे 11.5 वाले मोड में डाल दोगे। तो अब इसको टोटल 25 लाख रुपए का कॉर्पस डोनेशन मिला है, उसमें से इसने पहले 12 लाख रुपया पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक में डाला, क्या ये 11.5 में मेंशन्ड है? हाँ मेंशन्ड है। उसके बाद उसने 8 लाख रुपया पब्लिक सेक्टर कंपनी के शेयर्स में डाला, क्या ये 11.5 में मेंशन्ड है? 11.5 में मेंशन्ड है पब्लिक सेक्टर कंपनी के शेयर्स। तो ये 12 लाख रुपया और 8 लाख रुपया 25 लाख रुपए में से एग्जेम्प्ट हो जाएगा, 5 लाख टैक्सेबल हो जाएगा। तो यहां पर आपको इसलिए 20 लाख रुपए का एग्जेम्पशन मिल जाएगा, चेक कर लो, 20 लाख रुपीज आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, 12 लाख और 8 लाख क्योंकि आपने इन्वेस्ट कर दिया 11.5 में, आपको एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है।
Next, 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 what is the quantum of the amount spent on construction which is can, which can be treated as application in the hands of EduAid in previous year 22-23। अब सुनो जरा, यहां पर EduAid ने ना कंस्ट्रक्शन के ऊपर 72 लाख रुपीस खर्चा किया है, लेकिन अब उसमें से उसको कितना अलाउ होगा, ठीक है। सुनो, सबसे पहले उसको 50 लाख रुपया नहीं अलाउ होगा। क्यों? क्योंकि वो तो लोन लेके किया है। लोन लेकर अगर खर्चा करोगे तो आपको नहीं मिलता है डिडक्शन। याद करो ये अमेंडमेंट आया था फाइनेंस एक्ट 2021 में कि लोन लेकर खर्चा करोगे तो डिडक्शन नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन जब लोन रीपे करोगे उस समय पे हम आपको डिडक्शन देंगे। दूसरा, 5 लाख रुपया उसमें से आपने खर्चा जो किया है वो तो कॉर्पस से निकाल के खर्चा किया है। वो कॉर्पस का पैसा अगर पोस्ट ऑफिस में इन्वेस्ट करके विड्रॉ करके खर्चा करोगे तो वो तो एग्जेम्प्ट इनकम विड्रॉ करके खर्चा कर रहे हो। एग्जेम्प्ट इनकम विड्रॉ करके खर्चा करोगे तो उसका डिडक्शन भी आपको नहीं मिलेगा, वो भी माइनस करो। हाँ, लेकिन जो आपने लोन रीपे किया है ना उसका आपको डिडक्शन मिल जाएगा। इसलिए टोटल 72 लाख का खर्चा किया, बराबर से देखो, उसमें से 50 लाख क्यों मना कर रहा हूं मैं, क्योंकि वो तो लोन लेके किया है, लेकिन उसमें से 10 लाख रुपए का लोन रीपे किया है तो वो डिडक्शन आपको मिल जाएगा, इसलिए मैंने बाद में उसको एड बैक कर दिया। 5 लाख रुपया क्यों मना कर रहा हूं, क्योंकि वो एग्जेम्प्ट इनकम से पैसा विड्रॉ करके खर्चा कर रहे हो, कॉर्पस का पैसा पोस्ट ऑफिस में डाला वो एग्जेम्प्ट है, वो पैसा विड्रॉ करके अगर एप्लीकेशन करोगे तो उसका आपको डिडक्शन नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, नहीं मिलता है। तो टोटल आपका आंसर आ जाएगा 27 लाख रुपीस, ठीक है। और आखिरी क्वेश्चन यहां पर जो है, what is the total amount which can be considered as application. Total application कितना होगा, देखो टोटल एप्लीकेशन कितना होगा ना वो मैं आपको बताता हूं। एक तो आपने लोन रीपे किया, उसका आपको डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने बुक्स खरीदा है, देखो ऊपर मैं आपको बताता हूं, एक आपने लोन रीपे किया कितना, ये 10 लाख रुपए का, वो मिलेगा। फिर आपने बुक्स खरीदा 1 लाख रुपए का, वो मिलेगा। फिर 10 लाख रुपए का कंप्यूटर परचेस किया, वो मिलेगा, ठीक है। ये तीन चीज हो गई, ये तीन चीज हो गई। अब रेवेन्यू खर्चा आपने टोटल 7 लाख का किया है, यहां देखो 7 लाख का रेवेन्यू खर्चा किया, लेकिन उसमें से 30,000 रुपया कैश में पे किया तो वो फोर्टी ए थ्री में डिसअलाउ हो जाएगा। ट्रस्ट के लिए भी एप्लीकेबल है, याद हो, याद करो मुटाटिस मुटांडिस, ट्रस्ट के लिए भी फोर्टी ए थ्री और फोर्टी ए वन एप्लीकेबल है, तो ये 30,000 रुपया डिसअलाउ हो जाएगा। और ये 80,000 रुपया जो आपने पे किया है प्रोफेशनल वर्क के लिए बिना टीडीएस काटे, उसमें से भी आपका 30% मना कर देंगे हम आपको, 30% वो भी डिसअलाउ हो जाएगा। तो ये 7 लाख में से पहले ये 30,000 मना करो और ये 30% इसका मना करो, तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आपको 646 अलाउ होगा, पूरा 7 लाख अलाउ नहीं होगा क्योंकि फोर्टी ए थ्री और 41 जो टीडीएस का डिसअलाउंस है वो होगा। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, six lakh forty six thousand rupees, ठीक है। उसके बाद 17 लाख रुपए का आपको यहां पर जो कंस्ट्रक्शन का खर-, खर्चा कर रहे हो वो मिलेगा। यहां पर 10 लाख मैं अलग से ऐड नहीं कर रहा हूं क्योंकि 10 लाख मैंने ऊपर ले लिया था, ठीक है। तो वहां पर मैंने 10, यहां पर टोटल 27 लाख था ना, 27 लाख में ये 10 लाख भी था, तो अगर आपको 27 लाख इकट्ठा लिखना है तो इकट्ठा भी लिख सकते हो, या 10 लाख और 17 लाख अलग लिखना है तो वो भी लिख सकते हो। और आखिर में जो आपने एड्यू एड को 3 लाख रुपए का डोनेशन दिया है उसका भी डिडक्शन मिलेगा। ये सब चीज का अगर आप टोटल मारोगे तो आपको आंसर आ जाएगा आपका 47.46, चेक कर लेना। So this is what this question is all about, ठीक है। तो गो थ्रू कर लो एक बार, फिर आगे बढ़ते हैं।
तो चलिए आगे बढ़ते towards the next question, that is question number 19। ये क्वेश्चन जो है वो आपके कैपिटल गेन्स के ऊपर डिपेंडेंट है। सेक्शन 45(2, जब आप अपने कैपिटल एसेट को कन्वर्ट करते हो स्टॉक इन ट्रेड में तो कब टैक्स लगता है? जब आप स्टॉक इन ट्रेड सेल करोगे तब लगेगा, और जब आप स्टॉक इन ट्रेड सेल करोगे तब आपको कैपिटल गेन टैक्स लगेगा। और स्टॉक इन ट्रेड सेल करने के 6 महीने के अंदर, स्टॉक इन ट्रेड सेल करने के 6 महीने के अंदर अगर आप 54 ईसी के बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करोगे तो उसका भी एग्जेम्पशन आपको 50 लाख रुपए तक मिलता है। अगर आप डेट ऑफ ट्रांसफर से स्टॉक इन ट्रेड सेल करने के 6 महीने के अंदर अगर आप बॉन्ड्स खरीद लोगे तो, ठीक है, ये भी याद रखना, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, what is the amount of capital gain chargeable to tax in the hands of Mallika for AY 23-24। तो AY 23-24 that is PY 22-23 में कितना कैपिटल गेन्स चार्ज होगा। तो सबसे पहले अपने को कैपिटल गेन्स निकालना पड़ेगा। कैपिटल गेन्स कैसे निकालते हैं? देखो सेल कंसिडरेशन की जगह पर आपको एफएमवी ले लेना है। तो लैंड की एफएमवी कितनी है? लैंड की FMV on the date of conversion है 300 लाख। तो सबसे पहले मैंने वो ले लिया, ठीक है। उसके बाद आपको लैंड का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेना है, क्योंकि आपने लैंड को कन्वर्ट कर दिया है स्टॉक इन ट्रेड में। पहले लैंड कैपिटल एसेट था, उसको स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर दिया। जब कन्वर्ट कर दिया तब एफएमवी कितना था? तब था एफएमवी 300 लाख, ठीक है। अब उसके ऊपर कॉस्ट कितना था? 50 लाख रुपए में आपने लैंड खरीदा था, कभी खरीदा था 2008 में, तो आप उसको इंडेक्स करो 50 लाख इंटू कब कन्वर्ट किया, 21-22 में, 21-22 का इंडेक्सेशन ले लो, 21-22 में कन्वर्ट किया अक्टूबर 2021 में, तो 21-22 का इंडेक्सेशन लो, डिनोमिनेटर में आप 2008-2009 का इंडेक्सेशन ले लो, ये आपका टोटल कैपिटल गेन्स है, ठीक है। अब ये कब चार्ज होगा? जब भी आप ये लैंड बेचोगे तब चार्ज होगा। अब इस लैंड को आपने ऐसे ही नहीं बेचा, इस लैंड के ऊपर आपने 20 अपार्टमेंट बनाए इक्वल साइज के, इक्वल डायमेंशन, इक्वल क्वालिटी, मतलब 20 इक्वल घर बनाए, ठीक है। अब उसमें से आपने 14 घर बेच दिया 2023 में, 22-23 में, ठीक है। तो 20 में से अगर 14 घर आपने बेच दिया तो इसमें से प्रोपोर्शनेट 14 डिवाइड बाय 20 का कैपिटल गेन्स अब आपको चार्ज हो जाएगा, बराबर, क्योंकि 1,84,000 जो, जो कैपिटल गेन्स आया है यहाँ पर आपको, ये तो पूरे 20 फ्लैट के लिए आया है, ठीक है। उसमें से आपने 14 फ्लैट 2022-23 में बेच दिया तो 14 फ्लैट का कैपिटल गेन्स का आपको आज टैक्स लग जाएगा। तो ये हो गया one crore eighty four lakh thirty thousand, ये टोटल 20 फ्लैट्स का कैपिटल गेन्स है। उसमें से 14 फ्लैट आपने बेच दिया तो मल्टीप्लाई बाय 14 डिवाइड बाय 20, ठीक है, तो आपको आंसर आता है one crore twenty nine lakh one thousand four hundred fifty nine. अब आपने डेट ऑफ ट्रांसफर से 6 महीने के अंदर देखो आपने आरईसीएल और एनएचएआई के बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर दिया है। आपने ट्रांसफर कभी किया? जनवरी 23 और फरवरी 23, तो मार्च में आपने 20 लाख के बॉन्ड्स खरीदे और फिर आपने जून में भी देखो 20 लाख के बॉन्ड्स खरीदे। तो जनवरी फरवरी से मार्च और जून क्या 6 महीने के अंदर आता है। हाँ, ये जो 10 लाख के बॉन्ड आपने सितंबर में खरीदे उसका एग्जेम्पशन आपको अभी नहीं मिलेगा क्योंकि ये 6 महीने के बाद खरीदा है। ये 20 लाख और ये 20 लाख जो मार्च और जून में खरीदा है वो जनवरी और फरवरी से 6 महीने के अंदर आता है, तो वो 40 लाख का एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगा। वो 40 लाख एग्जेम्पशन ले लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 89 लाख 1460, ठीक है। तो ये है आपका पहला क्वेश्चन।
दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the amount of, अब दूसरे क्वेश्चन में पीजीबीपी पूछा है। पीजीबीपी देखो, पीजीबीपी कैसे निकालोगे आप, पहले कितने में बेचा, 14 फ्लैट कितने में बेचा, 40 लाख रुपए में एक, तो ये आपका हो जाएगा सेल कंसिडरेशन, ठीक है। उसके बाद लैंड की एफएमवी लेनी पड़ेगी आपको, क्योंकि अब जब पीजीबीपी आप निकालोगे तो लैंड की एफएमवी भी लेनी पड़ेगी और कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लेना पड़ेगा। लैंड की एफएमवी क्या ले लोगे आप, 300 लाख टोटल एफएमवी है, उसमें से कितने फ्लैट बेचे, 14 फ्लैट, तो 14 डिवाइड बाय 20, तो ये 14 फ्लैट की प्रोपोर्शनेट एफएमवी मिल गई 210 लाख रुपए, बराबर। अब कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन तो क्वेश्चन में ही दिया है, एक फ्लैट को बनाने का 15 लाख रुपए का कंस्ट्रक्शन देखो ऊपर इंटू 14 फ्लैट, ये आपका कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन हो गया, तो ये हो गया आपका 140 लाख रुपए का क्या हो गया, पीजीबीपी इनकम, ठीक है। Is it clear? तो पीजीबीपी के अंदर दो चीज आएगी, एक तो लैंड भी तो बेच रहे हो ना आप, तो उसका एफएमवी लेना पड़ेगा। लैंड का एफएमवी क्यों लेना पड़ेगा, लैंड का कॉस्ट नहीं ले सकते हो, क्यों? क्योंकि फिर तो डबल टैक्स हो जाएगा, क्योंकि जब भी बेचोगे लैंड को तो आपको FMV on the date of conversion लेना होता है, यही तो लॉजिक है, यही तो प्रोविजन है 45(2 के अंदर, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 19.3 की तरफ बढ़ते हैं। अब यहां पर पूछ रहा है कि अगले साल, अगले साल मतलब पीवाई 23-24 में, मतलब एवाई 24-25 में आपका कैपिटल गेन्स और पीजीबीपी क्या होगा। देखो आपका टोटल कैपिटल गेन्स इतना था, उसमें से 14 फ्लैट तो आपने तेईस, बाईस तेईस में बेच दिए और बचे हुए 6 फ्लैट आपने 23-24 में बेचे, तो 23-24 में जो 6 फ्लैट बेचे उनका प्रोपोर्शनेट कैपिटल गेन्स यहां पर आ जाएगा, multiplied by 6 divide by 20 plus 23-24 में आपने देखो एनएचएआई और आरईसीएल के बॉन्ड में 10 लाख रुपए इन्वेस्ट किया है, सितंबर में किया है ना इन्वेस्ट आपने, ठीक है, तो इसका भी आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा 10 लाख रुपए का, क्योंकि अब ये 23-24 में कब बेचा था, देखो आपने 23-24 में आपने अप्रैल अप्रैल में बेचा था, तो अप्रैल में जब बेचा, अप्रैल में बेचा तो अप्रैल से सितंबर 6 महीना हो जाता है, 6 महीने के अंदर आपने इन्वेस्ट कर दिया, तो ये 10 लाख का एग्जेम्पशन भी आपको मिल जाएगा, इसलिए आपका कैपिटल गेन्स हो जाएगा 45,29,198, ठीक है। अब पीजीबीपी पैसे ही निकालोगे जैसे वहां निकाला था, तो पीजीबीपी कितना, 40 लाख रुपए का एक फ्लैट बेचा इंटू 6, सेल कंसिडरेशन 240, लैंड का क्या हो जाएगा 300 लाख टोटल एफएमवी था, उसमें से सिक्स बाई ट्वेंटी आप करोगे तो लैंड की एफएमवी मिल जाएगी, और कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन भी वैसे ही जैसे ऊपर निकाला था 15 लाख एक फ्लैट का मल्टीप्लाइड बाय 6 आपको आ जाएगा कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन 90 लाख रुपीस, ठीक है। तो ये सब माइनस करो, 240 माइनस 90 माइनस 90 आंसर आ जाएगा 60 लाख, तो इसका आंसर आ जाएगा 60 लाख, ठीक है। अब इसके अलावा इसने एक पेंट हाउस भी देखो, कोई है हरीश वरीश, किसी को पेंट हाउस दिया है, पेंट हाउस भी let out किया है, she has let out the penthouse to mister Harish. Harish कौन है, सैलरीड इंडिविजुअल है, 60,000 रुपए में उसको पेंट हाउस दिया है और हरीश ने पैन वैन सब दिया है अपने को, और हरीश म्युनिसिपल टैक्स भरता है, ये चीज याद रखना, मतलब म्युनिसिपल टैक्स टेनेंट भर रहा है, टेनेंट, टेनेंट भर रहा है, ठीक है, टेनेंट म्युनिसिपल टैक्स भर रहा है, तो लैंडलॉर्ड को क्या म्युनिसिपल टैक्स का डिडक्शन मिलेगा उस प्रॉपर्टी में? नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, ठीक है। अब जरा देखना जरा, पेंट हाउस भी इसका स्टॉक इन ट्रेड है, लेकिन अगर एक कंस्ट्रक्शन करने वाला बिल्डर भी अगर स्टॉक इन ट्रेड को let out करता है तो याद करो अगर एक बिल्डर स्टॉक इन ट्रेड को let out करता है तो वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में ही माना जाता है, वो पीजीबीपी में नहीं जाता है। Chennai properties and investment limited के केस लॉ के पहले पढ़ाया था मैंने कि अगर एक बिल्डर भी अपनी प्रॉपर्टी को let out करता है तो वो तो बिल्डर का काम let out करना थोड़ी है। बिल्डर का काम तो क्या है, बिल्डर का काम है बेचना। आप बेच के जो प्रॉफिट आएगा वो पीजीबीपी होगा, लेकिन let out करके जो प्रॉफिट आएगा, जो पैसा आएगा, वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। तो अब उसने साठ हजार रुपए पे let out किया है, तो sixty thousand into twelve. Municipal tax का डिडक्शन क्यों नहीं दे रहा हूं? क्योंकि मैं नहीं भर रहा हूं, लैंडलॉर्ड नहीं भर रहा है, हरीश भर रहा है, टेनेंट भर रहा है। टेनेंट भरेगा तो म्युनिसिपल टैक्स का लैंडलॉर्ड को डिडक्शन नहीं मिलेगा, जो भरेगा उसको मिलेगा। मैं नहीं भर रहा हूं, वो भर रहा है, अगर मैं भरता तो मुझे मिलता। तो ये सेवन लाख ट्वेंटी का डायरेक्ट थर्टी परसेंट स्टैंडर्ड डिडक्शन लो, आपको पांच लाख चार हजार रुपया आएगा। और कहां आएगा? इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में आएगा, ठीक है। इनकम फ्रॉम पीजीबीपी में नहीं जाता है एक बिल्डर का let out income, हमेशा याद रखना, ठीक है। लास्ट, क्या हरीश को टीडीएस काटना पड़ेगा? हाँ, हरीश को टीडीएस काटना पड़ेगा। देखो हरीश एक सैलरीड असेसी है, तो रेंट का टीडीएस वो 194 आई में तो नहीं काटेगा। 194 आई इंडिविजुअल के लिए कब एप्लीकेबल है? जब पिछले साल का टर्नओवर एक करोड़ से ज्यादा होगा तो, या पिछले साल का ग्रॉस रिसीट पचास लाख से ज्यादा होगा तो। अभी बिजनेस एंड प्रोफेशन नहीं कर रहा है हरीश, हरीश तो सैलरीड इंडिविजुअल है, तो हरीश के लिए टीडीएस काटना पड़ेगा कहां पर? 194 आईबी में। और आईबी में टीडीएस कब कटता है? आखिरी महीने में इकट्ठा कटता है, पूरे महीने का साथ में आखिरी महीने में कटेगा मार्च में, ठीक है। तो यहां पर सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड पूरे साल का रेंट आएगा, सिक्सटी थाउजेंड इंटू ट्वेल्व, उस पर पांच परसेंट, उस पर पांच परसेंट आ जाएगा छत्तीस हजार रुपए। चेक कर लो, ये है आपका क्वेश्चन, ठीक है। तो एक आसान सा क्वेश्चन था, कुछ बहुत ज्यादा out of the out of the world question नहीं है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये जो अगला क्वेश्चन है वो आपका 35 एडी के ऊपर है, एटी जे जे डबल ए के ऊपर है। ये दो प्रोविजंस के ऊपर इन्होंने 35 एडी और एटी जे जे डबल ए के ऊपर ये प्रोविजन बनाया, और ये एएमटी के ऊपर भी है, वन वन फाइव जेसी के ऊपर एएमटी को भी यहाँ पर टेस्ट किया गया, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है कि भाई 35 एडी में कितना डिडक्शन मिलेगा। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर आपने 35 एडी का कोई बिजनेस शुरू किया है, थ्री स्टार होटल का, उसमें लैंड खरीदा, लैंड का डिडक्शन 35 एडी में नहीं मिलता है, ठीक है। ये लैंड का नहीं मिलता है, लेकिन बिल्डिंग का मिलता है। तो बिल्डिंग कितना खर्चा किया है, 1.75 करोड़, तो 1.75 करोड़ का आपको डिडक्शन मिल जाएगा। बस इतना सिंपल क्वेश्चन। यहां पर आपको सिर्फ 1.75 करोड़ का बिल्डिंग का डिडक्शन मिलेगा। 35 एडी में लैंड, गुडविल और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का डिडक्शन आपको नहीं मिलता है। हाँ, और अगर डिडक्शन चाहिए तो आपको पेमेंट अकाउंट पे ही चेक ये सबसे करना पड़ेगा। तो वो क्वेश्चन में लिखा गया है कि अकाउंट पे ही चेक से पेमेंट किया है, ठीक है, तो वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन में चलते हैं कि बोल रहा है कि उसका एक और होटल है अहमदाबाद में जो 15 साल पहले शुरू किया था, थ्री स्टार होटल, तो क्या इसका लॉस उससे सेट ऑफ हो सकता है? हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब बड़ौदा का प्रॉफिट ना 80 लाख रुपए है। देखो यहां पर लिखा गया है कि बड़ौदा के बिजनेस से आपको 80 लाख का प्रॉफिट हुआ है। अब 80 लाख का प्रॉफिट हुआ है, 175 लाख का आपको डिडक्शन मिल रहा है, जैसे कि आप यहां देख सकते हो, तो 95 लाख रुपीस का लॉस हो गया। ये लॉस आप कैसे सेट ऑफ करते हो? सेक्शन 73 ए के हिसाब से। तो यहाँ पर 73 ए भी टेस्ट कर लिया, ठीक है। तो 73 ए के हिसाब से अब अहमदाबाद का जो बिजनेस है उसका प्रॉफिट 130 लाख से, ठीक है, जैसे यहां पर दिया है, तो ये वाला 95 लाख आप 135 लाख के प्रॉफिट से, 130 लाख के प्रॉफिट से सेट ऑफ करोगे तो आपका पीजीबीपी इनकम कितना आ जाएगा, 35 लाख रुपीस, जैसे कि आप यहां देख सकते हो। बहुत ही मामूली सा क्वेश्चन है।
अब तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ये भी बहुत मामूली है। ये बोलता है कि is if out of 1.25 crore paid for acquisition of land, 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 land खरीदने के लिए अगर हमने 1.25 करोड़ में से 75 लाख कैश में पे कर दिया तो क्या फर्क पड़ेगा? कुछ नहीं फर्क पड़ेगा, क्योंकि लैंड तो वैसे ही नहीं अलाउड है। अब आप कैश में पे करो या ऑनलाइन पे करो, थोड़ी अलाउ होने वाला है, तो उससे कोई आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, because land को तो वैसे भी मना किया है, चेक में पे करोगे तो भी मना है, कैश में पे करोगे तो भी मना है, तो इसीलिए आपके दोनों आंसर सेम रहेंगे। पहले आंसर का 175 लाख ही रहेगा और दूसरे का आंसर भी 35 लाख ही रहेगा, कुछ नहीं बदलने वाला है, वो सेम रहने वाला है, same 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 same, ठीक है, कुछ भी रहने नहीं वाला, ठीक है, सेम ही रहने वाला है। नाउ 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 चौथा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20.4, यहां पर आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, नहीं तो आप गड़बड़ कर दोगे। Considering the assumption given in 20.2, 20.2 को पकड़ के चलना है, मतलब दो है यहां पर, एक अहमदाबाद में बिजनेस है, एक बड़ौदा में बिजनेस है, आपने सेट ऑफ किया, वो अजम्पशन लेके चलो। What would be the tax payable for the LLP? अब यहां पर टैक्स कंप्यूट करते समय आप लोग क्या करोगे ना, पागलपंती करोगे, ये 35 लाख पकड़ोगे, उस पर आप 30% टैक्स लगा दोगे क्योंकि एलएलपी है, प्लस 4% सेस लगा दोगे, सही बात है वो, लेकिन उससे काम नहीं चलेगा। आपको यहां पर निकालना पड़ेगा एएमटी भी, क्योंकि अगर एक एलएलपी कंपनी को छोड़कर कोई भी असेसी अगर 35 एडी डिडक्शन क्लेम करता है तो उसको एएमटी लग जाएगा। अब एएमटी लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये टोटल इनकम पकड़ना पड़ेगा। टोटल इनकम 35 लाख से, हाँ 35 लाख से, उसमें 35 एडी का डिडक्शन ऐड करना पड़ेगा, वो ऐड करो, और फिर बाद में 35 एडी का जो डिडक्शन क्या है, बिल्डिंग है, उस पर आपको डेप्रीसिएशन लेना पड़ेगा 10% का। याद आता है आपको, 35 एडी का डिडक्शन ऐड होता है और फिर बाद में डेप्रीसिएशन लेस होता है, तो उस पर 10% डेप्रीसिएशन माइनस करना पड़ेगा, तो आपका, आपका जो एडजस्टेड टोटल इनकम आएगा वो आएगा 192.5 लाख। 192.5 लाख क्या है आपका एडजस्टेड टोटल इनकम, उस पर एएमटी निकालिए, 18.5% का टैक्स है। यहां पर एक और टेस्ट किया गया है, क्योंकि आपका एडजस्टेड टोटल इनकम 1 करोड़ रुपए से ज्यादा है तो आपको यहां पर 12% सरचार्ज भी मारना पड़ेगा। देखो कितनी बारीक बारीक पॉइंट्स को टेस्ट किया गया है। बिलीव मी, अगर ये पूरा एमसीक्यू का वीडियो आप अच्छे से देख लो ना, आपके 50-60% सिलेबस के कॉन्सेप्ट्स इजीली रिवाइज हो जाएंगे। इसलिए मैंने बोला है 100 से ज्यादा कॉन्सेप्ट्स यहां पर आसानी से रिवाइज हो जाएंगे। भले आपको ना टाइम नहीं मिले पढ़ने का क्वेश्चन तो भी मत पढ़ो, पूरा एमसीक्यू का वीडियो एक बार देख लो, अपने दोस्तों को भी रिकमेंड करो, एक बार देख लोगे ना, यहाँ पर बहुत सारे बारीक बारीक कॉन्सेप्ट जो इंस्टीट्यूट टेस्ट करता है एग्जाम में वो सारे के सारे कवर हो जाते हैं। प्लस 12% सरचार्ज क्यों, क्योंकि 1 करोड़ के ऊपर एडजस्टेड टोटल इनकम है, प्लस 4% सेस, ये कर लेना तो आपका आंसर 41,48,140 आ जाएगा 100%। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन में बोला है कि मिस्टर पी को एटी जे जे डबल ए में कितना डिडक्शन मिलेगा। अब यहां पर भी मल्टीपल चीज टेस्ट की है। देखो मिस्टर पी अपैरल बिजनेस में है, तो अपैरल बिजनेस वालों को पता है एटी जे जे डबल ए के लिए एम्प्लॉयमेंट कितने दिन करना पड़ता है, 150 डेज भी करेंगे तो चल जाएगा, 240 डेज जरूरत नहीं है। देखो ये अपैरल, लेदर और ये फुटवेयर वाला बिजनेस ये लोग घड़ी घड़ी टेस्ट कर रहे हैं एटी जे जे डबल ए में, तो अपैरल बिजनेस वालों को 150 दिन भी चल जाएगा। ठीक है, अब सुनो, क्या ये पहला वाला एम्प्लॉय चलेगा? हाँ चल जाएगा, चौबीस हजार है तो चल जाएगा। एमोल्यूमेंट्स पच्चीस हजार से ज्यादा नहीं होना चाहिए, चौबीस हजार पांच सौ चल जाएगा। और ये दोनों छह छह महीने के लिए एम्प्लॉय हुए हैं तो यहाँ पर वन फिफ्टी डेज भी हो जाएगा, ठीक है। ये वाला नहीं चल पाएगा क्योंकि पच्चीस हजार से ज्यादा है। ये वाला चल पाएगा, हाँ एग्जैक्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है तो भी चलेगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एग्जैक्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। और फर्स्ट नवंबर से अगर आप काउंट करोगे तो वन फिफ्टी वन डेज भी होता है, तो वन फिफ्टी डेज भी फुलफिल हो जाता है। यहां पर फंस जाएंगे बहुत लोग, वन फिफ्टी डेज का एम्प्लॉयमेंट भी हो जाता है और पच्चीस हजार से ज्यादा भी नहीं है। पच्चीस हजार से ज्यादा होगा तो मना है, एग्जैक्ट पच्चीस हजार पे मना नहीं है। ये लास्ट वाला, लास्ट वाले केस में मना हो जाएगा क्योंकि यहां पर आपने 150 डेज के लिए एम्प्लॉयमेंट नहीं किया है, क्योंकि दिसंबर से मार्च 150 डेज नहीं हो सकता है। तो ये बस आपका फर्स्ट वाला, आपका सेकंड वाला और फोर्थ वाले केस में आपको यहां पर देखो कैलकुलेशन मैंने करके दिया हूं, वो कैलकुलेशन अगर आप कर लोगे तो आपको टोटल आ जाएगा, उसका थर्टी परसेंट लोगे तो आपको आंसर आ जाएगा, चेक कर लेना, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन था, ईजी क्वेश्चन था, ठीक है, लेकिन कुछ दिमाग लगाने वाले पॉइंट्स थे इसके अंदर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। Now this question is based on TDS and TCS, उसी के ऊपर पूरा का पूरा क्वेश्चन टिका हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं कुछ बेसिक चीजें बोल देता हूं। यहां पर एक मिस्टर हर्षित एक बायर है, उसका पिछले साल का टर्नओवर 9.9 करोड़ है और यहां पर सेलर है, उसका पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है। तो बायर का टर्नओवर 10 करोड़ से कम है, सेलर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है, तो हमेशा देखना, तो फिर इस केस में 194 क्यू अप्लाई नहीं होगा, टीसीएस के प्रोविजन अप्लाई हो जाएंगे, क्योंकि बायर का टर्नओवर तो पिछले साल का कम है, तो बायर तो टीडीएस नहीं काटेगा, लेकिन फिर सेलर टीसीएस कलेक्ट करेगा, ठीक है। Two zero six C one H के अंदर सबसे पहले two zero six C one H के ऊपर ही टेस्ट किया गया है। तो यहां पर वही पूछा है कि कौन टीडीएस काटेगा, कौन टीसीएस कलेक्ट करेगा, तो बोलो बायर टीडीएस नहीं काटेगा, सेलर टीसीएस कलेक्ट करेगा। कब कलेक्ट करेगा, क्यों ऐसे मैंने आपको बता दिया, क्योंकि बायर का पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ से कम है और सेलर का पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है, तो सेलर को टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये पहली चीज। अब कब कलेक्ट करेगा, देखो टोटल 80 लाख रुपए का सामान उसने बेचा है, तो पहले 20 लाख का बेचा है तब तो टीसीएस नहीं कलेक्ट कर सकता है, फिर 25 लाख का बेचा है तभी भी नहीं कर सकता है, फिर 20 लाख का बेचा है, ठीक है, तब कलेक्ट करेगा 15 लाख रुपए के ऊपर, क्योंकि 50 लाख के ऊपर टीसीएस लगता है, ठीक है। तो जब उसने 20 लाख का बेचा तो फिर 5 लाख रुपए के बाद में 50 लाख रुपया क्रॉस हो गया, ठीक है। तो फिर 15 लाख रुपए पे 18 अक्टूबर को कलेक्ट करेगा 0.1% टीसीएस, और फिर बचे हुए 15 लाख रुपए के ऊपर वो 11 फरवरी को कलेक्ट करेगा 0.1% टीसीएस, ठीक है। तो इस कल-, इस तरीके से वो जैसे ही 50 लाख क्रॉस होता है वैसे ही टीसीएस कलेक्ट करना शुरू कर देगा। तो यहां पर उसका आंसर देख लो, पहले 15 लाख रुपए पे 18 अक्टूबर, फिर 15 लाख रुपए पे 11 फरवरी, जैसे 50 लाख क्रॉस होता है वैसे टीसीएस कलेक्ट करना शुरू कर देगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि अगर सामने वाले बायर ने पैन नहीं दिया तो क्या करने का। पैन नहीं देंगे तो फिर one two zero six C one H में वन परसेंट के हिसाब से टीसीएस कलेक्ट होता है। अगर पैन नहीं दोगे तो वन परसेंट के हिसाब से टीसीएस कलेक्ट होता है, अगर सामने वाला two zero six C one H के अंदर पैन नहीं देता है तो, ठीक है। जनरली कितना होता है मालूम टीसीएस के अंदर अगर पैन नहीं देगा तो ट्वाइस द रेट और फाइव परसेंट जनरली ये होता है, लेकिन यहां पर ट्वाइस द रेट और वन परसेंट है, तो यहां पर मैक्सिमम वन परसेंट है, उससे ज्यादा आपको टीसीएस कलेक्ट नहीं होगा, ठीक है, अगर पैन नहीं भी देते हो तो भी। थर्ड केस में क्या थॉमस कुक को थॉमस कुक जो कौन है वो टूर ऑपरेटर है, क्या उसको 5 लाख रुपए के हॉलीडे पैकेज के ऊपर टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा? यस करना पड़ेगा, क्योंकि ना हॉलीडे पैकेज जो है ना वो ओवरसीज टूर प्रोग्राम पैकेज में आ जाता है और उसके लिए 7 लाख का एग्जेम्पशन अवेलेबल नहीं है। 7 लाख का exemption normally liberalise remittance scheme में जो पैसा बाहर भेजते हो उसके लिए अवेलेबल है, ठीक है। एजुकेशन लोन लेकर पैसा बाहर भेजते हो एजुकेशन के लिए, उसके लिए भी अवेलेबल है, लेकिन overseas tour programme and package के लिए 7 लाख का एग्जेम्पशन नहीं अवेलेबल है, सॉरी फॉर that. तो उसको 5 लाख रुपए के ऊपर 5% टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा, तो यस उसको कलेक्ट करना पड़ेगा 25,000 रुपए का टीसीएस, ठीक है। उसके बाद वो अपने बेटे के एजुकेशन के लिए और बेटी के एजुकेशन के लिए पैसा भेज रहा है, तो अगर आप गौर से देखोगे तो बेटे के एजुकेशन के लिए 15 लाख ना वो लोन लेकर भेज रहा है, ठीक है, और बेटी के एजुकेशन के लिए 12 लाख ना वो अपनी पर्सनल सेविंग से भेज रहा है, ठीक है, बांद्रा ब्रांच से, ठीक है। तो बेटे के एजुकेशन के लिए जो भेज रहा है ना 15 लाख रुपया, उसमें से पहले उसको 7 लाख एग्जेम्पशन मिलेगा और वहां पर उसको सिर्फ और सिर्फ 0.5% का टीसीएस लगता है। याद करो, अगर आप लोन लेकर भेजते हो पैसा एजुकेशन के लिए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले रहे हो इंडिया में, एसबीआई इंडिया की फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, उससे आप लोन ले रहे हो, फिर पैसा बाहर भेज रहे हो, तो उसके ऊपर आपको 7 लाख का एग्जेम्पशन भी मिलेगा और 0.5% का एकदम मामूली rate of interest, rate of TCS लगेगा, ठीक है। लेकिन अगर आप पर्सनल सेविंग से बाहर भेजते हो तो फिर आपको 7 लाख का एग्जेम्पशन वहां भी मिलेगा, ठीक है। ये दोनों 7 लाख अलग है, ये 7 लाख अलग है, ये 7, ये अलग दो प्रोवाइजो में आता है, एक सेकंड प्रोवाइजो में आता है, एक थर्ड प्रोवाइजो में आता है, दोनों के लिए सेपरेट 7 लाख से, ठीक है। तो ये 7 लाख का एग्जेम्पशन यहां भी मिलेगा, लेकिन यहां पर आपका टैक्स रेट जो होगा वो 5% होगा, वहां पर आपको 2% या 0.5% का बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर आपका देखो आंसर देख लो, यही है 0.5% on 8 lakhs and 5% on 5 lakhs for sons and daughters, uh, education respectively. आखिर में उसने बांद्रा ब्रांच से फिर से 6 लाख रुपया भेजा अपनी बहन को गिफ्ट, फिर से पहले बांद्रा ब्रांच से भेजा था, देखो बांद्रा ब्रांच से किसको भेजा था, अपने बेटे की एजुकेशन, बेटी के एजुकेशन के लिए बांद्रा ब्रांच से 12 लाख रुपया भेजा था। अब उसने वापस से वही सेम ब्रांच से क्यों भेजा, उसकी गलती हो गई। अब अगर वो किसी और ब्रांच से भेजता ना उसको 7 लाख का और एग्जेम्पशन मिलता, लेकिन अब उसने सेम ही ब्रांच से वापस भेजा तो अब उसको 7 लाख का एग्जेम्पशन वापस नहीं मिलेगा, क्योंकि उसने ऑलरेडी सेकंड प्रोवाइजो में 7 लाख का बेनिफिट ले लिया है। <coughs> हर एक ट्रांजैक्शन पे थोड़ी 7 लाख मिलेगा, पूरे साल में 7 लाख है, ठीक है। तो देयरफॉर अब उसको 6 लाख रुपए के ऊपर पूरा का पूरा क्या करना पड़ेगा, 5% टीसीएस भरना पड़ेगा, चेक कर लो। तो यहां पर उसको वापस से क्यों नहीं मिल रहा है, क्योंकि उसने बांद्रा ब्रांच से वापस भेजा है, बांद्रा ब्रांच से एक बार भेजा था 7 लाख एग्जॉस्ट हो गया है, अब वापस से भेजेगा तो अब क्या 7 लाख के ऊपर ही जाएगा, तो अब वो पूरे अमाउंट पे टीसीएस कलेक्ट कर लेगा बैंक वाला, चेक कर लो 5%, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। ये है आपका 35 AD, 10 double A, AMT और नॉर्मल प्रोविजन के ऊपर, और 44 एबी के ऊपर भी है टू सम एक्सटेंट, और 44 एडी के ऊपर भी है टू सम एक्सटेंट। तो इतने सारे प्रोविजंस इसके अंदर कवर किए गए। सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर है, what is the amount of deduction under 10 double A and 35 AD। तो सबसे पहले मैं 10 डबल ए के बारे में बात करता हूं। 10 डबल ए में आपको कितना डिडक्शन मिलेगा, देखो आपका जो प्रॉफिट है वो कितना है, 60 लाख है, दिख रहा है यहां पर 60 लाख इनटू कितना टर्नओवर है? 120 लाख का एक्सपोर्ट टर्नओवर है और टोटल टर्नओवर आपका 160 लाख का हो जाएगा, ठीक है। जब मैं ये करूंगा तो आंसर आ जाएगा 45 लाख। तो आप लोग आंसर टिक कर दोगे क्या 45 लाख? 45 लाख गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप इसका कमेंसमेंट देखोगे तो इसका कमेंसमेंट 2017 में हुआ है, 17 18, 18 19, 19 20, 20 21, 21 22 और 22 23 उसका छठा साल है। अब 22 23 उसका छठा साल है तो याद करो छठे साल में आपको 50% डिडक्शन मिलता है, 100% नहीं मिलता है। इसलिए इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है 22.5 लाख। बी वेरी केयरफुल। तो 22 लाख पचास हजार रुपया इसका आंसर है अंडर टेन डबल ए, ठीक है। अब 35 एडी पे इसको कितना डिडक्शन मिलेगा वो तो बहुत सिंपल है। 35 एडी के अंदर आपने 97 लाख का टोटल खर्चा किया है, लेकिन उसमें से कॉस्ट ऑफ लैंड आपको नहीं मिलेगा, तो 97 में से अगर 32 निकाल दो तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? आपका आंसर आ जाएगा 65 लाख रुपीस। तो इसलिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या है? 22.1 का आंसर है 22.5 लाख एंड 65 लाख, चेक कर लो, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the tax liability of Ganga LLP under the regular provisions of the income tax act. अब रेगुलर प्रोविजन में उनकी टैक्स लायबिलिटी कितनी आएगी, ठीक है, चलो निकाल लेते हैं टैक्स लायबिलिटी कितनी आएगी। देखो उनका इनकम अपने को निकालना पड़ेगा कितना, देखो बहुत सिंपल है, टेन डबल ए का उनका प्रॉफिट कितना है, टेन डबल ए का उनका प्रॉफिट है सिक्सटी लैक्स, ठीक है, सिक्सटी लैक्स का उसका टेन डबल ए का प्रॉफिट है, उसमें से उसको twenty two point five lakh rupees का डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो सिक्सटी माइनस twenty two point five कितना होता है, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव रुपीज का फाइव लैक्स का उसका टेन डबल ए का डिडक्शन है। अच्छा, थर्टी फाइव एडी का उसका प्रॉफिट कितना है, थर्टी फाइव एडी का प्रॉफिट उसका, थर्टी फाइव एडी का उसका प्रॉफिट है, अ, वन सिक्सटी लैक्स। वन सिक्सटी लैक्स में से उसको कितना डिडक्शन मिल जाएगा, सिक्सटी फाइव लैक्स का डिडक्शन मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा नाइन्टी फाइव लैक्स। तो इन दोनों का टोटल मार देने का, thirty five seven point five plus ninety five lakhs, तो इनकी टोटल इनकम कितनी हो गई, टोटल इनकम हो गई वन थर्टी टू पॉइंट फाइव लैक्स। अब वन थर्टी टू पॉइंट फाइव लैक्स पे कितना टैक्स लगेगा, थर्टी परसेंट टैक्स, ट्वेल्व परसेंट सरचार्ज और फोर परसेंट सेस, ठीक है। तो one thirty two point five lakhs मतलब वन करोड़ थर्टी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। अब उसके ऊपर आप थर्टी परसेंट टैक्स ले लो, ट्वेल्व परसेंट सरचार्ज ले लो और फोर परसेंट सेस ले लो, तो आपको ये आंसर आ जाएगा forty six lakhs thirty thousand eighty rupees. आप चेक कर लेना, ठीक है। इसके ऊपर आप ये टैक्स मारोगे तो आपको ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the alternate minimum tax payable by Ganga LLP as per one one five JC. देखो ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स के लिए आपको एडजस्टेड टोटल इनकम ढूंढना पड़ेगा। एडजस्टेड टोटल इनकम क्या होती है, total income that is one thirty two point five lakhs plus, plus आप क्या करोगे, जो टेन डबल ए का डिडक्शन क्लेम किया है वो एड बैक कर दोगे ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव लैक्स, और जो थर्टी फाइव एडी का डिडक्शन क्लेम किया है, कितना क्लेम किया है, सिक्सटी फाइव लैक्स का वो ऐड करोगे। लेकिन थर्टी फाइव एडी के लिए आपको डेप्रिसिएशन मिल जाएगा बिल्डिंग के ऊपर टेन परसेंट, सिक्स पॉइंट फाइव लैक्स, याद है पिछले क्वेश्चन में भी हमने किया था, तो ये आपको डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। ये सब करने के बाद आपको एडजस्टेड टोटल इनकम आ जाएगी। तो चलो निकाल लेते कितनी है, one thirty two point five plus twenty two point five plus sixty five lakhs माइनस 6.5 लैक्स, तो ये आ जाता है 213.5। तो 213.5 के हिसाब से अब टैक्स निकालो, ठीक है, two lakh thirteen thousand fifty thousand, two crore thirteen lakh fifteen thousand, इस पे कितना टैक्स आएगा? 18.5% टैक्स प्लस 12% सरचार्ज प्लस 4% सेस, तो आपको ये आंसर आ जाएगा, आप चेक कर लेना, ठीक है। तो इस पे 18.5% टैक्स पहले, पे 12% सरचार्ज, उस पे 4% सेस, तो आपको आ जाएगा forty six lakhs six hundred and seventy answer. 668.8 आता है, तो वो अगर राउंड ऑफ करोगे तो 670 आ जाएगा, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Is there any AMT credit to be carried forward, if so what is the amount? देखो एएमटी क्रेडिट कब आता है? जब आपका एएमटी नॉर्मल टैक्स से ज्यादा होगा। अब मुझे बताओ यहां पर क्या ज्यादा है? एएमटी आपका फोर्टी सिक्स लाख सिक्स सेवेंटी है और नॉर्मल टैक्स आपका forty six lakh thirty thousand eight eighty है, तो इसका मतलब आपका नॉर्मल ज्यादा है ना। नॉर्मल अगर एएमटी से ज्यादा है तो एएमटी का क्रेडिट आपको मिल ही नहीं सकता है, इसलिए इस क्वेश्चन के अंदर AMT not available because your normal tax is greater than what your AMT. क्योंकि आपका नॉर्मल टैक्स एएमटी से ज्यादा है, आपको अब यहां पर क्रेडिट नहीं मिल पाएगा एएमटी का, ठीक है। I hope it is clear to all of you. Next question क्या बोलता है? बोलता है कि गणेश की इनकम निकालो पीजीबीपी के अंदर, लेकिन उसको ऑडिट वॉडिट नहीं करवाना है और उसकी मैक्सिमम सेविंग करके बता दो। उसको ऑडिट वॉडिट नहीं करवाना है मतलब उसको क्या फॉलो करना है? उसको 44 एडी फॉलो करना है। तो 44 एडी क्या वो फॉलो कर सकता है? चलो देखते हैं। हाँ कर सकता है, उसका टर्नओवर एग्जैक्टली 200 लाख है तो वो 44 एडी फॉलो कर सकता है। अब 44 एडी के अंदर चेक करना पड़ेगा ऑनलाइन पेमेंट कितना आया, कैश पेमेंट कितना आया। 190 लाख ऑनलाइन पेमेंट आया है और 10 लाख उसका कैश पेमेंट आया है, तो 190 लाख का उसको 6% के हिसाब से डीम्ड इनकम दिखाना पड़ेगा। 190 लाख का 6% अगर आप मैं करता हूं तो मैं 11.4 लाख आता है और 10 लाख जो उसका कैश पेमेंट आया है उसका 8% आता है तो 0.8 लाख, तो दोनों का टोटल आ जाता है 12.2 लाख और इसलिए इसका आंसर क्या है 12.2 लाख से चेक कर लो, ठीक है। और एक आखिरी क्वेश्चन है यहां पर, can mister Ganesh declare income as per books of accounts for AY without getting his books of accounts audited? क्या गणेश अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स बिना ऑडिट के कर सकता है? No, he can not since the turnover exceeds 100 lakhs and he cannot declare income less than the presumptive income under 44 AD without getting his books of accounts. क्यों नहीं कर सकता है? क्या गणेश के लिए 10 करोड़ की लिमिट एप्लीकेबल नहीं है? देखो ऑडिट की लिमिट कितनी है, 1 करोड़ के ऊपर होगा तो ऑडिट करवाना होता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए 10 करोड़ भी तो होता है, लेकिन गणेश उसमें नहीं आ सकता है क्योंकि गणेश का यहां पर देखना कैश पेमेंट और कैश रिसीट बहुत ज्यादा हो जाता है। कैश पेमेंट और कैश रिसीट 5% के अंदर नहीं है, चेक कर लेना यहां पर, यहां पर चेक करके इतना टेस्ट कर सकते हो भी आप लोग, ठीक है। इतने सारे क्वेश्चन के बाद 22वें क्वेश्चन पे हम लोग इतना टेस्ट कर सकते हो। तो गणेश का कैश पेमेंट और कैश रिसीट 5% के अंदर नहीं आता है, तो 5% के अंदर नहीं आता तो उसको 10 करोड़ की लिमिट नहीं मिलेगी। अब अगर उसको लोअर प्रॉफिट दिखाना है तो उसको ऑडिट करवाना मैंडेटरी है, उसको करवाना पड़ेगा ऑडिट, ठीक है। तो इसलिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या है, डी है। No he can not since his turnover exceeds 100 lakhs and he can not declare income less than presumptive income. उसको 8% 6% दिखाना पड़ेगा, उससे भी कम दिखाना है तो ऑडिट करवाओ और दिखाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, चेक कर लो।
तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो आपका दो प्रोविजन पे टिका हुआ है। मेजॉरिटी ये टनेज टैक्सेशन के ऊपर है और आखिर में ये प्रिजम्पटिव इनकम के ऊपर भी टिका हुआ है, 44 बी वाले शिपिंग वाले, ठीक है, जो 172 और 44 बी का प्रोविजन था ना उस पर टिका हुआ है। मेजॉरिटी ये प्रिजम्पटिव इनकम के ऊपर है, ठीक है। तो चलिए अभी अपन क्वेश्चन पढ़ते हैं। सबसे पहला question, what would be the tonnage income of BMT shipping company computed under 115 VG for AY 23-24? तो देखो ये पूरा का पूरा कंप्यूटेशन वाला क्वेश्चन है, ठीक है। उसके लिए आपको टनेज टैक्सेशन का प्रोविजन पूरा पता होना चाहिए। अब देखो इस असेसी के पास टोटल तीन वेसल है, तीन शिपिंग है, लेकिन उस तीन में से सिर्फ दो ही क्वालिफाइंग शिप है, तो, तो सिर्फ क्वालिफाइंग शिप के लिए टनेज टैक्सेशन एप्लीकेबल है, बाकियों के लिए नहीं है। अभी उसका टनेज कितना है व्हीकल का, 33,840, तो इसको हम लोग राउंड ऑफ कर देंगे 33,800 पर, ठीक है। इसका राउंड ऑफ का प्रोविजन है और ये है 33,840 टन एंड 230 केजी को 33,800 कर सकते हो, और 24,950 370 केजी को, केजी को 25,000 आप राउंड ऑफ कर सकते हो टू द नेक्स्ट 100, ओके। <clears throat> तो सबसे पहले इसको राउंड ऑफ कर देंगे। दोनों वेसल कितने दिन ऑपरेट हुई है? पहली वेसल 212 दिन ऑपरेट हुई है, दूसरी वेसल 347 डे ऑपरेट हुई है। अब आपको यहां पर टनेज टैक्सेशन का प्रोविजन पता होना चाहिए। याद है वो हर हजार टन के ऊपर पहले 70 रुपया फॉर एवरी 100 टन, फिर 53 रुपीज फॉर एवरी 100 टन, फिर 42 रुपीज फिर फॉर एवरी 100 टन, और अबाउ 25,000 it is 29 rupees for every 100 ton. तो ये कैलकुलेशन उसी हिसाब से किया है, आप देख लेना। पहले 1000 टन तक के लिए for every 100 ton it is 70 rupees, फिर 1000 के ऊपर for every 100 ton it is 53, फिर उसके ऊपर 10,000 के ऊपर for every 100 ton it is 42, और फिर 25,000 के ऊपर for every 100 ton it is 29। तो उस हिसाब से मैंने कैलकुलेशन किया। यहां पर चेक करो टोटल 33,800 है और यहां पर 25,000 टन के हिसाब से, ठीक है। तो ये मेरा आंसर आता है, ये मेरा आंसर आता है, लेकिन ये पर डे की इनकम होती है, याद करना, वो डेली इनकम थी, डेली इनकम। टनेज टैक्सेशन के अंदर जो गवर्नमेंट ने कानून बनाया वो डेली इनकम का दिया है। Multiply by number of days कर दोगे तो ये आपको आंसर आ जाएगा, और फिर इन दोनों का टोटल मारोगे तो आपको फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। चेक करो 71,20,454, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन आप चेक कर लेना अपना टनेज टैक्सेशन का चैप्टर खोल के, ठीक है। ये आपका पहला क्वेश्चन है। दूसरा question, what would be the written down value as on 1/4/2022 of qualifying ship? Qualifying ship का रिटर्न डाउन वैल्यू क्या होगा फॉर टैक्स पर्पस, ठीक है। अब देखो जरा, यहां पर आपको उन लोगों ने ना टैक्स पर्पस के लिए टोटल, टोटल शिप का 1200 रुपया दिया है, ठीक है। टैक्स पर्पस के लिए टोटल शिप का 1200 है, और यहां पर इन्होंने ना अकाउंट्स के हिसाब से ब्रेकअप दिया है। अब मुझे बताओ क्वालिफाइंग शिप कौन सी है? शिप 1 और शिप 2 क्वालिफाइंग है, ठीक है। अब इस 1200 के अंदर तीनों शिप है और नीचे आपके पास अकाउंट्स के हिसाब से ब्रेकअप है, तो आपके पास ये एक ही रेशो बचता है जिस हिसाब से आप इसका क्वालिफाइंग शिप का टैक्स का भी ब्रेकअप निकाल सकते हो। तो इसका ब्रेकअप ले लो आप, ठीक है। तो ये 580 प्लस 270 कितना होता है? 850 होता है। तो 850 क्वालिफाइंग शिप का ब्रेकअप है और जो 230 है वो नॉन क्वालिफाइंग शिप और टोटल 1080। तो ये 1200 जो क्वालिफाइंग शिप का टैक्स का डब्ल्यूडीवी है उसको 850 से मल्टीप्लाई कर दो क्वालिफाइंग शिप के अकाउंट्स वाले डब्ल्यूडीवी से, डिवाइडेड बाय क्वालिफाइंग और non qualifying total of accounts के डब्ल्यूडीवी से, तो आपको आंसर आ जाएगा। देखो यहां पर चेक करो, तो ये मैंने क्या लिया, टैक्स का टोटल डब्ल्यूडीवी लिया, मल्टीप्लाई बाय सिर्फ क्वालिफाइंग शिप का अकाउंट्स का डब्ल्यूडीवी लिया, डिवाइडेड बाय टोटल डब्ल्यूडीवी अकाउंट्स का लिया, तो मेरे को आंसर आ जाएगा 944.44। There is no other way to compute, ये एक ही तरीका है इसको निकालने का और कोई तरीका नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23.3 क्या बोलता है, आपको पता है टनेज टैक्सेशन वालों को अपने बुक प्रॉफिट का 20% ट्रांसफर करना पड़ता है, कहां पर, एक टनेज टैक्स रिजर्व के अंदर। तो इस कंपनी का देखो प्रॉफिट कितना है, इस कंपनी का प्रॉफिट है 100 लाख, बुक प्रॉफिट कितना है इस कंपनी का, 100 लाख है, ठीक है। तो इस 100 लाख का आपको क्या करना पड़ेगा, जल्दी बताइए, 20% ट्रांसफर करना पड़ेगा, कहां पर, टनेज टैक्सेशन रिजर्व के अंदर। तो उसका 20% कितना आ जाएगा, उसका 20% आ जाएगा 20 लाख रुपीस, ठीक है। तो ये बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है, कुछ खास नहीं है। नेक्स्ट, इसको मिनिमम कितना ट्रांसफर करना चाहिए था, 20%, मतलब 20 लाख। लेकिन अगर इसने 15 लाख रुपीस ट्रांसफर किया तो फिर इसको कुछ ना कुछ सजा देनी पड़ेगी। अब वो सजा हम उसको कैसे देंगे, देखो उसको कितना ट्रांसफर करना चाहिए था, 20 लाख, लेकिन उसने कितना किया, 15 लाख ट्रांसफर किया, तो उसका शॉर्टफॉल कितना है, शॉर्टफॉल है 5 लाख रुपए, ठीक है। अब 5 लाख रुपया कितना परसेंटेज शॉर्टफॉल हो गया, टोटल उसको 20 ट्रांसफर करना चाहिए था, लेकिन उसने ट्रांसफर किया 15, इसका मतलब 5 रुपया शॉर्टफॉल है, इसका मतलब उसने 25% का शॉर्टफॉल कर दिया। देखो 20 ट्रांसफर करना चाहिए था, सिर्फ 15 ही ट्रांसफर किया, तो 5 रुपया शॉर्टफॉल मतलब 25% शॉर्टफॉल हो गया ना। तो अब उसका जितना भी प्रॉफिट है ना, उसका 25% उसको टैक्स भरना पड़ेगा, ठीक है, 25% उसका रिवर्स हो जाएगा। तो यहां पर उसका प्रॉफिट कितना है, 14 लाख रुपया उसका इंसिडेंटल एक्टिविटी से प्रॉफिट है, और 14 लाख रुपया और 70 लाख रुपया उसका कोर एक्टिविटी से प्रॉफिट है। तो 84 लाख रुपीस का उसका टोटल प्रॉफिट है, उसका उसको 25% क्या करना पड़ेगा, टैक्स भरना पड़ेगा। ऐसा कानून बनाया गवर्नमेंट ने इनकम टैक्स के अंदर, ठीक है। तो 21 लाख रुपीस के ऊपर उसको टैक्स भरना पड़ेगा। कैसे आया बराबर बता रहा हूं, अगर वो पूरा 20 लाख रुपया ट्रांसफर कर देता तो कुछ नहीं होता, जैसे क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर, लेकिन उसने 25% कम ट्रांसफर किया, तो जितना भी कम ट्रांसफर किया प्रॉफिट्स पकड़ने का, उसके ऊपर उतना परसेंटेज अप्लाई करने का, और वो अप्लाई करने के बाद जो भी अमाउंट आएगा वो आपकी बन जाएगी इनकम, ठीक है, उतना आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा as per this provision. And last but not least, what shall be the income computed under 44B for LM shipping company. देखो 44B के अंदर आपका 7.5% डीम्ड इनकम होता है। किस पर होता है? अगर शिप इंडिया छोड़कर जाती है तो फिर उस पर होता है, ठीक है। उस केस में पैसा इंडिया में मिले बाहर मिले फर्क नहीं पड़ता है। शिप अगर इंडिया छोड़कर जा रही है ना तो वो तो इंडिया में अक्रूड है, उस पर तो टैक्स लगना ही है। अच्छा, शिप बाहर से अगर आ रही है तो फिर तब टैक्सेबल होगा जब पैसा इंडिया में रिसीव होगा। अगर शिप बाहर से आ रही है और पैसा भी बाहर रिसीव हो रहा है तो टैक्सेबल नहीं होता है, ठीक है। तो सबसे पहले शिप इंडिया छोड़कर जा रही है तो पैसा इंडिया में मिले या बाहर मिले फर्क नहीं पड़ता है, दोनों के ऊपर 7.5% मारना पड़ेगा, दोनों इंडिया में टैक्सेबल है। शिप बाहर से आ रही है, बाहर से, इंडिया से नहीं आ रही है, तो फिर सिर्फ इंडिया में अगर पैसा रिसीव होगा तो ही टैक्सेबल होगा। तो ये 180 लाख टैक्सेबल होगा, ये 100 लाख टैक्सेबल नहीं होगा। तो ये तीनों का टोटल मारने का, उसका 7.5% लेने का, तो आपको आंसर आ जाएगा and answer will come to 39.75 lakh. Check कर लो, ठीक है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है लेकिन इतना कुछ खास नहीं है इसके अंदर। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, what is the amount of interest allowable as deduction under section 24 to mister Sachdeva for AY 23-24। तो देखो मिस्टर सचदेवा ने कुछ प्रॉपर्टी वॉपर्टी खरीदा है, उसके लिए कुछ लोन वोन लिया है, ठीक है। देखो 4 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी खरीदा है वर्ली वर्ली में लेट आउट करने के लिए, लेट आउट करने के लिए लिया है। तो लेट आउट करने के लिए अगर लोन लेते हो तो इंटरेस्ट का डिडक्शन पूरा मिलता है। अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड के लिए ले रहे हो तो 2 लाख मिलता है, लेट आउट के लिए पूरा मिलता है। तो अब उसने कितने का डिडक्शन, अ, कितने का इंटरेस्ट, अ, उसका ड्यू है, 40 लाख रुपए का इंटरेस्ट ड्यू है, उसमें से 37 लाख पेड है। अब याद करना, हाउस प्रॉपर्टी पढ़ा होगा शायद आपने सीए इंटर में, आपको याद होना चाहिए। तो हाउस प्रॉपर्टी के अंदर इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको ड्यू बेसिस पर मिलता है, पेमेंट करना जरूरी नहीं है। म्युनिसिपल टैक्स का पेमेंट करना जरूरी होता है लेकिन इंटरेस्ट का पेमेंट करना जरूरी नहीं है। तो 40 लाख रुपए का अगर इंटरेस्ट करंट ईयर में ड्यू है, पे किया है तो भी मिलेगा, पे नहीं किया है तो भी मिलेगा, ठीक है। प्लस 2 लाख रुपए का लिमिट एलओपी के लिए नहीं होता है, वो एसओपी के लिए है। तो यहाँ पर आपको पूरा 40 लाख रुपए का डिडक्शन मिल जाएगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24.2 क्या होता है, what is the amount of deduction permissible for, uh, mister Sachdeva. Chapter 6 में मिस्टर सचदेवा को कितना डिडक्शन मिलेगा। अब देखो इसने मल्टीपल चीजों में इन्वेस्ट किया है, मैं आपको बताता हूं क्या क्या इन्वेस्ट किया है। सबसे पहले इसने एक इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा है, इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा है, उसके ऊपर उसने इंटरेस्ट पे किया है, देखो तो उसके ऊपर उसको 1.5 लाख रुपए का डिडक्शन मिल जाएगा एटीईईबी के अंदर। पता है इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने वाले को एटीईईबी में डिडक्शन मिलता है। उसके बाद उसने अपनी बेटी के एजुकेशन के लिए 50,000 रुपए का इंटरेस्ट पे किया है बैंक को एज अ लोन, ठीक है, तो वो 50,000 रुपए का इंटरेस्ट का डिडक्शन मिल जाएगा। फिर उसने 20,000 रुपए का मेडिक्लेम पे किया है, वो उसको डिडक्शन मिल जाएगा। प्लस उसने जो घर खरीदा है उसके ऊपर प्रिंसिपल पेमेंट भी तो किया है ना, प्रिंसिपल पेमेंट पेमेंट भी किया है, देखो ऊपर कुछ उसने, तो प्रिंसिपल पेमेंट का उसको 1.5 लाख रुपए का डिडक्शन मिल जाएगा। तो ये सारे डिडक्शंस मिला लोगे अगर आप, तो आपका टोटल आ जाएगा 3,70,000 रुपीज, इतना उसको डिडक्शन मिलने वाला है, ठीक है। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर 24.2 का आंसर। 24.3 एक केस लॉ के ऊपर डिपेंडेंट है, जो मैंने आपको क्लास में भी पढ़ाया। केस लॉ के लेक्चर के अंदर सीआईटी वर्सेस एशियन होटल का केस लॉ है वो 2010 का दिल्ली हाई कोर्ट का। उसी के ऊपर देखो हम लोग केस लॉ के साथ बात करते हैं। इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में जितने भी केस लॉज है we have done all of them in the class. और हमारी कलर इजी नोट्स के अंदर जो हमारी कलर बुक है, कॉम्पैक्ट बुक है, एकदम कॉम्पैक्ट 500 पेज के अंदर पूरा इनकम टैक्स कवर, उसके अंदर हमने सारे के सारे इंस्टीट्यूट के केस लॉज भी कवर किए, उसमें ये केस लॉ भी दिखेगा आपको। क्वेश्चन क्या है, इज नोशनल इंटरेस्ट। देखो इसने क्या किया है, किसी को प्रॉपर्टी लेट आउट किया है, ठीक है, अपना शॉप लेट आउट किया है, तो बदले में उसने इंटरेस्ट फ्री डिपॉजिट लिया है, तो क्या उस इंटरेस्ट फ्री डिपॉजिट के ऊपर उसको इंटरेस्ट पे टैक्स लगेगा? क्या लगेगा? तो उस पे एशियन होटल के केस लॉ में बोला था नहीं नहीं, ये इस पे पीजीबीपी इनकम भी नहीं लग सकता है, इस पे एचपी इनकम भी नहीं लग सकता है, इस पे आईएफओएस इनकम भी नहीं लग सकता है, इस पे कोई भी इनकम पे टैक्स नहीं लग सकता है। आपने किसी को लेट आउट किया और सामने वाले ने आपको नोशनल इंटरेस्ट फ्री डिपॉजिट दिया, तो क्या उस पे नोशनल इंटरेस्ट अज्यूम करके अभी टैक्स लगाते बैठोगे? नहीं लगेगा, ऐसा दिल्ली हाईकोर्ट ने बोल दिया था। इस केस लॉ के अंदर जाकर चेक कर लेना, अपनी केस लॉ के चैप्टर के अंदर शुरुआत के 4-5 केस लॉस के अंदर ही वो आता है, ठीक है। Next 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 Uh, assessing officer came to know that the transaction of sale of property at BKC Mumbai on 15 December and wants to hold Mr. David as agent of Mr. A, Mr. Ajay under section 163(1). Can he do so? If not, why? तो देखो जरा यहाँ पर जो है ना मिस्टर अजय जो है ना ये इसका कोई भाई है, सचदेव का भाई है, सचदेवा का कोई भाई है अजय जो नॉन रेसिडेंट है, ठीक है। वो इंडिया में ना किसी को ना किसी दूसरे को ना डेविड को किसी दूसरे नॉन रेसिडेंट को ना क्या बेच रहा है पता है, अ, अ, प्रॉपर्टी बेच रहा है। तो ना सेक्शन 163 के अंदर लिखा है, अभी अपन ने पढ़ा नहीं है, ये पेपर 6 में एक्चुअली ज्यादा रेलेवेंट है, पेपर 7 में कभी एक आध बार पूछ लिया, लेकिन फिर भी इस, अ, एमसीक्यू के माध्यम से मैं आपको बता देता हूं कि अगर कोई भी नॉन रेसिडेंट को आप कोई प्रॉपर्टी बेचते हो इंडिया में, अगर कोई भी नॉन रेसिडेंट को कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर करते हो इंडिया में जो यहां पर डेबिट को कर रहे हो आप, तो उस केस में वो नॉन रेसिडेंट आपका एजेंट माना जाता है एज पर सेक्शन 163। तो उस हिसाब से ये पर्टिकुलर पॉइंट के अंदर मिस्टर डेविड को क्या मानोगे आप, अपना एजेंट मानोगे for the purpose of income tax act 1961, ठीक है। 1961 के इनकम टैक्स एक्ट में उसको एजेंट मानोगे। अब एमसीक्यू नंबर 24.5 की तरफ बढ़ते हैं। ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल एमसीक्यू है, थोड़ा सा अभी इसके अंदर गड़बड़ है कुछ। In whose hands would Raisha's rental income from income from house property at Wada be taxable? देखो इनकी एक बेटी है, अ, रायशा। अब उस बेटी ने देखो यहां पर ना कुछ इनकम कमाया, उसके फादर ने उसको प्रॉपर्टी वॉपर्टी दी है, जरा ध्यान से देखना यहां पर, ठीक है। आ, उसके फादर ने उसको यहां पर प्रॉपर्टी दी है, ठीक है, बर्थडे पर वाडा पे, ठीक है। और उस बेटी ने उसको अप्रैल 2022 मतलब करंट ईयर से उस प्रॉपर्टी को क्या किया, let out कर दिया, ठीक है, करंट ईयर से let out कर दिया। अब जनरली उसकी इनकम किसके हाथ में क्लब होना चाहिए, जिसकी भी इनकम ज्यादा है उसके हाथ में क्लब होना चाहिए, या माँ या बाप, जिसकी भी इनकम ज्यादा है। अब क्वेश्चन के अंदर साफ-साफ लिखा है ये माँ की इनकम ज्यादा है, चेक करो, Mrs Sachdeva's total income is higher than Mister Sachdeva since she won 20 lakh lottery from this year, तो माँ के हाथ में क्लब होना चाहिए, ठीक है। लेकिन इंस्टीट्यूट ने आंसर क्या दिया है, इंस्टीट्यूट ने आंसर दिया है फादर। चेक करो, इंस्टीट्यूट का आंसर है father in Sachdeva's hands. Question number 24.5 का आंसर देखो, इन सचदेवा's हैंड, मिस्टर सचदेवा's के हैंड में उसको टैक्सेबल करवाओ, ऐसा इंस्टीट्यूट बोलता है। अब इंस्टीट्यूट क्या लॉजिक पे बोलता है पता है, इंस्टीट्यूट एक लॉजिक पे बोलता है जो लॉजिक गलत है, ठीक है। वो लॉजिक तो सही है लेकिन वो लॉजिक इस क्वेश्चन में नहीं बैठ रहा है। इंस्टीट्यूट ये लॉजिक में बोल रहा है क्योंकि ना सेक्शन 64 में एक प्रोविजन है जिसमें ये लिखा है कि एक बार किसी के हाथ में इनकम क्लब हो जाती है, मतलब मां या बाप, उसके बाद अगले सालों में इनकम नहीं चेक करने का, उसी के हाथ में क्लब करते रहने का, unless assessing officer is satisfied क्या उसको चेंज करने की जरूरत है। मिसाल के तौर पे अगर लास्ट ईयर में, अगर लास्ट ईयर में फादर के हाथ में इनकम क्लब हो चुकी थी, क्योंकि फादर की इनकम लास्ट ईयर में ज्यादा थी तो रायशा की इनकम फादर के हाथ में क्लब हो गई थी, तो फिर अभी करंट ईयर में मां की इनकम नहीं देखने का, ठीक है, तो करंट ईयर में मां की इनकम नहीं देखने का, नहीं देखने का फिर क्यों? क्योंकि ऐसा कानून है कि once the income is club, मैं आपको बताता हूं, रुक जाओ, मैं आपको बताता हूं, मैं आपको वो सर्च करके बता देता हूं, ठीक है, मैं आपको सर्च करके बताता हूं, इनकम टैक्स एक्ट पीडीएफ, अब सेक्शन 64 में अगर आप जाओगे, ये आपका सेक्शन 64 है, ठीक है। अब इसके अंदर बहुत छोटा-छोटा लिखा है यार, हाँ, in computing the total income of income of individual, यहां पर देखना ये सब सेक्शन 1 है, सब सेक्शन 1 है। The total income of any individual there shall be included all such income arising or accruing to a minor child or being a minor suffering from disease. चलो ठीक है, ये नहीं, हाँ अभी एक बार या नीचे पढ़ना एंड से, ये एंड से, and where any such income is once included in the total income of either parent, any such income arising in succeeding years shall not be included in the total income of other parent. तो एक बार इंक्लूड हो गया उसके बाद इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, अनलेस आप असेसिंग ऑफिसर को जाकर सेटिस्फाई करते हो कि भाई ऐसा करना क्यों जरूरी है, ठीक है। तो अब जरा ध्यान से सुनना, यहां पर, यहां पर ये गड़बड़ क्या है पता है, रायशा ने इनकम करंट ईयर से कमाना शुरू की है, ये साफ-साफ लिखा है क्वेश्चन के अंदर। देखो ये रायशा का पहला साल है, फर्स्ट ईयर है, ये रायशा का पहला साल है, रायशा ने इससे पहले कभी इनकम नहीं कमाई है। देखो चेक करो, रायशा के पास कोई और इनकम नहीं थी, कोई और इनकम रायशा के पास थी नहीं, थी नहीं, थी नहीं, तो ये रायशा का पहला साल है। अब इंस्टीट्यूट यहां पर क्या देख रहा है मालूम, रायशा के पिता की इनकम पिछले साल में ज्यादा थी, लेकिन रायशा के पिता की इनकम पिछले साल में ज्यादा होने से क्या होता है, पिछले साल में रायशा की क्लबिंग इन होती नहीं थी, क्योंकि रायशा ने तो पहले साल इसी साल से कमाना शुरू किया। तो ये पहला साल चेक करोगे ना आप किसकी इनकम ज्यादा है, यस और नो, तो ये पहले साल में चेक करोगे ना आप किसकी इनकम ज्यादा है। हाँ, ये लॉजिक कब एप्लीकेबल होता था कि सचदेवा के हाथ में टैक्सेबल कर दो क्योंकि पिछले साल सचदेवा की इनकम ज्यादा थी। अगर पिछले साल भी क्लबिंग होती ना तो ये लॉजिक सही एप्लीकेबल होता। तो मेरे हिसाब से आपको समझ आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ आया तो ये बहुत एडवांस लेवल की चीज है। मेरे हिसाब से इसका आंसर मिसेस सचदेवा आना चाहिए, ठीक है, मिसेस सचदेवा, ये आंसर गलत है मेरे हिसाब से, ठीक है। अब let's institute clarify the thing. मैंने इसका लॉजिक आपको बता दिया बैरक खोल के। कानून बोलता है डेफिनेटली कि एक बार जिसकी इनकम ज्यादा हो जाएगी और एक बार जिसमें क्लब हो गया अगले साल उसी में क्लब करना, लेकिन पिछले साल क्लब थोड़ी हुआ था, पिछले साल रायशा इनकम ही नहीं कमाती थी, रायशा की पहले साल की इनकम यह है, अप्रैल 2022 से उसने रेंटल इनकम कमाना शुरू किया, यस और नो। तो ये तो पहला साल है रायशा का, तो पहले साल में किसकी इनकम ज्यादा है, वाइफ की ज्यादा है, तो वाइफ के हाथ में क्लब करना चाहिए, हस्बैंड के हाथ में नहीं। चेक कर लो, ये है आपका ये क्वेश्चन। तो चलिए फाइनली आखिरी क्वेश्चन की तरफ हम आ चुके हैं और बिलीव मी मैंने ये पूरा का पूरा 25 का 25 CASE SCENARIO एक ही दिन में रिकॉर्ड कर डाला। मतलब एक दिन में, मतलब दो दिन में, एक दिन में मैंने इंग्लिश का, एक दिन में मैंने हिंदी का, पूरा का पूरा मैंने 25 दिन, 25 के 25 एमसीक्यू एक दिन में रिकॉर्ड कर डाला। मैं कोशिश कर रहा था कि मैक्सिमम जल्द से जल्द हो सके, मुझे नहीं पता था कि एक दिन में ही हो जाएगा, but luckily by God's grace, तुम लोगों की कृपा की वजह से भगवान ने तुम पे कृपा कर दिया कि आप लोगों का भी एग्जाम आ रहा है, जल्द से जल्द रिकॉर्ड कर आरिश भाई, इतना ज्यादा टाइम लगाएगा तो कैसे चलेगा जिंदगी में। तो फटाफट मैंने एक ही दिन में, मेरा रमजान भी चल रहा है, आप बिलीव नहीं करोगे मैं पूरे पूरे दिन रोजा रख रहा हूँ, मैं पानी नहीं पी पा रहा हूँ, लेकिन मैंने वो सब चीज सब साइड में रखा। मैंने देखा कि भाई आपका एग्जाम पहले प्रायोरिटी पे आना चाहिए, बाकी सब चीज दुनिया में दूसरी जगह गला सूख गया मेरा बुरी तरीके से, तो भी मैं पहले आज फुर्सत में लेक्चर के बाद शाम में आराम से पहले बैठकर पानी पीऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं ये आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, जिसके अंदर सबसे पहला क्वेश्चन पूछा है which of the following statement is correct in respect of the loan obtained by Rajat from XYZ Private Limited. तो रजत का देखो यहाँ पर 20% स्टेक है इस क्लोजली हेल्ड कंपनी में। तो अगर किसी क्लोजली हेल्ड कंपनी में आपका 10% या उससे ज्यादा स्टेक होगा और वो क्लोजली हेल्ड कंपनी आपको डिविडेंड देती है तो वो डीम्ड डिविडेंड माना जाता है, बराबर। तो अगर किसी शेयर होल्डर का किसी कंपनी में 10% या उससे ज्यादा स्टेक है, वोटिंग पावर है, और वो कंपनी अगर उस, उस शेयर होल्डर को क्या देती है, लोन देती है, तो वो डीम्ड डिविडेंड है, ठीक है। अब डीम्ड डिविडेंड कित-, कितना लोन दिया उसने, 10 लाख। लेकिन क्या डीम्ड डिविडेंड आपका, क्या डीम्ड डिविडेंड फ्री रिजर्व से ज्यादा हो सकता है? नहीं हो सकता है। Deemed dividend can not exceed the accumulated profits, याद आता है आपको, प्रॉफिट से ज्यादा डीम्ड डिविडेंड नहीं हो सकता है। इसलिए इस केस के अंदर 8 lakh would be taxable as deemed dividend in the hands of mister Rajat. Rajat के हाथ में 8 लाख रुपया डीम्ड डिविडेंड के तौर पे टैक्सेबल हो जाएगा। Is it clear? तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। रजत ने पैसा विड्रॉ किया बैंक से, कौन से बैंक से पैसा विड्रॉ किया रजत ने? रजत ने कुछ एबीसी बैंक से 1 करोड़ 20 लाख रुपया विड्रॉ किया है और रजत अपना रिटर्न रेगुलरली फाइल करता है। तो रजत अपना रिटर्न अगर रेगुलरली फाइल करता है तो उसके लिए जो थ्रेशोल्ड है टीडीएस की वो 1 करोड़ के ऊपर है। तो 1 करोड़ के ऊपर बैंक उसका 2% टीडीएस काटेगी, मतलब 20 लाख रुपए के ऊपर 2% टीडीएस बैंक काट लेगी। तो बैंक ने 2% टीडीएस 20 लाख रुपए पे काटना है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। Question number 3, would cash withdrawal by mister Rahul, क्या राहुल ने जो कैश विड्रॉ किया क्या उस पर टीडीएस कटेगा? अब राहुल ने देखो क्या किया है, राहुल ना रिटर्न विटर्न भरता नहीं है कुछ। देखो he has not filed the return for the last 5 years, पिछले 5 साल का रिटर्न नहीं भरा है। अब मुझे 5 साल से लेना देना नहीं है, अगर पिछले 3 साल का भी रिटर्न नहीं भरा है ना तो फिर उसके लिए थ्रेशोल्ड गिर जाती है, 20 लाख के ऊपर 1 करोड़ तक 2%। अब राहुल ने 50 लाख विड्रॉ किया है तो राहुल का 20 लाख का थ्रेशोल्ड माना जाएगा क्योंकि वो आईटीआर भरता नहीं है पिछले तीनों साल का। तो राहुल के लिए 20 लाख के ऊपर 2%। तो राहुल ने टोटल कितना विड्रॉ किया? राहुल ने विड्रॉ किया है कितना? राहुल ने विड्रॉ किया 50 लाख। तो राहुल का टीडीएस कटेगा 30 लाख पे, 20 लाख के ऊपर 30 लाख आता है, ठीक है। उसके ऊपर 2% टीडीएस कट जाएगा राहुल का, ठीक है, 194 एन के अंदर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the total income of Mister Rajat assuming that he has not opted for 115 BAC? वो 115 BAC opt नहीं कर रहा है, बताओ उसकी टोटल इनकम कितनी होगी। तो अब देखो उसकी टोटल इनकम में क्या क्या आएगा। सबसे पहले तो उसका नेट प्रॉफिट आ जाएगा 60 लाख रुपए का, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद उसको 12 लाख रुपए का डिविडेंड मिला है, वो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद उसको 5 लाख रुपए का गिफ्ट मिला है, ज्वेलरी गिफ्ट के तौर पे लोगे किसी से, फ्रेंड से, फ्रेंड से ज्वेलरी लोगे गिफ्ट में तो टैक्स लगेगा 50,000 रुपए के ज्यादा से अगर ज्वेलरी लेते हो तो टैक्स लग जाता है, ठीक है। तो 5 लाख रुपया ये आईएफओएस में चला जाएगा। और क्या आया, और 8 लाख रुपया डीम्ड डिविडेंड ऑलरेडी हमने ले लिया है, वो भी आएगा, ठीक है। तो ये 4 इनकम आएगी। उसके अलावा उसके पास एक एसओपी है, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का, उसने इंटरेस्ट भरा है 2.5 लाख रुपया, उसमें से 1.5 लाख रुपया पेड है, तो पेड बेसिस पे नहीं अक्रूअल बेसिस पर भी मिलता है, पिछले क्वेश्चन में भी हमने देखा था। तो 2.5 लाख में से एक लाख अस्सी पे किया है, लेकिन उसको एसओपी का पूरा डिडक्शन मिलेगा 2 लाख रुपए का। एसओपी में 2.5 लाख तो मिलेगा नहीं, लेकिन 2 लाख तो मिल सकता है ना, पे नहीं किया तो भी मिलता है, इंटरेस्ट का डिडक्शन मिल जाता है। तो ये देखो आपका पूरा का पूरा इनकम स्टेटमेंट, 60 लाख रुपया प्रॉफिट, 12 लाख रुपया जो उसको कंपनी से डायरेक्ट डिविडेंड मिला, 8 लाख रुपया उसका जो डीम डिविडेंड है लोन के तौर पे, 5 लाख रुपया उसको जो ज्वेलरी मिली फ्रेंड से गिफ्ट के तौर पे, और 2 लाख रुपया हाउस प्रॉपर्टी का इंटरेस्ट, तो उसकी इनकम हो जाएगी 83 लाख रुपीस, ठीक है। और आखिरी क्वेश्चन है कि अब उसका टैक्स लायबिलिटी निकालना है नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से, तो नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से उसको पहले 10 लाख के ऊपर 1,12,500 आ जाएगा, फिर बचे हुए 73 लाख के ऊपर उसको, क्योंकि 83 लाख टोटल इनकम है ना, 73 लाख पे 30% इतना आ जाएगा। उसके बाद अब क्योंकि उसकी इनकम 50 लाख से ज्यादा है, 1 करोड़ से कम है, तो उसको यहां पर 10% सरचार्ज भी मारना पड़ेगा। तो जो भी टैक्स आएगा आप लोग उस पर 10% सरचार्ज, 4% सेस मारो, देखो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहां जाकर हमारे सारे के सारे 25 के 25 केस सिनेरियो खत्म हो चुके हैं और इंडिविजुअल वाले मैंने ऑलरेडी डाल दिया है आप लोगों के लिए, जो पहले 50 इंस्टीट्यूट ने डाला था इंडिविजुअल MCQs. तो अब मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इनको अच्छे से देख लो एक दो बार, जितने बार भी समय मिलता है, एग्जाम के दिन भी अगर फास्ट करके 1.5 की स्पीड पे एक बार देख सकते हो तो पूरा देख लेना, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो जाएंगे, ठीक है। तो एक घंटा लेट हो जाना, एक घंटे के अंदर जितना हो सकता है उतना देख लेना, या कम से कम जो सिलेक्टिव है वो देख लेना। अब ना एक और चीज मुझे बोलना है कि ये मैंने क्यों किया, ये मैंने इसलिए किया क्योंकि इसमें देखो ज्यादातर तो MCQs पिछले साल के कॉपी पेस्ट मारे इंस्टीट्यूट ने, ठीक है। तो ये मैंने क्यों किया, ये मैंने इसलिए किया ताकि स्टूडेंट्स के बीच में कंफ्यूजन ना हो सबसे पहले, ठीक है, ताकि हमको ओल्ड फॉलो करना है, न्यू फॉलो करना है। अब आपको जो फॉलो करना है फॉलो करो, ओल्ड फॉलो करोगे तो भी चलेगा, न्यू फॉलो करोगे तो भी चलेगा, ओल्ड फॉलो करोगे तो ज्यादा अच्छा है क्योंकि उसमें ज्यादा MCQs कवर्ड है। लेकिन अगर आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है तो फिर न्यू वाला फॉलो कर लो और क्या, ठीक है। लेकिन चांसेस ये है कि जिन जो इंस्टीट्यूट ने ओल्ड में से न्यू में नहीं डाला ना, उसमें से कोई क्वेश्चन पूछ ले, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसके पीछे भागेंगे, ओल्ड वाला सब छोड़ देंगे, तो ओल्ड वाले में से कुछ ना कुछ पूछ लेगा इंस्टीट्यूट। अब दूसरा रीजन मेरा ये करने का क्या था, ताकि आपके पास, आपको क्या लगे कि कुछ मिस्टेक मिस्टेक जो इंस्टीट्यूट ने किया वो आपको पता चल जाए। जैसे मैंने आपको दो जगह तो मिस्टेक बता दिया, अब एक और जगह पर मिस्टेक है वो मैं आपको बताता हूं, रुको। वो है ये क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर मेरे को लगता है कि मिस्टेक है। यहां पर देखो कंपनी सेटअप हुई है 2019 में, ठीक है, 2019 में सेटअप हुई है। अब 2019 में अगर कंपनी सेटअप हुई है तो 19-20 उसका पहला साल हुआ, 20-21 उसका दूसरा साल हुआ और 21-22 उसका तीसरा साल हुआ ना, तो 3 साल तक एटी जे जे डबल ए का डिडक्शन मिलता है। अब इंस्टीट्यूट ने यहां पर इस क्वेश्चन के अंदर चौथे साल में भी एटी जे जे डबल ए का डिडक्शन ले लिया है, चेक करना, चौथे साल में भी इंस्टीट्यूट ने ये 24,000 एम्प्लॉइज का डिडक्शन ले लिया एटी जे जे डबल ए में। अब उनसे क्या गलती हो गई, उनसे ये डेट है ना, ये पिछले साल तक लॉजिकल था क्योंकि पिछले साल 21-22 तीसरा साल था, अब 22-23 तीसरा साल नहीं है, चौथा साल है। तो यहां पर मुझे लग रहा है कि ये वाला आंसर भी इंस्टीट्यूट का गलत है। अगर मैं गलत हूं तो मुझे बता दो, मेरे हिसाब से गलत है, बट हमने उसको इंस्टीट्यूट के आंसर के हिसाब से सॉल्व कर दिया है कि हमने उसमें 24,000 एम्प्लॉय का डिडक्शन दे दिया है, ठीक है। और यहां पर साफ साफ लिखा भी है, देखो number of new employees employed on the date of setting up of the company. तो जब कंपनी सेटअप हुई थी तभी आपने एम्प्लॉइज को हायर किया था, आपने करंट ईयर में एम्प्लॉइज को हायर नहीं किया, तब हायर किया था। तो उस हिसाब से ये तो चौथा साल हो गया 22-23, तो यहां पर आपको इसका डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए। देखो यहां कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यहां तो कंपनी 22 में सेटअप हुई है, तो ये तो कंपनी का पहला साल है, लेकिन यहां पर कंपनी 19 में सेटअप हुई तो कंपनी का चौथा साल है, चौथे साल में एटी जे जे डबल ए का डिडक्शन नहीं मिलता है, पहले 3 साल मिलता है। तो मुझे लग रहा है कि यहां पर भी कंपनी इंस्टीट्यूट से एक छोटी सी गलती हो गई है, इनको ये डेट बढ़ाकर एक साल आगे कर देना चाहिए था, ठीक है, ये गड़बड़ हो गई इंस्टीट्यूट से, ठीक है। तो बस, बस इतना ही बोलना चाहता हूं कि पढ़ाई करते रहो अच्छे से। एक और बहुत बड़ी चीज मैं कोशिश कर रहा हूं, मुझे नहीं पता मैं ला पाऊंगा नहीं ला पाऊंगा, 20 तारीख के बाद मैं कोशिश कर रहा हूं उस पर रिकॉर्ड करने का और एग्जाम के पहले मैं आपको देने की कोशिश करूंगा।
ताकि एग्जाम के दिन दो घंटे के अंदर आपका इतना बड़ा पहाड़ मैं कम कर दूंगा कि आप इमेजिन नहीं कर सकते हो, ठीक है। बाकी take care all of you, ध्यान रखो सब लोग अपना। मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे नंबरों से पास होंगे, और पास होंगे तो जरूर एक सेकंड के लिए मुझे याद कर लेना, मुझे व्हाट्सएप कर देना या मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर देना या Linkedin Page मैसेज कर देना या Instagram पे कहीं पे भी मैसेज करके एक बार याद कर लेना। उससे ज्यादा खुशी के दिन मेरे लिए और कुछ नहीं हो सकती है। Take care all of you, bye, ध्यान रखो सब लोग अपना।